Hello everybody, myself Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो में एक नया चैप्टर स्टार्ट करने वाले हैं हम। चैप्टर है हमारा क्लास 10th Civics का पॉपुलर स्ट्रगल एंड मूवमेंट। ये चैप्टर जो है इसके बारे में कुछ बेसिक इंफॉर्मेशन मैं आपको दे दूं। ये चैप्टर आपके बोर्ड्स में नहीं आएगा, खुश हो जाओ, ठीक है, लेकिन फिर भी पीरियोडिक टेस्ट में आने वाला है। तो पीरियोडिक टेस्ट के हिसाब से हम क्या करेंगे, इसे पढ़ेंगे, पढ़ेंगे इनडेप्थ पढ़ेंगे, बहुत ही अच्छी तरह से कॉम्प्रिहेंसिव पढ़ेंगे। क्यों? क्योंकि हमारे टेस्ट में आएगा ही आएगा ये चैप्टर। अब ये चैप्टर जो है बड़ा इंटरेस्टिंग चैप्टर है। पिछले साल तक सीबीएसई के अकॉर्डिंगली क्या इस चैप्टर को तो पढ़ाया भी नहीं जाता था स्कूल्स में, लेकिन इस साल से इसे पढ़ाया जा रहा है, पीरियोडिक टेस्ट के लिए पढ़ाया जा रहा है। और ये चैप्टर पढ़ना चाहिए आपको। क्यों? क्योंकि ये चैप्टर डेमोक्रेसी, जैसे हमने देखा है कि हमने अलग-अलग थीम्स के साथ में डेमोक्रेसी को रिलेट किया है पूरे Civics की बुक में। हमने पावर शेयरिंग से रिलेट किया डेमोक्रेसी को, फेडरलिज्म से, डेमोक्रेसी डाइवर्सिटी से, Gender कास्ट Religion से रिलेट किया है। तो ये पॉपुलर स्ट्रगल एंड मूवमेंट किस बारे में बताता है? ये बताता है कि किस तरह से डेमोक्रेसी में लोगों के द्वारा जो मूवमेंट्स चलाए जाते हैं वो भी बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। यह जो वीडियो होने वाला है ये बेसिकली Introduction Video है, तो मैं आपको एक ब्रॉड आउटलाइन बता दूंगा कि हम चैप्टर में क्या-क्या पढ़ने वाले हैं और उसी के साथ साथ में चैप्टर क्यों पढ़ना चाहिए, ठीक है। तो जैसे मैंने आपको बताया है कि डेमोक्रेसी जो है, डेमोक्रेसी को इन्फ्लुएंस किसके द्वारा किया जाता है? पॉपुलर स्ट्रगल एंड मूवमेंट के द्वारा। पॉपुलर स्ट्रगल एंड मूवमेंट क्या होते हैं? तो जैसे मान लीजिए आपने देखा होगा अधिकतर धरना हो रहा है कहीं पे, कहीं पे हड़ताल हो रही है, कहीं पे लोग प्रोटेस्ट कर रहे हैं, तो ये सब क्यों करते हैं? मजा आता है क्या उन्हें? नहीं, उसके पीछे कारण होता है। कारण क्या होता है? वो अपने एजिटेशन को शो कर रहे होते हैं, उनके अंदर जो गुस्सा होता है, उनका जो डिस्कंटेंट होता है, वो उसे क्या कर रहे हैं, वो उसे पब्लिक डोमेन में शो कर रहे होते हैं। अलग अलग तरीके होते हैं, पीसफुली भी करते हैं लोग, वायलेंटली भी करते हैं, सारी मतलब सभी मीन्स से करने की कोशिश करते हैं। अब इसके द्वारा करना क्या चाहते हैं, वो गवर्नमेंट की पॉलिसी को, गवर्नमेंट के प्लान को अपने फेवर में, किसी के अगेंस्ट में इन्फ्लुएंस करने की कोशिश करते हैं। तो ये बेसिक आपको क्रक्स बताया कि हम देखते हैं हाँ पॉपुलर स्ट्रगल्स हो रहे हैं, मूवमेंट हो रहे हैं, जो कुछ ना कुछ डिमांड कर रहे हैं। अब सवाल आता है कौन करता है? तो आप देखते हैं बहुत सारे लोग रहते हैं, बहुत सारी महिलाएं रहती हैं, बहुत सारे पुरुष रहते हैं, बच्चे भी कहीं कहीं चले जाते हैं, ठीक है, बुजुर्ग भी चले जाते हैं, ये सारे लोग रोड पे उतर आते हैं। पैसे मिलते हैं क्या इस चीज के? नहीं, पैसे नहीं मिलते हैं, वो अपना हक मांगते हैं। तो कौन लोग होते हैं, ठीक है, इन्हें चैनलाइज कौन करता है, लीड कौन करता है, कैसे होते हैं मूवमेंट्स, क्या मूवमेंट्स सही है, क्या गलत है, इन्हीं सभी इश्यूज के बारे में चैप्टर डील करता है। तो अब कंसेप्ट से अगर बात करें हम, तो देखिए आपने देखा होगा leaders exercise power, elected leaders जो होते हैं वो क्या करते हैं, वो हमारे बिहाफ पे, हम उन्हें चूज करते हैं ना, ऐसा खुद तो नहीं है कि खुद जाके बैठ गए वो पार्लियामेंट में, हमने उन्हें इलेक्ट किया है, तो हम इलेक्ट करते हैं, चूज करते हैं, उसके बाद में वो क्या करते हैं, हमारे बिहाफ पे डिसीजंस लेते हैं। अब जब वो हमारे बिहाफ पे डिसीजंस लेते हैं तो हमेशा ये डर रहता है कि कहीं ऐसा ना हो जाए कि वो अपनी पावर को एक्सेसिवली एक्सरसाइज करने लगे, बहुत बड़े स्तर पे अपनी पावर को एक्सरसाइज करने लगे। तो हम ये सोच के रखते हैं हमेशा कि their powers must be limited, उनकी पावर्स को लिमिट किया जाए, ठीक है, लिमिटेशन लगाई जाए उनकी पावर पे, उनकी पावर को चेक किया जाए। अब सवाल ये आता है उनकी पावर को चेक कैसे करोगे? एवेंजर्स तो चल नहीं रही है कि कैसे भी कुछ भी कर लोगे आप, ठीक है।
तो यहाँ पे पावर्स को चेक करने की अगर बात आती है लीडर्स की, तो उनकी पावर को चेक करने के लिए क्या कर सकते हैं, वी कैन एक्सर्ट प्रेशर, ठीक है। By exerting pressure we can control या फिर we can limit their powers, ठीक है, by exerting pressures and influencing through pressure groups. अब प्रेशर कैसे एक्सर्ट करोगे आप, धक्का लगाओगे क्या उन्हें? नहीं। प्रेशर मतलब क्या है कि हम हमारी डिमांड्स के थ्रू क्या करते हैं, प्रोटेस्ट करते हैं, ठीक है। प्रोटेस्ट पीसफुली भी होता है, वायलेंटली भी होता है, वही बताया मैंने आपको। हम क्या करते हैं, पॉपुलर स्ट्रगल्स लॉन्च करते हैं। तो ये क्या कैसे होते हैं पॉपुलर स्ट्रगल्स, किस तरह से लॉन्च किए जाते हैं, तो दो कहानी बताएंगे आपको, नेपाल की और बोलीविया की, ठीक है। तो नेपाल और बोलीविया, बोलीविया की कहानी के थ्रू मैं आपको समझाऊंगा कि किस तरह से पॉपुलर स्ट्रगल और मूवमेंट डेमोक्रेसी को शेप कर सकते हैं, कंट्री की पॉलिटिक्स को शेप दे सकते हैं। फिर उसके बाद में क्या है, और ये सारी चीजें कहीं ना कहीं वही डेमोक्रेसी को शेप देती है। तो हम ये पढ़ेंगे इस चैप्टर में, और how struggles and movement shape democracy, ये जो जितने भी पॉपुलर स्ट्रगल होते हैं, मूवमेंट्स होते हैं, तो ये डेमोक्रेसी को कैसे शेप देते हैं, कहीं ना कहीं इन्फ्लुएंस करते हैं डेमोक्रेसी को, ठीक है। अब यहाँ पे इंपॉर्टेंट रोल आता है प्रेशर ग्रुप्स एंड मूवमेंट का। तो प्रेशर ग्रुप्स कौन से होते हैं, ये कैसे मूवमेंट्स को लॉन्च करते हैं, प्रेशर ग्रुप्स क्या होता है, ठीक है, वो सारी चीजें मैं आपको बताऊंगा, इनकी वर्किंग समझाऊंगा, कैसे काम करती है प्रेशर ग्रुप्स वगैरह, क्यों जरूरी हैं। उसके बाद में हम देखेंगे how do they influence politics. अब बात कर रहे हैं प्रेशर ग्रुप्स और मूवमेंट्स जो लॉन्च करनी है, तो वो क्या करती है, कहीं ना कहीं पॉलिटिक्स को इन्फ्लुएंस करती है। तो पॉलिटिक्स को इन्फ्लुएंस कैसे करती है वो भी हम पढ़ेंगे। Is their influence healthy? अब क्या है, इस तरह से सोसाइटी में बढ़ते जितने भी प्रेशर ग्रुप्स बढ़ते जा रहे हैं, हम कह सकते हैं कि अलग अलग ग्रुप्स बन जाते हैं, कहीं ना कहीं गवर्नमेंट पॉलिसी के अगेंस्ट में प्रोटेस्ट करते देखने देखते मिलते हैं आप, ठीक है। तो क्या है इनके द्वारा ये जो प्रोटेस्ट किया जा रहा है ये हेल्दी होता है नहीं होता है डेमोक्रेटिक सोसाइटी के लिए, क्या ये होना चाहिए नहीं होना चाहिए, जो भी डिबेट्स हैं वो सारी चीजें हम इस चैप्टर में डिस्कस करने वाले हैं। I hope आपको समझ में आया। एक ब्रॉड आउटलाइन मैंने बताई है कि हम क्या-क्या पढ़ने वाले हैं इस चैप्टर में। इस चैप्टर का एक बेसिक क्रक्स आपको दे दिया है कि हाँ ये सारी चीजें इस चैप्टर में होगी, और इसीलिए एक Introduction Video था। अब नेक्स्ट वीडियो में हम क्या पढ़ेंगे, नेक्स्ट वीडियो से हम स्टार्ट करेंगे जो स्ट्रगल स्टोरी की बात करी मैंने, तो नेपाल की स्टोरी में मैं आपको बताऊंगा, फिर हम पढ़ेंगे बोलीविया की स्टोरी। तो नेपाल की स्टोरी से नेक्स्ट वीडियो में हम स्टार्ट करने वाले हैं। ओके, इस चैप्टर के नोट्स आप हमारी ऑफिशियल वेबसाइट magnetbrains.com पर जाकर बहुत आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं। magnet brains dot com पर क्लास फोर्थ से क्लास ट्वेल्थ तक सभी सब्जेक्ट्स, सभी चैप्टर्स और सभी चैप्टर्स के सब टॉपिक्स एक अरेंज फॉर्मेट में अवेलेबल हैं, जिन्हें आप बहुत आसानी से पढ़ सकते हैं, समझ सकते हैं और डाउनलोड कर सकते हैं। Feel free to visit our official website magnetbrains dot com. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, thank you very much. Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं, इस वीडियो में हम पढ़ेंगे movement for democracy in Nepal. पिछले वीडियो में मैंने आपको क्या बताया था, पिछले वीडियो में एक बेसिक इंट्रोडक्टरी पार्ट डिस्कस किया था हमने। हमने देखा था कि इस चैप्टर में हम क्या पढ़ने वाले हैं। अभी देखिए जरा हेडिंग पे आते हैं, Popular struggles and movements. तो इसमें क्या बता, क्या पढ़ेंगे, बेसिक आइडिया तो मैंने आपको बताया ही था पिछले वीडियो में कि हम देखेंगे किस तरह से ये जो मूवमेंट्स वगैरह जो लोगों के द्वारा धरना प्रदर्शन किया जाता है, जो स्ट्रगल लॉन्च किया जाता है, जो स्ट्राइक्स की जाती है, तो वो कहीं ना कहीं डेमोक्रेसी को इन्फ्लुएंस करती है। तो हम देखेंगे क्या वो डेमोक्रेसी को ला सकती है, क्या डेमोक्रेसी को हटा सकती है, क्या डेमोक्रेसी में इंप्रूवमेंट ला सकती है। कौन? ये पॉपुलर स्ट्रगल्स और पॉपुलर मूवमेंट्स जो होते हैं, ठीक है। तो अब उस पर्सपेक्टिव से हम क्या करेंगे, ये जो पूरा कहानी को समझना है तो इस कहानी को समझने के लिए हमें पहले दो कहानी सुनना होगी। राजा रानी की कहानी नहीं होगी, फिर भी इंटरेस्टिंग होगी, ठीक है। तो मैंने आपको जैसे बताया था पिछले वीडियो में, हम दो स्टोरी देखेंगे, दो स्ट्रगल मूवमेंट की स्टोरीज देखेंगे। कौन कौन सी, एक नेपाल की, एक बोलीविया की। तो ये जो है ये पार्ट वन होगा, ठीक है। पार्ट वन क्यों होगा वो अभी आपको जब वीडियो खत्म होगा ना तब समझ में आ जाएगा। तो movement for democracy Nepal part one में हम नेपाल की आधी स्टोरी समझते हैं, आधी स्टोरी नेक्स्ट पार्ट में समझेंगे। तो नेपाल में ऐसा क्या होता है कि जिसके चलते वहां पे आ, आ, कह सकते हैं कि एक पॉपुलर मूवमेंट लॉन्च करना पड़ता है, वहां पे लोगों को स्ट्रगल करना पड़ता है, स्ट्राइक करना पड़ता है डेमोक्रेसी को लाने के लिए, क्योंकि हेडिंग में लिखा है ना मूवमेंट फॉर डेमोक्रेसी, तो डेमोक्रेसी कहां चले गई थी, ठीक है, वो भी देखेंगे हम, डेमोक्रेसी किस देश में गई थी। तो देखिए सबसे पहली चीज क्या है कि अगर हम बात करें कि मूवमेंट कब स्टार्ट होता है नेपाल में, तो अप्रैल 2006 वाज the time, ठीक है। Movement for restoration of democracy began, या फिर कह सकते हैं कि खैर स्टार्ट तो बहुत पहले हो गया था, वो सक्सेस कब होती है उसकी, अप्रैल 2006 में, ठीक है। अब क्या होता है आगे, इसी के साथ साथ में आपके बुक में जैसे लिखा है कि नेपाल जो था तो थर्ड वेव कंट्री का था डेमोक्रेटाइजेशन की। अब ये क्या है ये समझाता हूं। ऐसा नहीं है कि समुद्र में लहरें चल रही हैं तो तीसरे नंबर की जो लहर है उस पर बैठ के नेपाल आया था, ऐसा नहीं। थर्ड वेव कंट्री क्या होता है कि बहुत सारे जैसे पॉलिटिकल साइंस के स्कॉलर्स होते हैं, ठीक है, जो लोग पॉलिटिकल साइंस की पढ़ाई करते हैं तो वो लोग अपनी अलग अलग रिसर्च पेपर लिखते हैं, अपनी अलग अलग ऑब्जर्वेशंस को क्या करते हैं, पब्लिश करते हैं। तो आ, किसी पॉलिटिकल साइंटिस्ट ने क्या कहा कि तीन वेव्स आई हैं डेमोक्रेटाइजेशन की, मतलब डेमोक्रेसी जो आई है तो वो तीन वेव्स में आई है। पहली वेव जो आई थी तो वो कब आई थी, पहली वेव नाइनटीन सेंचुरी में आना स्टार्ट हो गई थी जब यूरोपियन कंट्रीज डेमोक्रेटिक होते चले गई। फिर दूसरी वेव सेकंड वर्ल्ड वॉर के बाद में आई, ठीक है, जिसमें बहुत सारी कंट्रीज को इंडिपेंडेंस मिली, इंक्लूडिंग इंडिया। फिर थर्ड वेव कब आई है तो नाइनटीन नाइंटीज़ के बाद आई है। नाइनटीन नाइंटीज़ के बाद जिन कंट्री में डेमोक्रेसी आई तो वो थर्ड वेव ऑफ डेमोक्रेटाइजेशन के अंडर में आ जाती है। अभी क्या है, ये थर्ड वेव लिखा था इसलिए मैंने आपको समझा दिया, इतना सिर पर नहीं लेना इसे, ठीक है, स्पेस कम रहता है तो जितना हम पढ़ा रहे हैं उतना पढ़ना है। अभी क्या होता है तो थर्ड वेव कंट्री जो थी तो उस सेंस में नेपाल को अब आपको यहाँ पे एक चीज और ध्यान रखना, जैसे मैंने लिखा movement for restoring democracy. Restoring का मतलब क्या होता है कि पहले डेमोक्रेसी थी, चले गई, अब फिर से रिस्टोर करना है, आया समझ में, इसी कारण से रिस्टोर करना है। तो नाइनटीन नाइंटीज़ में आजादी कह सकते हैं डेमोक्रेटिक हो गई थी नेपाल, लेकिन डेमोक्रेटिक होने के बाद में क्या है कि वहां पे अब कुछ ऐसा होता है कि डेमोक्रेसी चले जाती है, डेमोक्रेसी चले जाती है तो फिर वापस से रिस्टोर करने के लिए लोग मूवमेंट चलाते हैं अप्रैल 2006 में। क्लियर? तो ये आपको एक बेसिक आइडिया बता दिया मैंने। अभी स्टार्ट करते हैं हम, why the need for movement arose. अब यहाँ पे जरूरत क्यों पड़ी कि हाँ डेमोक्रेसी को रिस्टोर करना चाहिए। ऐसा हुआ क्या था, डेमोक्रेसी कहाँ चले गई थी, वो समझाएँ। तो पहले कहानी समझते हैं। नेपाल में क्या चला आ रहा था, कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की चली आ रही थी अंडर किंग बीरेंद्र। अब कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की क्या है, पढ़ते आए हैं, फिर भी एक बार बता देता हूं मैं। मतलब राजा रहेगा, ठीक है, लेकिन राजा के मतलब राजा के पास में मेजर पावर्स नहीं रहेंगी। मेजर पावर्स किसके हाथ में रहना है, वो जो पार्लियामेंट होगी, डेमोक्रेटिकली इलेक्टेड लीडर्स जो होंगे उनके हाथ में पावर होगी। हेड ऑफ द स्टेट लेकिन किसे माना जाएगा, राजा को। जैसा आज के आज के समय में हम कहां देखते हैं, ब्रिटेन में देखते हैं, ठीक है। तो constitutional monarchy under king Birendra, सब कुछ बढ़िया चल रहा था। फिर क्या होता है, एक मिस्टीरियस मैसेकर होता है 2001 में। अभी जो मैसेकर लिखा है तो मैसेकर मतलब जनसंहार होता है, लेकिन यहाँ पे क्या होता है कि जो रॉयल फैमिली थी, ठीक है, रॉयल फैमिली कहाँ की, नेपाल की बात कर रहे हैं तो नेपाल की रॉयल फैमिली होगी, ऐसा तो है नहीं कि इंडिया की रॉयल फैमिली की बात करने लगेंगे। तो नेपाल की जो रॉयल फैमिली थी उनका क्या होता है, एक मिस्टीरियस मैसेकर होता है, मतलब लगभग 12 लोगों की डेथ हो जाती है रॉयल फैमिली की। तो उनका मंथली जो गेट टुगेदर होता था, रीयूनियन होता था, तो वहां पे वो मिलने आए थे सभी रॉयल फैमिली के लोग, उसमें किंग बीरेंद्र भी थे, उनकी फैमिली भी थी। वहां पे एकदम से शूटिंग स्टार्ट हो जाती है, गोलियां धा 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 गोलियां चलने लगती हैं। तो जब गोलियां चलती हैं बहुत सारी, तो उस बीच में क्या होता है, किंग बीरेंद्र की भी डेथ हो जाती है, इनके साथ में इनके फैमिली मेंबर्स भी रहते हैं, तो कुल मिला के बारह लोगों की डेथ हो जाती है। आया समझ में यहाँ तक? अब बारह लोगों की डेथ हो गई। अब क्या होता है, अब मौका मिलता है किंग ज्ञानेंद्र को, ये भी उन्हीं के फैमिली से थे। अब ऐसा रहता ना कि ये तो हेरिडेटल हेरिडेटरी चलता रहेगा कि राजा, राजा के बाद में राजा का बेटा या फिर उनके परिवार का कोई, इस तरह से हेरिडेटरी चलता रहेगा। लोग इंजाम ये भी लगाते कि किंग ज्ञानेंद्र ने करवाया होगा मैसेकर, ठीक है। अब वो टीवी के सीरियल देख के लोगों ने कंक्लूड कर लिया, बाकी ये मिस्ट्री रही है हमेशा एक। अब देखते हैं क्या होता है। तो किंग ज्ञानेंद्र जो थे, किंग ज्ञानेंद्र नए राजा बनते हैं, ठीक है। किंग ज्ञानेंद्र जब नए राजा बनते तो he was not ready not ready to accept, दो बार रेडी आ गया, ठीक है। He was not ready to accept, क्या किस चीज को एक्सेप्ट करने के लिए तैयार नहीं थे, he was not ready to accept democratic rule. उन्होंने बोल दिया कि नहीं, अभी तक जो चला आ रहा था, बीरेंद्र भैया जो चल, चलाते आ रहे थे वो मुझे पसंद नहीं है, ठीक है। तो किंग ज्ञानेंद्र ने क्या बोल दिया कि मैं डेमोक्रेटिक सेटअप को, डेमोक्रेटिक रूल को नहीं एक्सेप्ट करता हूं, ठीक है, मैं तो मेरे हिसाब से पूरी मोनार्की चलाऊंगा। आ गया समझ में? अब पूरी मोनार्की चलाने को कह दिया तो in April 2005 king dismissed the then prime minister and dissolved parliament. तो अप्रैल मतलब क्या कहते हैं 2005 आते आते क्या होता है कि राजा ने अब अति कर दी, उन्होंने जो उस समय के प्राइम मिनिस्टर थे उन्हें क्या कर दिया, डिसमिस कर दिया, जो पार्लियामेंट थी इलेक्टेड पार्लियामेंट उसे डिसॉल्व कर दिया। अब जब इतना सब कुछ हो गया तो डेमोक्रेसी तो बची ही नहीं ना, डेमोक्रेसी कहाँ चले गई? डेमोक्रेसी को एक तरह से डेमोक्रेसी को ऐसा कहा जाए आ, कि डेमोक्रेसी का मर्डर कर दिया किंग ज्ञानेंद्र ने। अब आप ये मत सोचने लगना कि डेमोक्रेसी का गला पकड़ के मर्डर किया होगा। डेमोक्रेसी का मर्डर करना मतलब ये है कि यहाँ पे डेमोक्रेसी खत्म हो चुकी है, democracy has been eroded from the Nepali system, ठीक है। तो नेपाल का जो सिस्टम था वहां से अब डेमोक्रेसी खत्म हो गई। अभी तक चला आ रहा था कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की, लेकिन अब कुछ भी नहीं है, अब सब कुछ किसके अंडर में हो गया, एक, एक तरह से कह सकते हैं कि मोनार्की स्टैब्लिश हो गई है। अब लोगों को यहाँ पे ऐसा लगा कि फिर से रिस्टोर करना चाहिए डेमोक्रेसी को, ठीक है। Therefore movement of April six was started, ठीक है। ये सोच के स्टार्ट किया गया था मूवमेंट कि फिर से क्या किया जाएगा, डेमोक्रेसी को रिस्टोर किया जाएगा। डेमोक्रेसी अगर रिस्टोर होगी तो सिटीजन्स को राइट मिलेंगे, इनके द्वारा चुने गए रिप्रेजेंटेटिव्स पार्लियामेंट में बैठेंगे, वो क्या करेंगे, उनके लिए रूल्स बनाएंगे। राजा तो अपने हिसाब से कुछ भी कर सकता है। तो इस सेंस में रिस्टोरेशन की जो वेव थी, ठीक है, रिस्टोरेशन की जो डिमांड थी कहां पर, नेपाल में, वो स्टार्ट होती है। अब हम इसे चैप्टर के हेडिंग से अगर मिलाएं चैप्टर के टाइटल से, तो क्या है कि ये पॉपुलर स्ट्रगल और मूवमेंट्स के द्वारा अचीव किया जाएगा, लोगों के द्वारा अब डेमोक्रेसी को क्या किया जाएगा, रिस्टोर किया जाएगा। और इस सेंस में मैंने आपको पिछले वीडियो में बताया था कि डेमोक्रेसी में पॉपुलर स्ट्रगल्स का, पॉपुलर मूवमेंट्स का बहुत इंपॉर्टेंट रोल होता है। आया समझ में? कनेक्ट किया आपने, कनेक्ट द डॉट्स। तो इस तरह से हम पढ़ेंगे। अब बात आती है कि मूवमेंट इवॉल्व कैसे होता है, how did the movement evolve. तो मूवमेंट इस, कुछ इस तरह से इवॉल्व होता है कि बहुत सारी जितनी भी अलग अलग पॉलिटिकल पार्टीज थी, सारी पॉलिटिकल पार्टीज अब एक साथ हो जाती है, क्योंकि उन्हें दिख रहा था, देखो क्या रहता है, डेमोक्रेसी चलती है जब सारी पॉलिटिकल पार्टीज एक दूसरे के अगेंस्ट में खड़ी हो जाती है, कोई इसका कान खींच रहा है, कोई इसका कान खींच रहा है, लेकिन उन्हें दिख रहा है कि अपनी तो दुकान ही बंद हो गई है, डेमोक्रेसी खत्म हो गई है, तो डेमोक्रेसी फिर से लाना है तो सारी पॉलिटिकल पार्टीज एक साथ मिलती है। एक साथ मिलने के बाद में वो सेवन पार्टी अलायंस बनाते हैं, ठीक है, एसपीए सेवन पार्टी अलायंस बनता है। और सेवन पार्टी अलायंस क्या डिक्लेयर करता है कि they are going to launch a four day strike, ठीक है, चार दिन का स्ट्राइक लॉन्च करने वाले हैं। फिर ये चार दिन का स्ट्राइक जो था तो ये टर्न इनटू इनडेफिनेट स्ट्राइक, उन्होंने बोल दिया चार दिन से कुछ नहीं होगा, अब तो जब तक डेमोक्रेसी नहीं मिलेगी तब तक स्ट्राइक करेंगे, ठीक है। तो इनडेफिनेट स्ट्राइक पे बैठ जाते हैं, इनडेफिनेट स्ट्राइक पे बैठते हैं और बहुत सारे जितने भी अलग अलग ग्रुप्स थे, देखो यहाँ पे यूनिटी हो रही है। यूनिटी क्यों हो रही है? क्योंकि सभी लोगों का गोल एक होते जा रहा है। जैसे आप इंडियन नेशनल मूवमेंट में देखेंगे तो क्या था, मैंने आपको पहले भी कहा है कि हिस्ट्री रिमेन्स the same, ये भी मतलब एक हिस्ट्री का पार्ट बता रहा हूं मैं आपको। तो हमेशा चीजें क्या, जब ऐसा दिख रहा है कि गोल एक है तो सारे लोग एक साथ हो जाते हैं। आजादी चाहिए थी तो हिंदू मुस्लिम, ठीक है, अलग अलग कास्ट के लोग सभी एक साथ हो गए थे ना इंडिया में। तो वैसे ही यहाँ पे हुआ कि जो अलग अलग ग्रुप्स थे, अलग अलग पॉलिटिकल पार्टीज ने सेवन पार्टी अलायंस बना लिया। माओइस्ट इंसर्जेंट्स जो थे, माओइस्ट इंसर्जेंट कौन होते हैं ये समझाता हूं। देखो माओइस्ट कौन होते हैं, सिंपल सी चीज है कि आपने क्लास नाइन्थ में कम्युनिस्ट आइडियोलॉजी पढ़ी थी, ठीक है। कम्युनिस्ट आइडियोलॉजी, कम्युनलिज्म से क-, मतलब कंफ्यूज नहीं होना है, कम्युनलिज्म एक अलग चीज है, रिलीजन वाला जो हमने पिछले चैप्टर में पढ़ा था चैप्टर फोर में। कम्युनिस्ट मतलब क्या है कि कार्ल मार्क्स के आइडियोलॉजी पे जो लोग चाहते हैं क्या कि गवर्नमेंट को हटा दिया जाए, या फिर कह सकते हैं कि जो, जो ये चाहते हैं कि प्राइवेट प्रॉपर्टी हट, हट जाए, ठीक है, उस तरह की सोच रखने वाले जो लोग होते हैं। तो माओइस्ट इंसर्जेंट जो होते हैं, तो बेसिकली माओइस्ट तो ये होते हैं जो माओ जेडोंग थे। माओ जेडोंग कहाँ के? चाइना के। तो माओ के आइडियोलॉजी पे जो लोग काम करते थे, और यूजुअली ये क्या होते थे, ये आर्म्ड रेबिलियन में विश्वास रखते थे। मतलब, अ, माओ की एक स्टेटमेंट है बहुत अच्छी, मैं आपको सुनाता हूं, वो है power resides in the barrel of gun, ठीक है, power resides in the barrel of gun. इसका मतलब क्या है कि अगर आपको रूल करना है तो आपको बंदूक की नोक पे रूल करना होगा, इस तरह की आइडियोलॉजी रखते थे। तो दिखती बात है कि उनके जो फॉलोअर्स होंगे वो भी क्या आर्म्ड रिबेलियन में विश्वास रखते होंगे, कि मतलब हथियार उठाओ और तख्ता पलट करो, जहां पे हमारी बात नहीं सुनी जा रही वहां पे संघर्ष किया जाए। तो उस तरह से जो माओ-, माओइस्ट इंसर्जेंट्स थे और जो जितनी भी दूसरी ऑर्गेनाइजेशंस थी नेपाल में, सारी ऑर्गेनाइजेशंस एक साथ हाथ मिला लेती है, ठीक है, सारी ऑर्गेनाइजेशन एक साथ हाथ मिला लेती है और सभी का गोल एक हो जाता है। क्या?
डिमांडिंग रिस्टोरेशन, मतलब सब रिस्टोरेशन डिमांड कर रहे थे कि वापस से किसी भी तरह किसको रिस्टोर कर लिया जाए, डेमोक्रेसी को रिस्टोर कर लिया जाए। तो इनकी डिमांडिंग रिस्टोरेशन वाली ये डिमांड को लेके सारे लोग एक साथ हो गए, seven party alliance, Maoist insurgents और जितनी भी दूसरी ऑर्गेनाइजेशंस थी। यहां तक आ गया समझ में? ये अल्टीमेटम देते हैं ट्वेंटी फर्स्ट अप्रैल को, ये अल्टीमेटम दे देते हैं। अल्टीमेटम मतलब लास्ट वार्निंग दे देना। अल्टीमेटम शब्द एक जगह और पढ़ा है आपने, बताइएगा कहां पढ़ा है, ठीक है। मैं आपको हिंट दे देता हूं, हिस्ट्री में पढ़ा है, बताइएगा कहां पढ़ा था। तो ट्वेंटी फर्स्ट अप्रैल को ये क्या करते हैं, अल्टीमेटम देते हैं राजा को कि अब हमारी बात मान लो, ठीक है। राजा ने बोल दिया ठीक है देखते हैं। फिर ट्वेंटी फर्स्ट अप्रैल से ट्वेंटी फोर अप्रैल आ जाती है। तो फाइनली ट्वेंटी फोर्थ अप्रैल 2006 को क्या होता है, the last day of the ultimatum, king was forced to concede all the three demands, ठीक है। राजा को मजबूरन जो भी तीन डिमांड्स पेश की गई थी, किसके द्वारा, ये जो पूरी अलायंस बनी थी, जो पॉपुलर स्ट्रगल्स एंड Movements के द्वारा जो डिमांड प्रेजेंट की गई थी, तो राजा ने उन तीनों डिमांड को एक्सेप्ट कर लिया। क्यों? क्योंकि राजा को दिख रहा था पानी सर से ऊपर जा चुका है। अब आपके मन में क्या सवाल है मैं बता सकता हूं अभी इसी समय, ठीक है, मन पढ़ना जानता हूं मैं। आप ये सोच रहे होंगे तीन डिमांड्स क्या है, बिल्कुल बताऊंगा, लेकिन कहां, नेक्स्ट पार्ट में। क्यों? जगह ही नहीं बची है, ठीक है। तो नेक्स्ट पार्ट में हम क्या करेंगे, नेक्स्ट पार्ट में हम बाकी ये जो तीन डिमांड्स क्या थी, राजा ने क्यों एक्सेप्ट करी, वो सारी चीजें पढ़ेंगे। तो उसी के साथ हमारा movement for democracy Nepal complete हो जाएगा ये वाला टॉपिक, ठीक। इस चैप्टर के नोट्स आप हमारी ऑफिशियल वेबसाइट magnetbrains डॉट कॉम पर जाकर बहुत आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं। magnet brains डॉट कॉम पर क्लास फोर्थ से क्लास ट्वेल्थ तक सभी सब्जेक्ट्स, सभी चैप्टर्स और सभी चैप्टर्स के सब टॉपिक्स एक अरेंज फॉर्मेट में अवेलेबल है, जिन्हें आप बहुत आसानी से पढ़ सकते हैं, समझ सकते हैं और डाउनलोड कर सकते हैं। Feel free to visit our official website magnetbrains dot com. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, thank you very much. Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं, इस वीडियो में हम हमारी पुरानी कहानी को आगे लेके चलेंगे, ठीक है, उसे छोड़ के नहीं जाना है, कंप्लीट करना है। तो हमने कहां तक देखा था कि movement for democracy in Nepal का पार्ट टू होने वाला है ये। हमने पूरी कहानी देखी थी किस प्रकार से जो किंग बीरेंद्र थे उनका मैसेकर, उनकी फैमिली के साथ में उनकी हत्या कर दी जाती है, किंग ज्ञानेंद्र टुक ओवर कर लेते हैं और उसी के चलते क्या है कि वहां पे एक तरीके से डेमोक्रेसी को डिस्टॉर्ट कर दिया जाता है, एक तरह से खत्म कर दिया जाता है। फिर लोग डिमांड करना स्टार्ट करते हैं क्या कि डेमोक्रेसी को रिस्टोर किया जाए। Seven party alliance, Maoist insurgents, ये सभी लोग एक साथ हो जाते हैं, ठीक है। जो पहले कभी अपोजिट पोल्स हुआ करते थे, सभी लोग एक साथ मिलते हैं और डिमांड करते हैं किस चीज की, रिस्टोरेशन ऑफ डेमोक्रेसी की डिमांड करते हैं। यहां तक हमारी कहानी पहुंच चुकी थी। फिर मैंने आपको यह भी बताया था कि जो फाइनल थ्रस्ट रहता है इस मूवमेंट में, वो फाइनल थ्रस्ट कब मिलता है, 24 अप्रैल 2006। अभी देखो एनसीईआरटी को चैलेंज करते हैं अपन, ठीक है। बुक में 2004 लिखा है, उसे करेक्ट कर लो 2006, ठीक है। तो 24 अप्रैल 2006 में क्या होता है कि राजा जो थे, कौन थे उस समय पे राजा, किंग ज्ञानेंद्र। ये नाम ध्यान रखना दोनों अंकल के, किंग बीरेंद्र कौन थे, किंग ज्ञानेंद्र कौन थे।
तो King Gyanendra was forced to accept the demands presented by SPA and Maoist insurgents, ठीक है। तो इन सभी लोगों ने जब मिलके, अ, सेवन पार्टी अलायंस और माओइस्ट इंसर्जेंट्स जो थे, तो इन सभी लोगों ने मिलके जब जो डिमांड प्रेजेंट की थी राजा के सामने, वो डिमांड राजा ने मान ली। अब सवाल ये आता है, ये मैंने अलग से पार्ट क्यों बनाया, मुझे दो वीडियो बनाने में मजा नहीं आता है, ठीक है, क्यों, अ, स्पेसिफिक इसलिए बनाया है ताकि इस पे अगर क्वेश्चन बने तो आपको डायरेक्ट बनना चाहिए। क्वेश्चन यही बनता है, what were the demands, uh, presented by SPA and Maoist insurgents in front of King Gyanendra on 24 April 2006। तो क्या डिमांड्स थी? ये तीन डिमांड्स थी, और राजा ने कौन सी तीन डिमांड को एक्सेप्ट किया? इन तीन डिमांड को एक्सेप्ट किया है, ठीक है। तो वो मैं आपको तीनों डिमांड बताता हूं। एसपीए चोज गिरजा प्रसाद कोइराला, ठीक है, ये नाम ध्यान रखना है आपको, गिरजा प्रसाद कोइराला। इन्हें क्या करती है, जो सेवन पार्टी अलायंस रहती ना, वो प्राइम मिनिस्टर, अ, इलेक्ट कर लेती, एक तरह से चूज कर लेती प्राइम मिनिस्टर की तरह। क्यों? क्योंकि हमने देखा अब रिस्टोरेशन होगा डेमोक्रेसी का। अभी तक किंग ज्ञानेंद्र सब कुछ अपने हिसाब से चलाते आ रहे थे, अब किंग ज्ञानेंद्र अपनी पावर डाइल्यूट करेंगे, नीचे की तरफ देंगे अपनी पावर। तो जो पार्लियामेंट होगी, पार्लियामेंट के द्वा-, के बाद में इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव रहेंगे। तो उन्होंने क्या कर किया, एसपीए ने गिरजा प्रसाद कोइराला जो थे तो उन्हें चूज किया प्राइम मिनिस्टर उस समय के लिए, ठीक है। Girija Prasad Koirala as the new prime minister, prime minister है, नमस्ते करो इन्हें, ठीक है। अ, chose Girija Prasad Koirala as the new prime minister of interim government. Interim government मतलब क्या है कि जैसे 24 अप्रैल 2006 को राजा मान गए, ठीक है, प्राइम मिनिस्टर बना लो आप अपना, तो वैसा तो है नहीं कि उसी दिन चुनाव करवा लोगे आप, तो आगे जो चुनाव होना है उस टाइम पीरियड तक के लिए हमें कोई तो प्राइम मिनिस्टर चाहिए ना, तो उसे इंटरिम प्राइम मिनिस्टर या फिर इंटरिम गवर्नमेंट कहा गया है। इंटरिम मतलब वही होता है क्या कि फुल फ्लेजेड नहीं है, वो टेम्परेरी एक तरह से। जैसे आपने अगर पढ़ा हो इंडियन नेशनल मूवमेंट में आपको इंटरेस्ट हो, हिस्ट्री में इंटरेस्ट हो, तो आपने पढ़ा होगा कि, अ, Jawaharlal Nehru was the interim prime minister, ठीक है। 1950 से पहले क्या थे, इंटरिम प्राइम मिनिस्टर थे। तो इंटरिम प्राइम मिनिस्टर का मतलब क्या होता है कि जो अभी टेम्परेरी एक तरह से जिन्हें चूज किया गया है, ठीक है, थोड़े टाइम पीरियड के लिए। इंटरिम बजट होता है, जैसे इकोनॉमिक्स में अगर हम पढ़ते हैं, न्यूज़पेपर वगैरह में सुनोगे कि चुनाव आने वाले रहते हैं तो उस साल के लिए सिर्फ इंटरिम बजट पास किया जाता है, पूरे साल के लिए नहीं किया जाता। इंटरिम मतलब एक छोटे प्रोविजन के लिए। तो ये जो छोटे समय के लिए गवर्नमेंट बनी थी, कब तक के लिए, तब तक आगे चुनाव नहीं हो रहे तब तक के लिए। तो उसका प्राइम मिनिस्टर किसे चूज किया गया था, नाम एक बार फिर से याद करवा देता हूं, गिरजा प्रसाद कोइराला, ठीक है, ये हो गया। फिर आते हैं, ये तो पहली डिमांड थी, एक्सेप्ट कर ली राजा ने, ठीक। दूसरा रिस्टोर्ड पार्लियामेंट, मतलब जो रिस्टोर्ड पार्लियामेंट थी, रिस्टोर्ड पार्लियामेंट मतलब जिसे रिस्टोर किया गया, तो restored parliament had a meeting, ये पार्लियामेंट की एक मीटिंग होती है और उस मीटिंग में क्या डिसाइड किया जाता है, many of the powers of the king were taken, मतलब राजा के पास बहुत सारी पावर थी तो कुछ पावरों को राजा की पावर से ले लिया गया, मतलब राजा से कुछ पावर्स को छीन लिया गया। क्यों? क्योंकि अब डेमोक्रेसी आ गई है, डेमोक्रेसी में पावर किसके पास रहना चाहिए, पीपल के पास में, ठीक है, लोगों के पास में रहना चाहिए। और लोग किसे इलेक्ट करते हैं? इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव्स को। तो उन्होंने सोच लिया कि राजा के पास पावर की जरूरत नहीं है, राजा से पावर लेके हम लोगों में बांट देंगे, लोगों में इन द सेंस कि लोगों के जो रिप्रेजेंटेटिव्स रहेंगे। तो ये रिस्टोर्ड पार्लियामेंट की मीटिंग होती है, मीटिंग में जो डिसाइड किया जाता है उस हिसाब से राजा से पावर ले ली जाती है। दोनों पॉइंट आ गए समझ में, दोनों डिमांड समझ में आ गई। दोनों डिमांड किसने एक्सेप्ट की थी? किंग ज्ञानेंद्र ने। तीसरी डिमांड क्या थी? The SP and Maoist came to an understanding about how the new Constituent Assembly was going to be elected. अभी देखो क्या है, ये दोनों अलग-अलग पोल्स थे, मतलब एसपीए सेवन पार्टी अलायंस ये पॉलिटिकल पार्टी का एक सेगमेंट हो गया, ठीक है, ये सारी पॉलिटिकल पार्टीज थी। और वहीं पे अगर माओइस्ट इंसर्जेंट्स की माओइस्ट, अ, जो ग्रुप था उसकी बात की जाए तो ये सब एक तरह से देखा जाए तो लड़ने भिड़ने वाले, छुप के हमला करने वाले, आतंकवादी कहना सही नहीं रहेगा क्योंकि उन उन लोगों के लिए तो वो पैट्रियट रहेंगे ना, तो वो थोड़ा सा अलग विंग है एक पूरा जो थोड़ा सा खतरनाक वाला है, और ये सारे थोड़े से फॉर्मल विंग वाले हैं, पॉलिटिकल पार्टीज वाले, छुप के तो ये भी वैसे ही हो जाते हैं। तो अब क्या होता है कि इन दोनों लोगों ने मिलकर साथ में एक एग्रीमेंट कर लिया कि हम दोनों ने मिलकर डेमोक्रेसी को रिस्टोर किया है, तो अब जो कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली बनेगी, कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली किस लिए बनाएंगे? कॉन्स्टिट्यूशन बनाने के लिए ना। अब डेमोक्रेसी आएगी तो डेमोक्रेसी को कॉन्स्टिट्यूशन के बेसिस पे चलाना पड़ेगा, तो उन्होंने कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली बनाई। वो कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली जो बनेगी तो उसमें दोनों ने एग्रीमेंट कर लिया, मतलब they came to an understanding कि हाँ किसमें कितने लोग होने वाले हैं। तो एसपी और माओइस्ट जो थे तो इन लोगों ने आपस में मिलजुल के क्या एक मतलब एग्रीमेंट तय कर लिया कि हाँ कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली कैसी बनना है, दोनों ने एग्री कर लिया। क्यों? क्योंकि दोनों ने ही तो मिलके रिस्टोर की थी डेमोक्रेसी को। तो ये तीन डिमांड थी, क्लियर? ये तीनों डिमांड राजा के सामने प्रेजेंट की गई and king was forced to accept this demands. Who was the king? King Gyanendra. Murder किसका हुआ था? किंग बीरेंद्र। ये नाम ध्यान रखना, नाम में कंफ्यूजन नहीं होना है। ये हो गया सारा सब कुछ। कब हुआ था? 24 अप्रैल 2006 को। एक बार पूरा रिकैप कर दिया। इसी के साथ हमारा ये जो ये पूरी रामायण अभी तक चली आ रही थी, कौन सी? Movement for democracy in Nepal, part one part two मिला के खत्म होती है। अभी अब पार्ट आता है यहाँ पे ये वाला, why we are studying this, ठीक है। इंडियन नेशनल मूवमेंट कम था क्या? एनसीईआरटी की क्या दुश्मनी है बच्चों से कि इतना सारा अलग अलग इंडिया की हिस्ट्री पढ़ो, नेपाल की हिस्ट्री पढ़ो, सब पढ़ते ही रह जाएंगे ऐसे में। तो, तो मैं समझाता हूँ क्यों पढ़ाया गया है आपको, ठीक है। हमें इससे क्या सीखना है? हमें सीखना है कि किस तरह से लोगों ने मूवमेंट स्टार्ट किए, ठीक है। लोगों ने एक पॉपुलर स्ट्रगल, एक रिवॉल्ट तरह से कह सकते हैं। रिवॉल्ट टेक्निकली अगर देखा जाए तो रिवॉल्ट में क्या होता है, आर्म्ड स्ट्रगल ज्यादा होता है, यहाँ पे आर्म्ड स्ट्रगल ज्यादा नहीं था, ठीक है। तो लोगों ने क्या किया, एक प्रोटेस्ट लॉन्च किया। उस प्रोटेस्ट के थ्रू हमने क्या देखा कि डेमोक्रेसी आ गई एक कंट्री में, रिस्टोर किया गया डेमोक्रेसी को। तो ये बताता है हमारा जो चैप्टर है, चैप्टर से इंट्रोड्यूस करें अगर इसे, तो पॉपुलर स्ट्रगल्स एंड मूवमेंट, तो बताया किस तरह से लोग जो है, जनता जो है, तो वो पार्टिसिपेट करके, ठीक है, पार्टिसिपेट कैसे भी कर सकती है वो, मूवमेंट्स के थ्रू, स्ट्रगल्स के थ्रू, स्ट्राइक्स के थ्रू, धरना के थ्रू, और वो अपनी बात को मनवा सकती। तो डेमोक्रेसी को अगर आपको क्या रखना है, कंट्रोल में रखना है, डेमोक्रेसी को बनाए रखना है, तो popular struggles and movements can play a very important role. आया समझ में? ये सारी कहानी थी, इसलिए हमने सब कुछ पढ़ा। तो अभी हमारा कंप्लीट हो गया। एक कहानी मैंने आपको बता दी नेपाल की, अब दूसरी कहानी पढ़ेंगे हम, ठीक है। तो नेपाल से फ्लाइट लेंगे, सीधे कहां जाना है, बोलीविया जाना है। बोलीविया कहां है आप ये वर्ल्ड मैप में ढूंढते रहो, मैं नेक्स्ट वीडियो में आपको बता दूंगा, ठीक है। इस चैप्टर के नोट्स आप हमारी ऑफिशियल वेबसाइट magnet brains Dot com पर जाकर बहुत आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं। Magnet brains डॉट कॉम पर क्लास फोर्थ से क्लास ट्वेल्थ तक सभी सब्जेक्ट्स, सभी चैप्टर्स और सभी चैप्टर्स के सब टॉपिक्स एक अरेंज फॉर्मेट में अवेलेबल है, जिन्हें आप बहुत आसानी से पढ़ सकते हैं, समझ सकते हैं और डाउनलोड कर सकते हैं। Feel free to visit our official website magnetbrains dot com. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, thank you very much. Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं? इस वीडियो में हम पढ़ेंगे Bolivia's Water War. हेडिंग देख के आप लोगों को ऐसा लगा होगा चलो कुछ बढ़िया मिलने वाला है, पानी वानी से लड़ने वाले हैं लोग, ठीक है, तो ऐसा कुछ भी नहीं है। यहाँ पे हम देखिए एक बार आपको रिकॉल करवाता हूं। हमारा चैप्टर कौन सा है? पॉपुलर स्ट्रगल्स एंड मूवमेंट्स, ठीक है। तो पॉपुलर स्ट्रगल्स में हम क्या देखने वाले हैं? हम ये देखने वाले हैं कि किस तरह से लोगों ने प्रोटेस्ट किया है, स्ट्रगल किया है और उनके स्ट्रगल से कहीं ना कहीं डेमोक्रेसी में बदलाव आया है, डेमोक्रेसी आई है। पिछले वीडियो में हमने नेपाल की पूरी कहानी पढ़ी थी, अब वैसे ही हम बोलीविया की कहानी पढ़ने वाले हैं। तो वाटर वॉर का मतलब ये नहीं कि आप लड़ाई वड़ाई हो रही है पानी से या फिर पानी को लेकर लड़ाई हो रही है किसी दो देशों के बीच में, तो ऐसा भी कुछ भी नहीं है। आपको पूरी स्टोरी सुनाऊंगा तो समझ में आ जाएगा कि Bolivia's Water War क्यों दिया गया है इस, इस वीडियो को हेडिंग, ठीक है। स्टार्ट करते हैं। देखिए सबसे पहली और इंपॉर्टेंट चीज क्या है, role of popular struggles is not limited to the establishment of democracy only. इसे फिर से पढ़ो आप लोग, एक बार मैंने तो पढ़ दिया। क्या कि जो पॉपुलर स्ट्रगल्स होते हैं, ठीक है, जो आप पॉपुलर स्ट्रगल कर रहे हैं, आप लड़ाई लड़ रहे हैं अगर, तो वो सिर्फ लड़ाई इसलिए नहीं लड़ी जाती कि आप डेमोक्रेसी स्टैब्लिश कर लें। और ऐसा मतलब इससे मैं ये भी बताना चाह रहा हूं आपको कि लड़ाई लड़के डेमोक्रेसी स्टैब्लिश कर दो, उसके बाद में आपको पॉपुलर स्ट्रगल मूवमेंट करने की जरूरत भी नहीं है, ऐसा भी नहीं है। ये कुल मिला के क्या है कि लोग कब विद्रोह करेंगे, जब भी उन्हें जरूरत लगेगी। नेपाल की हमने स्टोरी देखी तो लोगों ने क्यों प्रोटेस्ट करा, क्योंकि लोगों को ऐसा लगा कि हमें प्रोटेस्ट करने की जरूरत है, हम प्रोटेस्ट नहीं करेंगे तो डेमोक्रेसी रिस्टोर नहीं हो पाएगी। अब मान लीजिए आज डेमोक्रेसी चल रही है नेपाल में सही ठीक तरीके से, लेकिन आज फिर अगर कुछ गड़बड़ हो जाती है या फिर मान लो गवर्नमेंट में कुछ गड़बड़ देखने को मिल रही है, गवर्नमेंट सही तरह से काम नहीं कर रही है, तो वहां के लोग आज फिर प्रोटेस्ट कर सकते हैं। आया समझ में? तो पीपल्स प्रोटेस्ट जो बात की जाए कि लोगों का जो प्रोटेस्ट होता है, ठीक है, पीपल्स पीपल्स स्ट्रगल जो होते हैं, तो they are not limited to the establishment of democracy only. मतलब इतना नहीं है कि सिर्फ डेमोक्रेसी स्टैब्लिश करके प्रोटेस्ट करना बंद कर दो। Rather we should say that protest is a continuous process to to retain the democracy, ठीक है। डेमोक्रेसी को बनाए रखने के लिए हमें कंटिन्यूअसली प्रोटेस्ट करते रहना चाहिए। आज भी हमारे देश में अगर किसी तरह से कह सकते हैं कि डेमोक्रेटिक इंस्टीट्यूशंस खत्म होते दिखेंगे आपको, तो आप क्या करोगे एज ए ह्यूमन बीइंग या फिर कह सकते हैं एज ए सिटीजन आप लोग प्रोटेस्ट कर सकते हो, ठीक है। वही आपके पास में लास्ट रिजॉर्ट रहेगा, वही आपके पास में लास्ट सॉल्यूशन रहेगा। तो popular popular struggles are integral to the working of democracy. This statement, ये जो स्टेटमेंट है इसे आपको बार बार बहुत अच्छी तरह से समझना होगा, ठीक है। Popular struggles are integral to the working of democracy, मतलब आपको अगर डेमोक्रेसी को सही तरह से काम करवाना है तो You must rely on the popular struggles. ठीक है, पॉपुलर स्ट्रगल्स जो है वो they are the best, they are the best means to achieve your end goals. अगर आपके एंड गोल्स ये हैं कि आपकी डेमोक्रेसी सही तरह से काम करती रहे, तो वो आप कैसे काम कर पाएगी? जब आप पॉपुलर स्ट्रगल का इस्तेमाल करोगे। ठीक है, तो जो पूरी कहानी सुनाई है इतनी देर में मैंने, तो इस कहानी से आपको क्या समझ में आना चाहिए? इस, इतना समझ में आना चाहिए कि जो पॉपुलर स्ट्रगल्स होते हैं they are not restricted to the establishment of democracy only, जबकि इन पॉपुलर स्ट्रगल्स के थ्रू आप क्या कर सकते हो, डेमोक्रेसी को बनाए रखने में भी बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर सकते हो। तो स्ट्रगल करोगे ना अगर कल को देश में आपकी जरूरत पड़ेगी तो ऐसा नहीं है कि आप अपने काम धंधे में लगे रहो, जब आपको देश बुलाएगा तो आपको जाना पड़ेगा। ठीक, चलिए तो स्टोरी ऑफ बोलीविया से हम समझते हैं कि बोलीविया की स्टोरी क्या है, किस बारे में है और ये कैसे हमारे टॉपिक से रिलेट होती है। बोलीविया कहाँ है सबसे पहली चीज, ठीक है, आप बोल दोगे बड़ा स्मार्ट आंसर, कुछ बच्चे बहुत स्मार्टली आंसर कर देते हैं चीजों को, क्या बोलेंगे सर अर्थ पे ही होगा बोलीविया, ठीक है, मार्स पे तो होगा नहीं, बिल्कुल आपसे एग्री करता हूँ, लेकिन अर्थ पे कहाँ? तो बोलीविया है, जिन बच्चों को ज्योग्राफी से प्यार है वो बच्चे पकड़ लेंगे कि कहाँ है, साउथ अमेरिका में। यहाँ पे लैटिन अमेरिका लिखा है, लैटिन अमेरिका मतलब वही होता है साउथ अमेरिका। साउथ अमेरिका एक कॉन्टिनेंट है, कहाँ है साउथ अमेरिका? तो नॉर्थ अमेरिका के नीचे है। ये किस किसने जवाब दिया है? शाबाश, ठीक है, आपको मेडल मिलना चाहिए। तो नॉर्थ अमेरिका जो कॉन्टिनेंट है, नॉर्थ अमेरिका कॉन्टिनेंट के नीचे साउथ अमेरिका है। वर्ल्ड मैप निकालो जल्दी से, मैं आपको हर बार बोल के, बोल चुका हूं कि एक मैप होना चाहिए आपके स्टडी रूम में। आप जब वीडियो देख रहे हो तो आपके पास में पेन होना चाहिए, कॉपी होना चाहिए, मैप होना चाहिए। इंटररिलेटेड स्टडी होती है ना, जरूरी थोड़ी ना Civics पढ़ रहे हैं तो ज्योग्राफी की कुछ चीज नहीं आएगी। तो बोलीविया क्या है, साउथ अमेरिका में एक कंट्री है। जिन लोगों को फुटबॉल से प्यार है तो बता दूं ब्राजील के पास में है, ठीक। तो ब्राजील के पास में साउथ अमेरिका में एक कंट्री है बोलीविया। गरीब कंट्री, ज्यादा पैसा नहीं है। Bolivia is a poor country in Latin America. अब क्या होता है, World Bank pressurised government of Bolivia, ठीक, बोलीविया की कहानी पढ़ रहे हैं, बोलीविया की गवर्नमेंट को प्रेशराइज करेगी, इंडियन गवर्नमेंट को थोड़ी ना करेगी। तो वर्ल्ड बैंक क्या करती है, बोलीविया की गवर्नमेंट के ऊपर प्रेशर क्रिएट करती है। अब आप ये सोच रहे होंगे प्रेशर क्यों क्रिएट हो रहा है, उसका मैं आपको सोल्यूशन बताता हूं। देखो, मैंने आपको जैसे इंडियन कंटेक्स्ट में हमने पूरी 10th क्लास के वीडियोस अगर आपने देखे हैं तो कहीं ना कहीं बीच में एक बार जिक्र किया होगा आपको, हिस्ट्री के चैप्टर्स में भी मैंने आपको जिक्र किया है। क्या क्या आप वर्ल्ड बैंक से लोन लेने जाओगे, इकोनॉमिक्स में भी किया है, तो वर्ल्ड बैंक ऐसा नहीं है आपको बोलेगी आइए बस रेड कारपेट एंट्री हो रही है आपकी कि आपको लोन मिल जाएगा। वर्ल्ड बैंक तो अपना प्रॉफिट देखती है, और World Bank is being guided by whom, ठीक है, तो वर्ल्ड बैंक को गाइड करने वाली होती है डेवलप्ड कंट्रीज। डेवलप्ड कंट्रीज की गवर्नमेंट को कौन गाइड करता है, तो वहां की जो कंपनीज होती हैं, ठीक है, वहां के जो बिजनेसमैन होते हैं। तो उस सेंस में क्या है कि वर्ल्ड बैंक ने आ, मतलब गया होगा बोलीविया लोन लेने के लिए वर्ल्ड बैंक के पास में, तो वर्ल्ड बैंक ने एक कंडीशन रख दी। क्या कंडीशन रखी वर्ल्ड बैंक ने? वर्ल्ड बैंक ने बोलीविया की गवर्नमेंट को प्रेशराइज किया, ठीक है, वर्ल्ड बैंक की गवर्नमेंट को क्या प्रेशराइज किया, to give up its control of municipal water supply. जो म्यूनिसिपल वाटर सप्लाई होता है, म्यूनिसिपल वाटर सप्लाई मतलब क्या होता है, जैसे जो म्यूनिसिपैलिटीज होती हैं, ठीक है, म्यूनिसिपैलिटीज मतलब नगर निगम जो होते हैं, तो नगर निगम में क्या होता है, पानी सप्लाई करने की अथॉरिटी किसके पास रहती है, राइट्स किसके पास रहते हैं, वहां की म्यूनिसिपल गवर्नमेंट के पास रहते हैं। लेकिन वर्ल्ड बैंक ने क्या बोला, वर्ल्ड बैंक ने गवर्नमेंट से ये बोला कि जो म्यूनिसिपल वाटर सप्लाई की राइट्स हैं आपके पास, ये राइट्स आप छोड़ दो, to give up its control of municipal water supply.
Why? अब सवाल ये आता होगा आपके मन में कि गवर्नमेंट ने, सॉरी, वर्ल्ड बैंक ने गवर्नमेंट को क्यों प्रेशराइज किया, किस चीज के लिए प्रेशराइज? ताकि गवर्नमेंट के पास में जो वाटर सप्लाई के राइट्स थे वो गिव अप कर दे, मतलब वो वाटर सप्लाई के राइट्स छोड़ दे, और वो वाटर सप्लाई के राइट्स छोड़ेगी तो वर्ल्ड बैंक अपने हिसाब से फिर किसी को भी वाटर सप्लाई के राइट्स दे सकती है। ये मोटिव था वर्ल्ड बैंक का। आया समझ में? वर्ल्ड बैंक ने इसीलिए वाटर सप्लाई की डिमांड रखी ताकि वर्ल्ड बैंक क्या कर सके, अपने किसी रिश्तेदार कंपनी को, रिश्तेदार कंपनी मतलब ऐसी कंपनी जिसके और वर्ल्ड बैंक के कुछ रिलेशन हो, वर्ल्ड बैंक को जहां फायदा हो रहा हो, तो वर्ल्ड बैंक ने उस चीज को ध्यान में रखते हुए, अ, बोलीविया की गवर्नमेंट से बोला कि भैया वाटर सप्लाई की जो बात है उसे तुम छोड़ दो। अब कहां के वाटर सप्लाई की बात, तो वो समझाते हैं। तो water supplying rights of the city of Cochabamba were sold to MNC, ठीक है। तो एक एमएनसी थी, एक मल्टीनेशनल कंपनी, उस मल्टीनेशनल कंपनी को राइट्स बेच दिए गए कि अब से जो वाटर सप्लाई किया जाएगा कहां पर, कोचाबाम्बा, ठीक है, कोचाबाम्बा सिटी का नाम है, बोलीविया की एक सिटी है। तो कोचाबाम्बा में अब जो भी वाटर सप्लाई होना है वो कौन करेगा, एक एमएनसी करेगी, एक मल्टीनेशनल कंपनी करेगी। अब मल्टीनेशनल कंपनी को आपने राइट्स भी दे दिए तो उससे क्या दिक्कत है, ठीक है। आप इसी तरह से सोच रहे हो ना, उसका समाधान बताता हूं, मतलब उसका सॉल्यूशन बताता हूं मैं आपको कि मल्टीनेशनल कंपनी को जब वाटर राइट्स मिल गए, वाटर सप्लाइंग राइट्स मिल गए, तो उससे प्रॉब्लम क्रिएट हो गई। They increased the price of water, ठीक है। तो क्या देखने को मिला, मल्टीनेशनल कंपनी को जैसे राइट्स, राइट्स मिलते हैं, वाटर सप्लाई राइट्स, तो it was observed increase in the price of water by 4 times, 4 Guna price बढ़ गया किस चीज का, पानी का। तो पानी इतना महंगा हो गया, लोगों के जितनी इनकम नहीं होती थी उससे ज्यादा उनके वाटर बिल आ रहे थे। तो इस चीज के चलते क्या है, इस चीज के चलते therefore a popular protest was being observed over there, ठीक है। तो इसी के कारण क्या है कि बोलीविया में पॉपुलर प्रोटेस्ट देखने को मिला। अब देखिए आप रिलेट करिए कहानी को, ये जो पूरी कहानी बताई मैंने आपको, तो हमने कहानी में क्या सीखा कि अच्छा, नेपाल में जो पॉपुलर प्रोटेस्ट हुआ था वो किस लिए हुआ था, डेमोक्रेसी को स्टैब्लिश करने के लिए। लेकिन बोलीविया में जो हो रहा है तो वहां पे डेमोक्रेसी तो थी, यहां पे क्यों प्रो-, अ, पॉपुलर प्रोटेस्ट हो रहा है, ताकि डेमोक्रेसी सही तरह से काम करे। गड़बड़ हो रही थी ना यहाँ पे, गवर्नमेंट ने वर्ल्ड बैंक के प्रेशर में आके वाटर सप्लाई के राइट्स एमएनसी को दे दिए। अब जब एमएनसी के पास चले गए तो उसके चलते लोगों को परेशान होना पड़ रहा है, पानी की कीमत इतनी हो गई जितनी लोगों की इनकम नहीं होती है, और इसी चीज के कारण therefore popular propose, uh, popular protest was being observed over there, इसी के चलते पॉपुलर प्रोटेस्ट को वहां पर दे-, देखने को मिला, ठीक है। अब क्या होता है, how did the movement evolved, ठीक है। तो ये जो पॉपुलर प्रोटेस्ट का या फिर ये पॉपुलर मूवमेंट जो स्टार्ट हुआ बोलीविया में वो कैसे बना, तो उसके बारे में बताते हैं। तो इन ईयर 2000, 2000 ईयर में एक 4 day successful strike was organised, एक 4 दिन की स्ट्राइक को ऑर्गेनाइज किया जाता है, ठीक है। स्ट्राइक होती है, स्ट्राइक में सारे जितने भी लेबर्स थे, ठीक है, ह्यूमन राइट्स, अ, एक्टिविस्ट जितने भी लोग थे, जितने भी कम्युनिटी लीडर्स थे, इन सभी लोगों ने एक अलायंस बनाया। सभी लोग साथ में आते हैं, सभी लोग साथ में आके प्रोटेस्ट करते हैं गवर्नमेंट के अगेंस्ट में, ठीक है। अब गवर्नमेंट के अगेंस्ट में प्रोटेस्ट करते हैं और गवर्नमेंट बोल देती है चलो ठीक है अपन नेगोशिएट कर लेंगे, नेगोशिएट करने का वादा कर देती है और गवर्नमेंट बाद में क्या बोलती है, हमने तो झूठ बोला था, ठीक है। इस तरह से गवर्नमेंट धोखा दे देती है और जिसके चलते no major achievements were achieved, तो कोई कुछ खास हाथ लगता नहीं है ये जो अलायंस बनी रहती है स्ट्राइक जो करते हैं उसके चलते। अब जब कुछ खास हाथ लगता नहीं है, फिर दूसरी बार ये वापस आते हैं, फरवरी में वापस से प्रोटेस्ट होता है, तो उस समय पे क्या है, उस समय पे ब्रू-, Brutal repression was police by police was observe. ठीक है, तो पुलिस फोर्स जो थी, तो पुलिस फोर्स के द्वारा जो भी लोग प्रोटेस्ट कर रहे थे तो उन्हें क्या किया गया, ब्रूटली रिप्रेस कर दिया गया, उन्हें डरा दिया गया, धमका दिया गया, दबा दिया गया। इस तरह से क्या हो गया कि उनका प्रोटेस्ट फिर फेल हो गया। फिर अप्रैल, अप्रैल में क्या होता है कि अप्रैल में एक बार फिर से लोग प्रोटेस्ट करते तो इस समय पे गवर्नमेंट जो रहती बोलीविया की वो क्या लगा देती है, मार्शल लॉ इंपोज कर देती है। मार्शल लॉ कहां पढ़ा है आपने? हिस्ट्री में पढ़ा था हमने मार्शल लॉ, ठीक है, कौन से चैप्टर में, नेशनलिज्म इन इंडिया में। तो उसी तरह से मार्शल लॉ इंपोज हो जाता है कि लोग अब इकट्ठे भी नहीं हो पाएंगे। तो गवर्नमेंट क्या कर रही है, गवर्नमेंट यहाँ पे जितने भी प्रोटेस्ट हो रहे हैं उन्हें सप्रेस करने का काम कर रही है और लोग मान नहीं रहे, लोग प्रोटेस्ट करते जा रहे हैं। और यही डेमोक्रेसी की पावर है क्या कि अल्टीमेटली जब सारे मैकेनिज्म फेल हो जाते हैं तो जो सिटीजन्स होते हैं वो अपने हाथ में कमांड ले लेते हैं। ठीक है, people took the command in their hand. और जब एक बार अपने हाथ में कमांड ले लेते हैं तो फिर प्रोटेस्ट होते हैं, धरना होता है, स्ट्राइक होता है और गवर्नमेंट को घुटने टेकना पड़ते हैं। क्यों? क्योंकि सबसे ज्यादा बलवान कौन होता है? सबसे ज्यादा बलवान होती है जनसंख्या। ठीक है, यहाँ पे आपको बहुत सारे लोग देखने को मिल रहे हैं, सिटीजन्स देखने को मिल रहे हैं, उनके आगे गवर्नमेंट की भी नहीं चलेगी। अगर सारे लोग, अगर कल को इंडिया में ही अगर देख लो कि सारे लोग रोड पे उतर आए, स्ट्रीट्स पे आ जाए, ठीक है, तो गवर्नमेंट को मानना पड़ेगा वो चीज। तो वही चीज यहां पे हुआ। But ultimately people's protest won, water supply was restored to multi municipality. तो मल्टीनेशनल कंपनी को छोड़ के जाना पड़ा, गवर्नमेंट को अपनी डिमांड को ड्रॉप करना पड़ा और वाटर सप्लाई की जो बात थी तो it was restored to municipality. खुश हो गए, तो हैप्पी एंडिंग देखने को मिली हमें कहां पे, बोलीविया में। इस तरह से बोलीविया की पूरी कहानी पड़ी। सीखा क्या, ठीक है, सीखा हमने यही है कि पॉपुलर प्रोटेस्ट की जो हम बात कर रहे हैं, ठीक है, जो पॉपुलर Movements होते हैं, पॉपुलर प्रोटेस्ट होते हैं, ये किस तरह से डेमोक्रेसी को रिस्टोर करवा सकते हैं नेपाल के केस में, किस तरह से डेमोक्रेसी की प्रॉपर फंक्शनिंग में एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर सकते हैं बोलीविया के केस में। आया समझ में? तो यही सारी चीजें हमने पढ़ी। I hope आपको बोलीविया का पॉपुलर प्रोटेस्ट समझ में आया। और जो हमारी हेडिंग थी स्टार्टिंग में हमने पढ़ी थी Bolivia's Water War, तो अब आप सही मीनिंग में समझ पाए होंगे कि वाटर वॉर क्यों कहा गया है। वाटर वॉर क्यों कहा गया है? क्योंकि आपने देखा कि पूरी जो लड़ाई थी या फिर जो पूरा प्रोटेस्ट था वो किस चीज के पीछे था, वाटर के पीछे था। I hope यहां तक सारी चीजें क्लियर है। अब नेक्स्ट वीडियो में हम इसके अलग दूसरे डायमेंशंस, कहानियां खत्म हो गई है, अब चैप्टर में चलते हैं, इन डेप्थ चैप्टर को समझेंगे। इस चैप्टर के नोट्स आप हमारी ऑफिशियल वेबसाइट magnetbrains.com पर जाकर बहुत आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं। magnetbrains.com पर क्लास फोर्थ से क्लास ट्वेल्थ तक सभी सब्जेक्ट्स, सभी चैप्टर्स और सभी चैप्टर्स के सब टॉपिक्स एक अरेंज फॉर्मेट में अवेलेबल हैं, जिन्हें आप बहुत आसानी से पढ़ सकते हैं, समझ सकते हैं और डाउनलोड कर सकते हैं। Feel free to visit our official website magnetbrains.com। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, thank you very much. Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं? इस वीडियो में हम पढ़ेंगे डेमोक्रेसी एंड पॉपुलर स्ट्रगल्स। देखिए, अभी आप हेडिंग को अगर आप गौर से देखेंगे तो आपको क्या समझ में आया?
पॉपुलर स्ट्रगल्स के बारे में तो हम पिछले दो वीडियो से पढ़ते आ रहे हैं। हमने नेपाल की स्टोरी देखी, हमने बोलीविया की स्टोरी देखी। यहाँ पे एक और चीज आ गई है नई हमारे सामने, वो क्या है? डेमोक्रेसी है। तो अब हम क्या पढ़ने वाले हैं कि हमने जो दो एग्जाम्पल्स देखे हैं उन एग्जाम्पल से कुछ सीखते हुए हम ये रिलेट करेंगे कि किस तरह से डेमोक्रेसी और डेमोक्रेसी में पॉपुलर स्ट्रगल्स, पॉपुलर मूवमेंट्स या फिर कह सकते हो कि जो लोगों का पार्टिसिपेशन है वो कितना इंपॉर्टेंट है। रिलेशन समझेंगे। क्वेश्चन ऐसा बनेगा इस टॉपिक पे से, पे से डायरेक्ट कि what is the relation between democracy and the popular struggles, how in present time democracy is being observed in context to the popular struggles. तो मतलब आपको ये ध्यान रखना है जहां पर भी रिलेशन की बात आती है किसकी, डेमोक्रेसी की और पॉपुलर स्ट्रगल्स की, तो वहां पे आपको ये पॉइंट्स लिखना रहेंगे आंसर में, ठीक है। यहां इस टॉपिक पे से रिलेशन को रिलेट करते हुए क्वेश्चन बन सकता है। स्टार्ट करें। देखिए, lesson from the story of Nepal and Bolivia. तो नेपाल और बोलीविया की कहानी सुनी आपने, ठीक है, मैंने आपको सुनाई पूरी कहानी, अच्छी लगी थी। चलो, तो अब नेपाल और बोलीविया की कहानी सुनने के बाद में हमने क्या सीखा? हमने उसमें से यह सीखा कि दोनों जगह अलग-अलग प्रॉब्लम्स थी। प्रॉब्लम्स अलग-अलग कैसे थी कि एक जगह डेमोक्रेसी को स्टैब्लिश करने की लड़ाई थी और एक जगह डेमोक्रेसी को और बेहतर डेमोक्रेटिक इंस्टीट्यूशंस को बेहतर करने की लड़ाई थी। आया समझ में? मतलब एक पूरी की पूरी डेमोक्रेसी को स्टैब्लिश करना नेपाल में और बोलीविया में स्टैब्लिश डेमोक्रेसी में इंप्रूवमेंट लाना। लेकिन दोनों जगह हमने क्या देखा था कि एक सिमिलैरिटी थी। सिमिलैरिटी क्या थी कि लोगों ने प्रोटेस्ट किया, ठीक है, पॉपुलर स्ट्रगल्स देखने को मिले, पॉपुलर प्रोटेस्ट देखने को मिले, ठीक है, और उसी के बाद में क्या हुआ, दोनों जगह की जो अलग-अलग परेशानी थी उनका एक साथ समाधान हो गया। एक साथ समाधान से मेरा तात्पर्य यह है कि एक जैसा समाधान हुआ। क्या कि लोगों ने स्ट्रगल किया और उसका सॉल्यूशन क्या निकला कि जो भी परेशानी थी, यहां डेमोक्रेसी आ गई, यहां डेमोक्रेसी में सुधार आ गया। मतलब यहां पे हमने देखा कि, अ, जितनी भी डिमांड थी सेवन पार्टी अलायंस वगैरह सबकी, उनकी डिमांड मानी गई, और यहां पे हमने देखा कि जो वाटर क्राइसिस थे तो वो भी खत्म हो गए। अब इस सेंस में अगर हम देखें तो कंटेक्स्ट तो अलग-अलग थे। ये नेपाल है इंडिया के पास में, बोलीविया दूर लैटिन अमेरिका में, दोनों जगह के कल्चर अलग-अलग, लेकिन दोनों जगह पे जिस तरह से उन्होंने लड़ाई लड़ी लोगों ने, उसका सोल्यूशन क्या देखने को मिला, पॉजिटिव सोल्यूशन, सक्सेस देखने को मिली, ठीक है। तो हम देख सकते हैं कुछ सिमिलैरिटीज थी क्या इन दोनों इंसिडेंट्स के बीच में? जी हाँ, बिल्कुल सिमिलैरिटीज निकल सकती है। सिमिलैरिटीज क्या निकलेगी? तो सबसे पहली रिलेटेड टू दी डेमोक्रेसीज, दोनों जगह डेमोक्रेसी से रिलेटेड स्ट्रगल था। यहाँ पे डेमोक्रेसी स्टैब्लिश करना था, यहाँ डेमोक्रेसी को इंप्रूव करना था। Instances of political conflicts that led to popular struggles, political conflict थे और जिनके चलते क्या हुआ, पॉपुलर स्ट्रगल हुआ। पॉलिटिकल कंफ्लिक्ट क्या है, यहां भी पॉलिटिक्स से रिलेटेड इशू था, मतलब डेमोक्रेसी को स्टैब्लिश करना है तो पॉलिटिकल कंफ्लिक्ट था। यहां पे भी पॉलिटिकल कंफ्लिक्ट था बोलीविया में कि गवर्नमेंट जो थी वो क्या कर रही थी, राइट्स दे रही थी एक मल्टीनेशनल कंपनी को। तो दोनों जगह हमें इंस्टेंसेस ऑफ पॉलिटिकल कंफ्लिक्ट्स देखने को मिले that led to popular struggles, और जिसके चलते पॉपुलर स्ट्रगल देखने को मिला। पॉपुलर स्ट्रगल मतलब क्या है कि लोगों ने जिसके चलते आवाज उठाई, ठीक है। दोनों जगह यही सिमिलर चीजें हुई थी ना, नेपाल में भी लोगों ने आवाज उठाई, बोलीविया में भी लोगों ने आवाज उठाई है, ठीक है। मेरी आवाज बैठ गई और बोलते बोलते। तो इस तरह से क्या हुआ, हमने देखा कि दोनों जगह पॉपुलर स्ट्रगल्स देखने को मिले। अब इन्वॉल्व मास मोबिलाइजेशन, दोनों जगह मास मोबिलाइजेशन देखने को मिला। मास मोबिलाइजेशन में क्या कि यहाँ पे भी जनता आई तब जाके कुछ हुआ, नेपाल में और बोलीविया में भी जनता आई तब जाके कुछ हुआ। मास मोबिलाइजेशन सिंपल सी चीज है कि बहुत सारे लोग एक साथ किसी एक मोटिव की तरफ क्या करते हैं, मूव करते हैं, तो मास मोबिलाइजेशन हो गया। Political organisations played a very important role. जी हाँ, ये पॉइंट भी आपको ध्यान में रखना है कि दोनों जगह अगर चेंज आया, प्रॉब्लम को उन्होंने ओवरकम किया, सोल्यूशन निकाला प्रॉब्लम का, तो वहाँ पे लोगों को देखो, लोग तो क्या है, जैसे आप देखेंगे तो रैंडम बहुत सारी पब्लिक है, आज भी है, प्रॉब्लम्स है, लेकिन जब तक लोगों को संगठित करके कोई आगे लीड नहीं करता, हमेशा एक लीडर की जरूरत होती है। तो दोनों जगह पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशंस ने क्या करे, मास मोबिलाइजेशन को कह सकते हो, पॉपुलर स्ट्रगल्स को कह सकते हो, इन मूवमेंट्स को क्या किया, लीड किया है। ठीक है, तो political organisations played a very important role in both the cases. हमने देखा जैसे नेपाल के केस में क्या है, सेवन पार्टी अलायंस जो बना, माओइस्ट इंसर्जेंट जो थे, सभी लोगों ने क्या करा, कंसाइंस डेवलप करे, सभी लोगों ने सोच के एक दिशा दी और उस दिशा पे चले, तब जाके उन्होंने अपना टारगेट अचीव कर पाए। वहीं पे हम बोलीविया का केस देखें तो बोलीविया में भी मैंने जैसा आपको बताया, लेबर्स, ठीक है, अलग-अलग जो लोकल लीडर्स थे, सभी लोग, लोग संगठित होते हैं, सभी लोग क्या होते हैं, एक साथ आते हैं, और जब वो एक साथ आए तभी हमें क्या मिला, तभी हमें देखने को मिला कि बोलीविया में वाटर वॉर वाली जो क्राइसिस थे, ठीक है, जो प्रॉब्लम्स थी, उसे समाप्त किया गया। तो इस सेंस में हमने इतनी सिमिलैरिटीज देखी कि despite being Nepal and Bolivia two different countries, both are having different problems, ठीक है, हमें कुछ सिमिलर पॉइंट्स देखने को मिले। We can trace some similar points which proved that popular struggle और या फिर कह सकते हैं पॉपुलर मूवमेंट जो होते हैं, तो वो क्या होते हैं, हर डेमोक्रेसी को एफिशिएंट बना सकते हैं। अब आते हैं टॉपिक पे, तो हम पढ़ वही रहे हैं डेमोक्रेसी एंड पॉपुलर स्ट्रगल। अब रिलेशन से हम समझते हैं, तो इन एग्जाम्पल के थ्रू हम क्या कर सकते हैं, कुछ कंक्लूजन ड्रॉ कर सकते हैं। We can draw few conclusions from these examples. क्या एग्जाम, मतलब जो एक दो एग्जाम्पल देखिए हमने, नेपाल का, बोलीविया का, तो इन एग्जाम्पल से हम क्या कंक्लूजन ड्रॉ कर सकते हैं। देखिए, democracy involves through popular, sorry involves नहीं, democracy evolves through popular struggle. Evolve मतलब क्या होता है, जैसे ह्यूमन इवोल्यूशन आपने बायो में पढ़ा होगा, इवॉल्व मतलब क्या करना, धीरे धीरे बढ़ना। डेमोक्रेसी क्या होता है, धीरे धीरे बढ़ती है हमेशा थ्रू पॉपुलर स्ट्रगल्स। कैसे, वो मैं समझाता हूं। अधिकतर क्या होता है, कंफ्लिक्ट्स होते हैं, ठीक है, कंफ्लिक्ट होंगे तभी तो आप आपकी डेमोक्रेसी को आगे बढ़ाओगे, तो मतलब कंफ्लिक्ट होना ही है और डेमोक्रेसी में, तो conflict among those who exercise power and those who aspire for a share in power. जैसे नेपाल के केस में देखो, पावर किसके पास थी, पावर राजा के पास थी। राजा का नाम क्या था, राजा का नाम ज्ञानेंद्र था, ठीक है। तो राजा के पास पावर थी और जनता क्या चाहती थी, तो जो सिटीजन थे they were aspiring to have power in their hand, ठीक है। Those who aspires for a share in power, जो चाह रहे कि हमें भी पावर में शेयर मिले, तो इनके बीच में कंफ्लिक्ट है। अब अधिकतर क्या होता है कि कभी-कभी कुछ एक्सेप्शंस होते हैं कि जिसके चलते कंसाइंस डेवलप होती है। लोग आपसी सूझबूझ से क्या करते हैं, इन परेशानियों को खत्म कर लेते हैं, क्या प्रोटेस्ट की जरूरत नहीं पड़ती है और डेमोक्रेसी उनकी सही ट्रैक पे आ जाती है। लेकिन अधिकतर अगर ऐसी सिचुएशन हो, कंफ्लिक्ट्स हो, तो अब यहाँ पे डेमोक्रेसी कैसे इवॉल्व होगी? डेमोक्रेसी के आगे तो एक बैरियर आ गया ना, अब डेमोक्रेसी आगे कैसे बढ़ेगी आपकी? नेपाल में कंफ्लिक्ट था, कंफ्लिक्ट का अगर कोई सोल्यूशन नहीं निकलता तो क्या डेमोक्रेटिक कंट्री बन पाता? नहीं बन पाता। बोलीविया में अगर देखो तो कंफ्लिक्ट था, अगर उस कंफ्लिक्ट को ओवरकम नहीं करते आप तो क्या उनकी डेमोक्रेसी डेमोक्रेसी रह जाती? नहीं रह जाती। ठीक है, तो democracy evolves through popular struggles. आपको स्ट्रगल करना पड़ेगा, संघर्ष करना पड़ेगा, तब जाके आपकी डेमोक्रेसी एक नया फॉर्म ले पाएगी। तो अधिकतर क्या होता है, इस तरह का पॉपुलर स्ट्रगल जो डेमोक्रेसी को एक इवोल्यू, इवोल्यू, एक इवोल्यूशन की ओर ले जाता है, तो वो कैसे आएगा? वो पॉपुलर स्ट्रगल आएगा यूजुअली अरोज ड्यूरिंग ट्रांजिशन। तो जब ट्रांजिशन होता है, ट्रांजिशन कैसे होता है, अभी आप जो आपका लास्ट चैप्टर है चैप्टर 8, उसमें और भी पढ़ेंगे चीजों को। तो ट्रांजिशन एक एक करके होता है। जैसे आपके कंट्री में कभी डेमोक्रेसी स्टैब्लिश की जा रही है तो स्टैब्लिश करने में कहीं ना कहीं पॉपुलर स्ट्रगल का बहुत इंपॉर्टेंट रोल होगा। आया समझ में? आपकी डेमोक्रेसी अगर इवॉल्व हो रही है वहां पे तो पॉपुलर स्ट्रगल के कारण इवॉल्व हो रही है। आपकी डेमोक्रेसी में अगर मान लो किसी प्रिंसिपल को लाया जा रहा है, किसी प्रिंसिपल को लाया जा रहा है, मतलब जैसे कि एग्जाम्पल देता हूं, बहुत अच्छा एग्जाम्पल है, आप रिलेट कर पाओगे कि वुमेन को वोटिंग राइट नहीं था बहुत लंबे समय तक, लेकिन कंट्री अपने आप को डेमोक्रेटिक कंट्रीज बोल रही थी। जैसे यूएस का ही देख लो, यूएस क्या बोलती थी कि फ्रेंच रेवोल्यूशन के टाइम से वो अपने आप को डेमोक्रेटिक कंट्री बोल रही है, लेकिन वहां पर क्या है, वहां पे किसी भी प्रकार का कोई आ, कह सकते हैं कि वुमेन को राइट नहीं था, वोटिंग राइट नहीं था। तो उसके चलते हम क्या देखते हैं कि अभी यहाँ पे डेमोक्रेटिक कंट्री तो बन गई है, लेकिन उसका पूरी तरह से इवोल्यूशन नहीं हुआ है। ठीक है, अब क्या करना है, अब आपको वुमेन को वोटिंग राइट देना है, तो वहां पे आवाज किसको उठाना पड़ेगी? वुमेन को। किसको पॉपुलर स्ट्रगल करना पड़ेगा? वुमेन को। तो इस सेंस में हम क्या देखते हैं कि जब तक पॉपुलर स्ट्रगल नहीं होगा डेमोक्रेसी इवॉल्व नहीं होगी। एक्सेप्शंस होते हैं कभी कभी कंसाइंस पे, कभी कभी बिना किसी झगड़े के हम कुछ अच्छी चीजें ले आते हैं, अच्छे लॉज ले आते हैं, डेमोक्रेसी इवॉल्व हो जाती है। लेकिन अधिकतर अगर कंफ्लिक्ट होता है किनके बीच में, जिनके पास पावर है और जो पावर की चाह रख रहे हैं, तो कहां पे मदद मिलेगी, उस, उस, उस कंडीशन में मदद मिलेगी पॉपुलर स्ट्रगल से। क्लियर है? ठीक है, I hope आपको पहला पॉइंट समझ में आया। और दो पॉइंट्स हैं, देखो दूसरा क्या है कि किस तरह से डेमोक्रेसी और पॉपुलर स्ट्रगल्स में रिलेशन है। तो democratic conflict is resolve through mass mobilisation. अब ये क्या चीज है, डेमोक्रेटिक कंफ्लिक्ट समझ में आया आपको? एक शब्द तो आ गया होगा, I hope इतनी सारी Civics पढ़ी है हमने, आपको डेमोक्रेटिक कंफ्लिक्ट का मतलब समझ में आ गया। मतलब एक डेमोक्रेटिक सोसाइटी में किसी दो ग्रुप्स के बीच में या फिर जिसके पास पावर है जिसके पास पावर नहीं है उनके बीच में कंफ्लिक्ट होते हैं। तो ये कंफ्लिक्ट जो होते हैं, परेशानियां जो होती हैं, democratic conflict is resolve through mass mobilisation. Mass mobilisation अभी बताया था मैंने, मतलब जब बहुत सारे लोग, ठीक है, जनता जनता जनार्दन जो रहती है, तो जनता क्या करती है, किसी एक ऑब्जेक्टिव की तरफ, किसी एक मोटिव की तरफ मूव करने लगती है, वो मास मोबिलाइजेशन होता है। ठीक है, तो यहाँ पे क्या होता है कि डेमोक्रेटिक कंफ्लिक्ट्स जो होते हैं they are resolve through mass mobilisation. जैसे कि एग्जांपल बताता हूं आपको, अधिकतर क्या होता है कि कोई कॉन्फ्लिक्ट है, कॉन्फ्लिक्ट किसके बीच में, दो स्टेट्स के बीच में मान लो, ठीक है, से महाराष्ट्र हो गया एक और कर्नाटक हो गया, दोनों स्टेट्स के बीच में बॉर्डर को लेकर अगर कोई डिस्प्यूट होता है तो क्या होता है, conflicts may be resolve through institutions like the parliament और दी जुडिशियरी। तो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन ने वो हमें क्या दिया है, एक प्रोविजन दिया है कि हाँ कंफ्लिक्ट्स हैं अगर आपके बीच में तो हम हमने इंस्टीट्यूशंस बना दिए। सुप्रीम कोर्ट है वो डिस्प्यूट्स को रिजॉल्व कर देगा, पार्लियामेंट है वो डिस्प्यूट्स को रिजॉल्व कर देगा, तो सॉल्यूशन आपको मिल जाएगा। लेकिन मान लो अगर कंफ्लिक्ट इन्हीं के बीच में आ गया, जैसे क्या हो गया, सुप्रीम कोर्ट ने पूरी पावर अपने पास ले ली है, जनता परेशान है, तो अब क्या हो गया, पीपल के मतलब जो सिटीजन्स है उनके बीच में और सुप्रीम कोर्ट मतलब इंस्टीट्यूशन के बीच में, अगर मान लीजिए इंस्टीट्यूशंस के ही बीच में कंफ्लिक्ट क्रिएट होने लगे, पार्लियामेंट और जुडिशियरी के बीच में कंफ्लिक्ट क्रिएट हो गए, तो ऐसी सिचुएशन में अब कौन कमांड संभालेगा, ठीक है। तो but in case of deep conflicts, अगर कंफ्लिक्ट्स बहुत भयंकर है, बहुत गहरे हैं और उसी के साथ साथ में क्या है कि इंस्टीट्यूशंस के बीच में कंफ्लिक्ट आ जाते हैं, then the resolution has to be came from the people, ठीक है। तो फाइनल अल्टीमेटम अब कौन संभालता है, लोग संभालते हैं, जनता संभालती है। आया समझ में? तो इस इस पूरे आर्ग्यूमेंट के थ्रू हम क्या सीख सकते हैं, क्या समझ सकते हैं कि डेमोक्रेसी और पॉपुलर स्ट्रगल के बीच में ऐसा रिलेशन होता है। पहली चीज तो डेमोक्रेसी इवॉल्व ही पॉपुलर स्ट्रगल से होती है, धीरे धीरे नए नए प्रिंसिपल्स आते हैं तो उसमें पॉपुलर स्ट्रगल का बहुत इंपॉर्टेंट रोल होता है। फिर दूसरी चीज हमने क्या देखी कि मान लो अगर ये इवोल्यूशन में कहीं कंफ्लिक्ट आते हैं, डेमोक्रेसी आपकी इवॉल्व हो रही है फिर भी कहीं कंफ्लिक्ट आ गए अगर, तो उन कंफ्लिक्ट को रिजॉल्व करने में कौन इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगा? तो देखो वैसे तो पॉलिटिकल इंस्टीट्यूशंस बनाए हैं, लेकिन पॉलिटिकल इंस्टीट्यूशंस के बीच में भी अगर कंफ्लिक्ट आ गए तो यहाँ पे रिजॉल्व करने में इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है जनता, ठीक है। Then the resolution has to be came from people, ये हो गया। अब उसके बाद में क्या देखते हैं, थर्ड पॉइंट देखते हैं। तो conflicts and mobilisations are based on new political organisation, ये नया पॉइंट है। कैसे कि अब अगर ये कंफ्लिक्ट है, हमने यहां तक देख लिया कि इवॉल्व हो रही डेमोक्रेसी, तो जनता का इंपॉर्टेंट रोल होता है, पॉपुलर स्ट्रगल्स का इंपॉर्टेंट रोल होता है, कंफ्लिक्ट्स आ रहे हैं तो पॉपुलर स्ट्रगल्स का इंपॉर्टेंट रोल होता है। अब दूसरी चीज क्या है कि कंफ्लिक्ट रेजोल्यूशन जो होता है, इसके बाद में कह सकते हैं कि जो लोग मोबिलाइज हो रहे हैं, हम मास मोबिलाइजेशन की बात कर रहे हैं तो लोग मोबिलाइज हो रहे हैं, तो यहां पे भी क्या होता है, एक डेमोक्रेटिक सोसाइटी में नए नए इंस्टीट्यूशंस, न्यू पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशंस एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है। एक एग्जांपल देता हूं, आप उससे बहुत जल्दी समझोगे। देखो क्या है, लुइस सिक्सटीन वाली कहानी सुनी थी क्लास नाइन्थ में, मुझे ऐसा लगता है नाइन्थ की सबसे अच्छी मेमोरीज अगर कुछ हैं Social Science की तो वो फ्रेंच रेवोल्यूशन वाला चैप्टर होता है, ठीक है। हमने वहां पर क्या देखा था कि वहां पे जब एक पॉपुलर स्ट्रगल देखा था कि बेस्टाइल फोर्ट पे लोगों ने हमला किया था। आ, मैं ये प्रिज्यूम करके चल रहा हूं कि आपको फ्रेंच रेवोल्यूशन थोड़ा सा तो ध्यान है, ठीक है। तो जब लोगों ने हमला किया था बेस्टाइल फोर्ट पर, तो लोग क्या थे, छुटपुट थे सब, एक स्पॉन्टेनियस मूवमेंट देखने को मिली थी। स्पॉन्टेनियस मतलब क्या है, अपने घरों से निकले, बेस्टाइल फोर्ट पे हमला करा, सब तोड़ फाड़ दिया और वापस घरों में आ गए, ठीक है। इस तरह से क्या है, स्पॉन्टेनियस मूवमेंट हुआ। तो स्पॉन्टेनियस मूवमेंट होते हैं, बिल्कुल होते हैं पॉपुलर स्ट्रगल में। जैसे आज भी अगर मान लो कोई दंगे हो जाते हैं या फिर कह सकते हैं कि किसी गवर्नमेंट के सामने कोई प्रोटेस्ट करने एकदम से लोग पहुंच गए, तो वो स्पॉन्टेनियस मूवमेंट होता है। लेकिन ये जो मोबिलाइजेशन होता है, ठीक है, ये जो कंफ्लिक्ट्स के ऊपर मोबिलाइजेशन होता है, these are based on new political organisation. आज के समय में क्या होता है, ये पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशंस के द्वारा चैनलाइज किया जाता है। कैसे?
तो स्पॉन्टेनियस पब्लिक पार्टिसिपेशन आया समझ में, मतलब जो स्पॉन्टेनियस रूप से अचानक से पब्लिक पार्टिसिपेट करने लगती किसी भी मूवमेंट में, जैसे अन्ना हजारे के टाइम पे लोगों ने पार्टिसिपेट किया था लोकपाल बिल के लिए, ठीक है। तो ये स्पॉन्टेनियस पब्लिक पार्टिसिपेशन जो होता है, it participation by organised channel, ठीक है, इस organised by organised channels such as political parties, pressure groups and pressure movements, ठीक है। तो इसमें क्या होता है कि बहुत सारी पॉलिटिकल पार्टीज, प्रेशर ग्रुप्स और आ, क्या कह सकते हैं कि प्रेशर, Pressure Groups और मूवमेंट्स जो होते हैं, ठीक है, Movement Groups, तो ये लोग क्या करते हैं, ये सारे लोगों को इकट्ठा करते हैं, ये इकट्ठा करते हैं और फिर एक मोबिलाइजेशन देखने को मिलता है। तो थर्ड पॉइंट क्या बता रहा है कि जो मोबिलाइजेशन होता है जनता का, वो यूँ ही नहीं कोई भी अपने घर से उठ के चल देता है, उन्हें लीड करता है। यहीं पे मैंने आपको बताया था ना एक पॉइंट, ये वाला political organisation play a very important role, तो यहाँ पे लीड किया जाता है। लीड कौन करवाता है? लीड करवाने के लिए बहुत सारी नई नई पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशन हैं, जैसे पॉलिटिकल पार्टीज, प्रेशर ग्रुप्स और ये सारे। आया समझ में? तो हमने क्या देखा, तीन पॉइंटर्स में देखा कि रिलेशन क्या है डेमोक्रेसी और पॉपुलर स्ट्रगल्स के बीच में। I hope आपको ये कंसेप्ट बहुत अच्छी तरह से क्लियर हो गया है। डायरेक्ट क्वेश्चन बनेगा वो स्टार्टिंग में मैंने आपको बता दिया है, तो आप अटेम्प्ट कर पाएँगे, ठीक है। अब हम नेक्स्ट वीडियो में क्या पढ़ेंगे, Mobilisation and Organisation, एक नया टॉपिक है, उसे समझेंगे कि क्या कहना चाहता है वो टॉपिक। इस चैप्टर के नोट्स आप हमारी ऑफिशियल वेबसाइट magnetbrains.com पर जाकर बहुत आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं। Magnetbrains.com पर क्लास फोर्थ से क्लास ट्वेल्थ तक सभी सब्जेक्ट्स, सभी चैप्टर्स और सभी चैप्टर्स के सब टॉपिक्स एक अरेंज फॉर्मेट में अवेलेबल हैं, जिन्हें आप बहुत आसानी से पढ़ सकते हैं, समझ सकते हैं और डाउनलोड कर सकते हैं। Feel free to visit our official website magnetbrains.com। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। Thank you, thank you very much. Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं? इस वीडियो में हम पढ़ेंगे Mobilisation and Organisations. अब देखिए, पिछले वीडियो में हमने क्या देखा था, हमने रिलेशन समझा था डेमोक्रेसी का और पॉपुलर स्ट्रगल का, कि किस तरह से जितना भी पॉपुलर स्ट्रगल्स होते हैं, जितने भी पॉपुलर मूवमेंट्स होते हैं, वो कहीं ना कहीं डेमोक्रेसी के इवोल्यूशन में, डेमोक्रेसी में कंफ्लिक्ट्स को रिजॉल्व करने में एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। वो तीनों पॉइंट्स जिन लोगों ने नहीं समझे, नहीं देखे, पहले वो वीडियो देखिएगा। क्यों? क्योंकि उस पर डायरेक्ट क्वेश्चन बनने की पॉसिबिलिटी है। अभी देखिए क्या है, अभी आपको इस चीज का ध्यान रखना है कि ये चैप्टर बोर्ड्स में तो नहीं आ रहा है, लेकिन आपके पीरियोडिक टेस्ट में आएगा, तो उस पर्सपेक्टिव से भी हमें एक बेहतर तैयारी करके चलना है, ठीक है। तो यहाँ पे अब जो टॉपिक है हमारा Mobilisation and Organisations, तो ये क्या बताना चाह रहा है, टॉपिक सुनते से आपको क्या समझ में आया? देखो, मोबिलाइजेशन मैंने आपको पिछले वीडियो में भी बताया था कि जब बहुत सारे लोग किसी एक ऑब्जेक्टिव की तरफ क्या करते हैं, मूव करने लगते हैं, तो वो मोबिलाइजेशन हो गया। अब वो अपने आप यूँ ही ऐसा थोड़ी ना कि बिस्तर में से उठेंगे, सब बोल देंगे चलो आज तो यहाँ चलना है, कुछ तो एक ऑर्गेनाइजेशन होना चाहिए जो उन्हें लेकर जाए, ठीक है। There should be a leader. तो वो लीडर का काम कौन करती है, अलग अलग ऑर्गेनाइजेशंस करती है। अब इसे हम क्या करेंगे, इसे हम जो हमने दो एग्जांपल्स पढ़े, नेपाल में जो स्ट्रगल हुआ था उसका और बोलीविया में जो स्ट्रगल हुआ था उसका, इन दोनों एग्जांपल से रिलेट करते हैं ताकि बेहतर समझ पाए, ठीक है। देखो, example of the organisations that made struggle successful in Nepal and Bolivia. तो नेपाल और बोलीविया में कौन सी ऑर्गेनाइजेशंस थी जिन्होंने वहाँ के स्ट्रगल मूवमेंट को वहां पे जो मूवमेंट्स हो रहे थे, वहां पर जो प्रोटेस्ट हो रहे थे, उन्हें सक्सेसफुल बनाया। तो अगर आप नेपाल की बात करें तो एसपीए था। एसपीए क्या है? ये पावर रेंजर्स वाले एसपीए नहीं है, ठीक है, एसपीडी था शायद वो। तो एसपीए में यहाँ पे सेवन पार्टी अलायंस जो हमने पढ़ा था, वो सेवन पार्टी अलायंस क्या, सात, सातों पार्टी जितनी भी पॉलिटिकल पार्टीज थी, इसमें से कुछ पॉलिटिकल पार्टीज ऐसी थी जो पार्लियामेंट में भी थी उस समय, लेकिन वो भी क्या आती है, वो पा-, जब पार्लियामेंट को डिसॉल्व कर देते हैं राजा, राजा का नाम क्या था, ज्ञानेंद्र, ठीक है। तो वो क्या करती है, वो एक, एक तरह से एक ऑर्गेनाइजेशन का रोल प्ले करती है सेवन पार्टी अलायंस, जो प्रोटेस्ट को क्या करेगी, आगे तक लेके जाएगी, जो मोबिलाइजेशन को क्या करेगी, सक्सेसफुल बनाएगी। तो उस सेंस में आप ध्यान आया, रिलेट कर पाए हो कैसे मोबिलाइजेशन जो है वो ऑर्गेनाइजेशन ड्रिवन होता है, ठीक है। सेवन पार्टी अलायंस हो गया। फिर उसके बाद में जैसे नेपाली कम्युनिस्ट पार्टी थी, जो हमने माओइस्ट इंसर्जेंट के बारे में पढ़ा था, कहानी ध्यान है ना आपको, हमने जो फर्स्ट वीडियो में पढ़ी थी, तो वहां पे हमने क्या देखा है कि seven party alliance, Nepalese Nepalese communist party जो थी माओइस्ट इंसर्जेंट्स वाली, ये सारे लोग साथ में आ जाते हैं, सभी लोग साथ में आ जाते हैं और साथ में आके वो जो प्रोटेस्ट था उन्हें, उनका, उसे उन्हें ना लीड किया है, ठीक है। तो इस सेंस में हम क्या देखते हैं, इस सेंस में हम देखते हैं कि अच्छा एक चीज और बता दूं मैं आपको, जो माओइस्ट पार्टी थी ये, तो ये आर्म्ड स्ट्रगल्स लॉन्च किया करती थी नेपाली गवर्नमेंट के अगेंस्ट में, ठीक है। जब, अ, डिक्टेट, जब डेमोक्रेसी थी, कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की थी, किंग, अ, अ, कौन से किंग थे वो, वो बीरेंद्र थे। तो किंग बीरेंद्र के अंडर में जब कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की चल रही थी, उस समय पे जो गवर्नमेंट थी, तो उस गवर्नमेंट के अगेंस्ट में क्या होता था कि जो नेपाली कम्युनिस्ट पार्टी थी, माओइस्ट इंसर्जेंट्स जो थे, तो वो पार्टी से लड़ा करते थे, मतलब पॉलिटिकल पार्टी से लड़ा करते थे, ठीक है। तो अगर एक तरह से हम देखें या कहें कि जो सेवन पार्टी अलायंस है वो क्या है, वो मेन स्ट्रीम की पॉलिटिकल पार्टीज थी, और ये पॉलिटिकल पार्टी नहीं थी, एक तरह से आर्म्ड स्ट्रगल लॉन्च करते थे, एक ग्रुप था, ठीक है, माओइस्ट ग्रुप। तो इन दोनों के बीच में आपस में कंट्रोवर्सीज थी, लेकिन जब इन्होंने देखा कि नहीं यार हमारा जो ऑब्जेक्टिव होना चाहिए तो ग्रेटर ऑब्जेक्टिव होना चाहिए कि अभी डेमोक्रेसी को रिस्टोर किया जाए, तो उसके चलते साथ में भी आ गए वापस, ठीक है। तो ये अलग-अलग ग्रुप्स थे जो मैं आपको बताना चाह रहा हूं, जैसे अलग-अलग ऑर्गेनाइजेशंस थी, एसपी हो गया, नेपाली कम्युनिस्ट पार्टी हो गई, तो फिर उसके बाद में नेपाल में जितनी भी लेबर यूनियंस थी, ठीक है, लेबर यूनियंस, उनसे जुड़ी उनकी फेडरेशंस, टीचर्स, ठीक है, टीचर्स के बाद में लॉयर्स, ह्यूमन राइट ग्रुप्स, तो ये सभी लोग क्या है, अलग-अलग ऑर्गेनाइजेशन है। ध्यान रखना, अलग-अलग ऑर्गेनाइजेशन सारी साथ में आई। क्यों साथ में आई? दाल बाटी की पार्टी नहीं करना इन्हें, ठीक है, साथ में सारी ऑर्गेनाइजेशंस इसलिए आई है ताकि वो क्या कर सके, जो एक ग्रेटर कॉज है उनका, ठीक है, जहां पे वो लोगों को मोबिलाइज कर सके, आम जनता भी जुड़ी इनके साथ में, और उन्होंने अपने ऑब्जेक्टिव को फुलफिल किया। तो इस पूरी कहानी सुनने के बाद में आपको क्या समझ में आया कि यहाँ पे लोगों का पार्टिसिपेशन बहुत इंपॉर्टेंट था। इस पॉइंट को पकड़ के रखो अभी, ठीक, आगे फिर हम रिलेट करेंगे। फिर बोलीविया का अगर केस देखें तो बोलीविया में डायरेक्टली किसी पॉलिटिकल पार्टी ने क्या पार्टिसिपेट नहीं किया, लेकिन वहां पे क्या है, फेडेकॉर करके एक ऑर्गेनाइजेशन बनी, जिसमें कौन थे, जिसमें लोकल प्रोफेशनल्स थे, जैसे इंजीनियर्स हो गए, इन्वायरमेंटलिस्ट हो गए, फेडरेशन ऑफ फार्मर्स, ठीक है, फार्मर्स को क्योंकि इरिगेशन के लिए पानी चाहिए रहेगा ना, और जब प्राइवेटाइजेशन हो जाएगा वाटर का, ठीक है, प्राइवेटाइजेशन होने से क्या दिक्कत जा रही थी, फार्मर्स को बहुत ज्यादा डिफिकल्टीज फेस करना पड़ रही थी, खेती बहुत महंगी हो गई थी उनके लिए।
फैक्ट्री वर्कर्स थे, ठीक है, फैक्ट्री वर्कर्स की जो यूनियंस थी वो सारी ऑर्गेनाइजेशंस, स्टूडेंट्स, और उसी के बाद में इन सारी ऑर्गेनाइजेशंस को सोशलिस्ट पार्टी जो थी वहां की बोलीविया की, उसने सपोर्ट किया और 2006 में इसी के चलते सोशलिस्ट पार्टी जीतती भी है बोलीविया में, ठीक है। तो आपने यहाँ पे क्या देखा कि बोलीविया में भी किसी एक स्पेसिफिक, ऐसा नहीं है कि सारे लोग अपने आप चल पड़े हैं Mobilisation के लिए, प्रोटेस्ट के लिए। उन्हें क्या किया, ये अलग अलग ऑर्गेनाइजेशंस ने इकट्ठा किया है ना। इन अलग अलग ऑर्गेनाइजेशंस के इकट्ठे करने के बाद में ही तो जो हम प्रोटेस्ट की बात कर रहे हैं वो सक्सेसफुल हो पाया है। तो इस सेंस में क्या है, इस सेंस में जो मैंने आपको नेपाल वाले यहाँ जो ग्रुप्स बताए थे, ऑर्गेनाइजेशंस बताए थे, ये बोलीविया वाले ऑर्गेनाइजेशंस बताए, इन दोनों ऑर्गेनाइजेशन का अगर क्रक्स निकालोगे आप तो क्या क्रक्स निकल के आएगा आपके सामने कि एक किसी भी बड़े मूवमेंट को अगर लॉन्च करना है, किसी भी एक बड़े प्रोटेस्ट को अगर लॉन्च करना है, तो उसमें ऑर्गेनाइजेशंस एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है। तो इन शॉर्ट अगर हम समराइज करें इस पूरे एग्जांपल के थ्रू हम क्या सीखें, तो ये सीखें कि अगर Mobilisation चाहिए आपको, if you are required to have a greater mobilisation then organisation can play a very important role, ठीक है। तब ऑर्गेनाइजेशन बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगी, without them nothing can happen, ठीक है। कोई भी बड़ा रिजल्ट नहीं आ पाएगा आपके सामने अगर ऑर्गेनाइजेशंस नहीं है आपके पास में। तो ऑर्गेनाइजेशन और mobilisation both goes hand in hand, ठीक है, दोनों चीजें साथ में जाती है। अब इन सारी चीजों के बाद में हम क्या कंक्लूड कर सकते हैं, देखो यहाँ पे सबसे पहले क्वेश्चन ये बनेगा, what were the different organisations which played an important role in the popular struggle of Nepal and Bolivia. तो इतनी सारी पूरी लिख दी है मैंने आपके लिए, आप इन्हें डाउनलोड तो कर ही लेंगे नोट्स में, यहां से भी लिख सकते हैं। तो आपको ध्यान रखना कौन कौन सी ऑर्गेनाइजेशंस थी। अब अगर इसको समराइज करें, इससे आप सीखे क्या, तो हम यहां देखते हैं, we can see that several organisations work together for a big struggle in two ways. तो दो तरीके से क्या करती है, बहुत सारी ऑर्गेनाइजेशंस एक साथ काम करती है ताकि वो किसी बड़े स्ट्रगल को लॉन्च कर सके, सक्सेसफुल बना सके। तो किस तरह से काम करती है ऑर्गेनाइजेशंस वो मैं आपको समझाता हूं। पहला तरीका क्या है, direct participation in competitive politics, ठीक है। कॉम्पिटिटिव पॉलिटिक्स में डायरेक्टली पार्टिसिपेट करती है ऑर्गेनाइजेशंस, कैसे, ये सवाल है, चलो देखते हैं। तो देखो डायरेक्ट पार्टिसिपेशन ऐसा होता है कि ऑर्गेनाइजेशंस क्या करती है, पॉलिटिकल पार्टीज बनाती है, पॉलिटिकल पार्टीज बनाती है, they are contesting elections, elections contest करने के बाद में they form government, और गवर्नमेंट बनने के बाद में पावर उनके पास आ जाती है। तो इस तरह से उन्होंने अपने ऑब्जेक्टिव को क्या कर दिया, एस्टैब्लिश कर दिया। इसका क्लासिकल एग्जांपल देते हैं आपको एक। देखो क्या होता है, आपने देखा था कि आम आदमी पार्टी कैसे बनी है, आम आदमी पार्टी भी तो ऐसे ही बनी है, पीपल्स प्रोटेस्ट था, लोगों के द्वारा जनसैलाब उठा और उन्होंने विद्रोह किया किसी चीज के अगेंस्ट में। अब जब उन्होंने अपोज किया तो अपोज करने के बाद में क्या करा उन्होंने, उन्होंने डायरेक्टली पार्टिसिपेट किया कॉम्पिटिटिव पॉलिटिक्स में, ठीक है। कैसे डायरेक्टली, मतलब उनकी एक ऑर्गेनाइजेशन थी, वो भी जितने भी लोग थे सभी लोग साथ में आए, उन्होंने पार्टी बनाई, इलेक्शन कंटेस्ट किया, इलेक्शन कंटेस्ट करने के बाद में दिल्ली में गवर्नमेंट बनाई।
आया समझ में? तो ये एक तरीका होता है कि जिस तरह से क्या है कि जो पॉपुलर प्रोटेस्ट होता है वो अपनी डिमांड को रख सकता है, वो डेमोक्रेसी में चेंज ला सकता है, अपने व्यू पॉइंट को प्रेजेंट कर सकता है। हम दो तरीके पढ़ने वाले हैं, ठीक है। We are going to see that several organizations work together for a big struggle in two ways. तो पहला तरीका हमने ये दिखाया कि डायरेक्ट पार्टिसिपेशन होता है, दूसरा इनडायरेक्ट पार्टिसिपेशन होता है। कैसे? Indirect ways to participate, indirectly कैसे पार्टिसिपेट करती हैं कोई भी ऑर्गेनाइजेशंस डिसीजन मेकिंग प्रोसेस में या फिर पॉपुलर स्ट्रगल में, तो वो मैं आपको समझाता हूं। Forming organisations to promote their view point. अब क्या होता है, बहुत सारी ऑर्गेनाइजेशंस क्या, uh, बहुत सारे ग्रुप्स जो रहते हैं तो अपने आप को ऑर्गेनाइज कर लेते हैं, बहुत सारे इंडिविजुअल्स जो रहते हैं वो अपने आप को ऑर्गेनाइज कर लेते हैं ताकि क्या हो कि उनका जो व्यू पॉइंट है वो उसे प्रेजेंट कर पाए। देखो इंडिविजुअली आप आपके छत पे खड़े हो जाओगे, चिल्लाते रहोगे, आपका व्यू पॉइंट उतना मायने नहीं रखेगा, गला बैठ जाएगा। लेकिन क्या हो रहा है, अगर आप यहाँ पे एक ऑर्गेनाइजेशन बनाते हो, आप अपना एक व्यू पॉइंट रखते हो, तो उस व्यू पॉइंट के साथ में आप काफी आगे तक जा सकते हो, काफी लोगों को अपने साथ जोड़ सकते हो, काफी लोगों को इन्फ्लुएंस कर सकते हो। तो वही चीज है यहाँ पे। तो अधिकतर क्या होता है, इंटरेस्ट ग्रुप्स बनते हैं या फिर इंटरेस्ट ग्रुप्स को हम Pressure Groups भी कहते हैं। तो एनजीओ क्या है, एनजीओ भी यही है कि एनजीओ है एक, एक, एक एनजीओ जो क्या बोलता है कि चाइल्ड मैरिज नहीं होना चाहिए, उनका व्यू पॉइंट है। अब इस व्यू पॉइंट को लेकर वो क्या करते हैं, ऑर्गेनाइजेशन बनाते हैं, एनजीओ बनाते हैं, एनजीओ बनाते हैं, लोगों को अपने साथ जोड़ते हैं। फिर वो एक तरह से क्या काम करता है, इंटरेस्ट ग्रुप की तरह काम करता है, प्रेशर ग्रुप की तरह काम करता है, जो गवर्नमेंट को प्रेशराइज करता है कि गवर्नमेंट चाइल्ड मैरिज को बैन करने के लिए कुछ लॉज बनाए, ठीक है, प्रोटेक्शन दे ऐसे बच्चों को जिनकी जल्दी कम उम्र में शादी हो जाती है। आया समझ में? आप अभी वीडियो देख रहे हैं, एक समय ऐसा था या फिर आज भी जो क्रूड रूरल एरियाज है वहां पे आपकी उम्र के बच्चों की शादी हो जाती है। कुछ तो खुश हो रहे होंगे उस साइड कैमरे में बैठ के कि शादी हो जाती है, अच्छी बात है, ठीक है, ये हो गया। अब सिटीजन्स, दूसरा और क्या तरीका है जिससे इनडायरेक्टली पार्टिसिपेट कर सकते हैं? दूसरा तरीका यह है, citizens decide to act together without forming organisations. कभी-कभी जनता क्या करती है, बिना किसी ऑर्गेनाइजेशन के डायरेक्ट एक्ट करती है। यह भी बहुत अच्छी चीज है, बताता हूं। देखो आपने ऑब्जर्व किया होगा, मैंने आपको हमेशा बोला है और अभी भी बोल रहा हूं कि Civics जो आप पढ़ रहे हैं, Social Science का हर subject, geography, history, economics, civics, आपको बुक में ढूंढोगे, बुक में रटोगे तो डिफिकल्टी होगी, ठीक है। इसे आप ऑब्जर्व करो अपनी सोसाइटी में। ये आम आदमी पार्टी हमने पहले ही देखा था ना, तो वो यही तो पॉइंट हमने पढ़ा है, ऑब्जर्व कर सकते थे। यहां पे आप एक एग्जांपल देने वाला हूं, citizen decide to act together without forming organisation. अब जब प्रोटेस्ट करना होता है तो लोग बिना किसी ऑर्गेनाइजेशन के भी पॉपुलर प्रोटेस्ट देखने को मिल सकता है। जैसे क्या है, मान लो किसी एग्जामिनेशन में कुछ गड़बड़ हुई है, ठीक है, कुछ घोटाला हुआ है किसी एग्जामिनेशन में, तो क्या करते हैं, बहुत सारे स्टूडेंट्स रोड पे उतर आते हैं। जो बेचारे एग्जाम देने जा रहे थे, एग्जाम दे के आए थे, वो सब लोग रोड पे आ गए और उन्होंने क्या किया, उन्होंने प्रोटेस्ट करना स्टार्ट कर दिया। तो ये बिना किसी ऑर्गेनाइजेशन के भी लोग प्रोटेस्ट कर देते हैं। आपने देखा होगा लाठी चार्ज हो जाती है, न्यूज में आता है, वीडियोस देखे होंगे, पिटाई हो रही है, लोग पत्थर फेंक रहे हैं। तो ये क्या है, ये भी एक तरह का पॉपुलर प्रोटेस्ट ही तो है, जो क्या है, जो लोग बिना किसी ऑर्गेनाइजेशन के बनाए अपने गुस्से को चैनलाइज कर देते हैं पीपल प्रोटेस्ट के नाम से।
आया समझ में? ये सारा सब कुछ पढ़ा हमने। क्रक्स क्या निकले हैं कि जितना भी मोबिलाइजेशन होता है वहां पे ऑर्गेनाइजेशन एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है, और ये जितनी भी ऑर्गेनाइजेशंस होती है तो किसी भी बड़े स्ट्रगल को अगर लॉन्च करती है तो दो तरह से करती है, direct participation, indirect participation. Direct participation में क्या होता है, पार्टीज बनाती है, इलेक्शन कंटेस्ट करती है और गवर्नमेंट बनाती है। इनडायरेक्ट पार्टिसिपेशन में क्या होता है, वो अपने व्यू पॉइंट को प्रमोट करने के लिए बहुत सारी ऑर्गेनाइजेशंस बनाते हैं, एनजीओज बनाते हैं, प्रेशर ग्रुप्स बनाते हैं और इंटरेस्ट ग्रुप्स बनाते हैं। और दूसरा, citizen decide to act together without forming any organisation, मतलब डायरेक्टली घुस जाते हैं बस मैदान में और प्रोटेस्ट करने लगते हैं। तो ये सारा सब कुछ पढ़ा हमने इस वीडियो में। अब नेक्स्ट वीडियो में हम और इसी चीज को खोलेंगे, मतलब जैसे प्रेशर ग्रुप की हमने बात करी तो प्रेशर ग्रुप्स क्या होते हैं, कैसे काम करते हैं, प्रेशर ग्रुप्स एंड मूवमेंट के बारे में हम नेक्स्ट वीडियो में पढ़ने वाले हैं कि प्रेशर ग्रुप्स के मूवमेंट्स कैसे होते हैं। क्लियर है? ये हो गया। इस चैप्टर के नोट्स आप हमारी ऑफिशियल वेबसाइट magnetbrains.com पर जाकर बहुत आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं। Magnet brains dot com पर क्लास फोर्थ से क्लास ट्वेल्थ तक सभी सब्जेक्ट्स, सभी चैप्टर्स और सभी चैप्टर्स के सब टॉपिक्स एक अरेंज फॉर्मेट में अवेलेबल हैं, जिन्हें आप बहुत आसानी से पढ़ सकते हैं, समझ सकते हैं और डाउनलोड कर सकते हैं। Feel free to visit our official website magnetbrains dot com. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, thank you very much. Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं, इस वीडियो में एक नया टॉपिक स्टार्ट करेंगे, प्रेशर ग्रुप्स एंड मूवमेंट्स। देखिए, पिछले वीडियो में हमने क्या पढ़ा था, पिछले वीडियो में हमने पढ़ा था Mobilisation and Organisation के बारे में, और मैंने आपको बताया था इन दोनों, मतलब इन दोनों टर्म्स का रिलेशन समझाया था कि किस तरह से जितना भी मोबिलाइजेशन होता है, जब भी लोगों को हम क्या है मास स्ट्रगल के लिए, पॉपुलर स्ट्रगल के लिए ले जाते हैं, तो उस समय में ऑर्गेनाइजेशंस कितना इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है। नेपाल और बोलीविया दोनों के एग्जाम्पल से हमने सारी चीजें समझी थी, तो वो टॉपिक हमने वहां पर कंप्लीट किया। अभी क्या है, अभी एक नया टॉपिक है। अब जैसे हमने देखा कि जितने भी मोबिलाइजेशंस हो रहे हैं, किसी ना किसी ऑर्गेनाइजेशन का एक इंपॉर्टेंट रोल होता है मोबिलाइजेशन में, तो यहां पर हम वही समझेंगे कि प्रेशर ग्रुप्स भी ऑर्गेनाइजेशंस है, ठीक है, और मूवमेंट्स को हम भी ऑर्गेनाइजेशन की तरह कंसीडर कर लेते हैं कि जितने भी मूवमेंट लॉन्च किए जाते हैं ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा किए जाते हैं। लेकिन यहाँ पे कुछ डिफरेंशिएशन है दोनों के बीच में। क्या डिफरेंशिएशन है वो मैं आपको बताऊंगा इस वीडियो में, और इसी के बाद में अब जो आने वाले वीडियोस होंगे, ठीक है, तो उसमें हम यही समझेंगे, प्रेशर ग्रुप्स को इन डिटेल समझेंगे, स्पेसिफिक प्रेशर ग्रुप्स होते हैं, इन जनरल प्रेशर ग्रुप्स होते हैं, तो उन्हें समझेंगे हम, ठीक है। मोमेंट्स जो है तो मोमेंट्स को समझेंगे कैसे पॉलिटिक्स को इन्फ्लुएंस करते हैं, क्या इनका इन्फ्लुएंस हेल्दी होता है। तो एक तरह से आप समझ सकते हो कि यहाँ पे हम प्रेशर ग्रुप और मोमेंट्स में एक डिफरेंशिएशन समझ लेंगे, फिर आगे स्पेसिफिक वीडियोस में प्रेशर ग्रुप्स को इन डिटेल समझेंगे, मोमेंट्स को इन डिटेल समझेंगे, ठीक है। ये कहानी होने वाली है अब हमारी आगे तक। तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहली चीज, प्रेशर ग्रुप्स होते क्या हैं ये बताइए। अब आप लोग कहेंगे प्रेशर ग्रुप से इंटरेस्ट ग्रुप्स होते हैं। जी हाँ, ठीक है, आप सिनोनिम की तरह यूज कर सकते हो प्रेशर ग्रुप्स या इंटरेस्ट ग्रुप्स। अब लेकिन सवाल यह है कि ये बनते क्यों हैं, कैसे बनते हैं, क्या काम करते हैं। तो सबसे पहली चीज क्या है, ये शब्द को हमेशा ध्यान रखना है, organisation. Pressure groups are organisation That attempt to influence government policies. मतलब ऐसी ऑर्गेनाइजेशंस जो क्या करती है, कहीं ना कहीं गवर्नमेंट की पॉलिसी को इन्फ्लुएंस करती है। अब आप सोच रहे होंगे गवर्नमेंट की पॉलिसी को कोई कैसे इन्फ्लुएंस करता है। एक एग्जांपल देता हूं मैं आपको। एग्जांपल जैसे क्या देता हूं कि इंडस्ट्रियलिस्ट हैं जितने भी, जितनी भी इंडस्ट्रीज हैं, वो सारे लोगों ने मिलकर एक ग्रुप बना के रखा है। मान लो कोई इंडस्ट्रियल एसोसिएशन बना के रखा है, तो ये इंडस्ट्रियल एसोसिएशन क्या करता है, ये गवर्नमेंट को हमेशा ये याद दिलाता रहता है कि हम we are the highest tax payer in the country. वो बोलेंगे कि हम सबसे ज्यादा टैक्स पे करते हैं, तो आपको हमारी बात मानना होगी। प्रेशर क्रिएट कर रहे हैं गवर्नमेंट के ऊपर और गवर्नमेंट को वो बातें मानना पड़ती है। आया समझ में? तो उस सेंस में यहाँ पे भी वही हो रहा है क्या कि प्रेशर ग्रुप ऑर्गेनाइजेशंस होती है that attempt, जो ट्राई करती है that attempt to influence government policies, government की पॉलिसीज को इन्फ्लुएंस करने में बढ़ चढ़ के जो एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है वो होते हैं प्रेशर ग्रुप्स। ठीक है, अब और देखें प्रेशर ग्रुप्स को। देखो यहाँ पे तीन मार्क्स में अगर डायरेक्ट क्वेश्चन आता है what do you mean by pressure groups या फिर what do you understand by interest groups, सीधे लिख सकते हो प्रेशर ग्रुप्स और interest groups are the organisation that attempt to influence government policies. ठीक है, they do not aim to directly control और शेयर पॉलिटिकल पावर। ये पॉइंट समझाता हूं मैं। क्या होता है कि प्रेशर ग्रुप्स गवर्नमेंट की पॉलिसी को इन्फ्लुएंस जरूर करती है, लेकिन उनकी कोई ऐसी इच्छा नहीं होती कि वो डायरेक्टली क्या करें, डायरेक्टली पॉलिटिकल पावर को अपने कंट्रोल में रखें। जैसे मैं एक एग्जांपल देता हूं, पॉलिटिकल पार्टीज जो होती है वो क्या करती है, पॉलिटिकल पार्टीज मैंने आपको पिछले वीडियो में भी बताया था कि डायरेक्टली किस तरह से ऑर्गेनाइजेशंस इन्फ्लुएंस करती है और इनडायरेक्टली किस तरह से इन्फ्लुएंस करती है, लास्ट वीडियो में पढ़ा था हमने। तो अगर बात की जाए यहाँ पे कि प्रेशर ग्रुप्स जो रहते हैं, इंटरेस्ट ग्रुप्स जो रहते हैं, तो ये क्या करते हैं, ये डायरेक्टली पावर को अपने कंट्रोल में लाने में ज्यादा इंटरेस्टेड नहीं रहते हैं। इनका क्या है, इनका ये है कि बस हमारा ऑब्जेक्टिव पूरा होना चाहिए, हमें चुनाव नहीं लड़ना है। ठीक है, पॉलिटिकल पार्टीज क्या करती है, वो एक इशू को पकड़ती है, उसको मुद्दा बनाती है, चुनाव लड़ती है, चुनाव लड़ने के बाद में जीतती है, जीतने के बाद में गवर्नमेंट बनाती है और लॉस बनाती है। तो वो डायरेक्टली क्या कर रही है, पॉलिटिकल पावर को अपने पास में ले रही है। लेकिन प्रेशर ग्रुप्स क्या करते हैं, डायरेक्टली कंट्रोल नहीं करते हैं, लेकिन फिर भी प्रेशर क्रिएट करते हैं। कैसे? प्रोटेस्ट के थ्रू, कैंपेन्स के थ्रू अपनी बात रखते हैं। तो they do not aim to directly control और share the political power, yes but they influence the government policies. आ गया समझ में दोनों पॉइंट का रिलेशन। अब आती है अगर बात की बनते कैसे हैं, कौन बनाता है प्रेशर ग्रुप्स को, तो ये मैं आपको समझाता हूं। जैसे formed when people with common occupation, ठीक है, अधिकतर प्रेशर ग्रुप कैसे बन जाते हैं, जब एक ऑक्यूपेशन के लोग जो रहते हैं वो एक साथ मिलते हैं। अब जैसे अगर आप रिसेंटली देखें तो अभी क्या कंट्री में क्या सिनेरियो है कि पूरी तरह से रूरल डिस्ट्रेस देखने को मिलता है कि फार्मर्स जो हैं वो बहुत ज्यादा परेशानी में है। अब ये जो रूरल डिस्ट्रेस है तो स-, आ, सारे किसान, उन सभी का ऑक्यूपेशन क्या हो गया, फार्मिंग, तो सारे किसान एक साथ मिलके क्या करते हैं, एक ग्रुप बना लेते हैं। अब वो सारे किसान जब एक साथ संगठित हो जाएंगे तो फिर गवर्नमेंट के ऊपर वो प्रेशर बना सकते हैं। सारे किसान मना बोलते कि नहीं हमें फसल बेचना ही नहीं है, एक साल दिक्कत जाएगी, ठीक है, लेकिन गवर्नमेंट को जब, अ, बफर स्टॉक में कुछ फसलें नहीं मिलेगी तो गवर्नमेंट को ध्यान देना पड़ेगा। अभी प्रॉब्लम क्या है कि सब फुटकर हैं, एकदम रिटेलर पे है, मतलब रिटेलिंग टाइप से काम हो रहा है, हर किसान अपने अपने उस पर सोचता है, तो वो एक प्रेशर संगठित रूप से क्या है, एक प्रेशर नहीं क्रिएट कर पाते, एक यूनाइटेड रूप से प्रेशर नहीं क्रिएट कर पाते हैं। तो यहाँ पे हमें उन्हीं चीजों का ध्यान देना होगा। क्या होता है कि प्रेशर ग्रुप्स कब बनते हैं? जब अधिकतर एक ऑक्यूपेशन वाले लोग एक साथ आ जाते हैं और गवर्नमेंट के ऊपर इन्फ्लुएंस करते हैं, गवर्नमेंट के ऊपर प्रेशर बनाते हैं। उसी के साथ साथ और कौन-कौन आता है, मतलब और किस तरह से बनते हैं प्रेशर ग्रुप्स, तो formed when people with common occupation, interest, aspirations और ओपिनियंस, ठीक है। मतलब जिन लोगों का एक ही इंटरेस्ट होता है, जिन लोगों की एक ही सोच होती है, एक ही एस्पिरेशन होता है, एक ही ओपिनियन होता है, वो लोग भी एक साथ मिलकर क्या कर सकते हैं, वो लोग भी एक साथ मिलकर प्रेशर ग्रुप बना सकते हैं। एक एग्जांपल देखते हैं इसका। जैसे आपका, हमारा, हम सभी लोगों का इंटरेस्ट ग्रुप, अ, मतलब एक ही हो गया। कैसे इंटरेस्ट एक हो गया? आप भी पढ़ाई कर रहे हैं, मैं भी पढ़ा रहा हूं, तो हम लोग मिलकर क्या करते हैं, प्रेशर ग्रुप बनाते हैं और गवर्नमेंट के ऊपर प्रेशर क्रिएट कर सकते हैं कि it is the responsibility of government to provide free and quality education to the citizens of the country. आया समझ में? सिटीजन्स को एजुकेशन देना ये ऐसा थोड़ी ना कि जिसके पास पैसा है वही अफोर्ड कर पाए, ये गवर्नमेंट की रिस्पॉन्सिबिलिटी है। तो हम लोग अगर एक साथ मिलते हैं सभी लोग और गवर्नमेंट के ऊपर प्रेशर बढ़ाते हैं तो गवर्नमेंट क्यों क्वालिटी एजुकेशन प्रोवाइड नहीं करेगी? लेकिन क्योंकि एक संगठित वो नहीं ग्रुप देखने को नहीं मिलता है, गवर्नमेंट एजुकेशन को अपना सेकेंडरी एक्टिविटी मान के पूरे हथियार में पैसे लगा देती है, तो ये किसकी गलती है? एक तरह से अवेयर सिटीजन नहीं है हम, वो गलती है हमारी। और दूसरी चीज क्या है कि इस तरह से कोई प्रेशर ग्रुप बना नहीं है। तो यहाँ पे जो मैं आपको समझाना चाह रहा हूं वो क्या है कि प्रेशर ग्रुप जो बनते हैं तो कॉमन इंटरेस्ट और एस्पिरेशन जहां लोगों के देखने को मिलते हैं, जहां पे एक ही मत वाले लोग मिल जाते हैं, तो वो ग्रुप बनाते हैं। ग्रुप बनाने के बाद में क्या करते हैं, प्रेशर क्रिएट करते हैं गवर्नमेंट के ऊपर and they try to influence the government policy. One thing which you are, uh, which you are required to remember here is that word organisation. Organisation शब्द को हमेशा ध्यान रखना। क्यों? क्योंकि देखो मैं बता रहा हूं यहाँ पे ये जो ऑर्गेनाइजेशन है बनाई जा रही है, ठीक है, यहाँ पे क्या है, किसी एक मुद्दे को देखते हैं, किसी एक मुद्दे को देख के एक ग्रुप बनाया जाता है, जैसे एनजीओ बन गया मान लो, तो एनजीओ क्या एक प्रेशर ग्रुप का काम करेगा। तो यहाँ पे आप फोर्ज कर रहे हो उस तरह की आइडियोलॉजी को, ठीक है, सारी चीजों को एक साथ इकट्ठा करके आप एक ग्रुप बना रहे हो, जो ग्रुप क्या करेगा, उस चीज पे आगे लगातार काम करता रहेगा। ऐसा नहीं कि एक बार ऑब्जेक्टिव अचीव कर लिया फिर ग्रुप गायब हो जाएगा, वो कंटिन्यूसली काम करता रहता है। तो ये वो हो गया, ठीक है। फिर, अ, यहाँ से हम स्टार्ट करते हैं। इंटरेस्ट, एस्पिरेशन और opinions came together in order to achieve a common objective. जो कॉमन ऑब्जेक्टिव रहते हैं उसे अचीव करने के लिए सारे, अ, लोग एक साथ मिलते हैं और वो प्रेशर ग्रुप बनाते हैं। तो आई होप आपको ये डेफिनेशन क्लियर हो गई, ठीक है। तो ये तो हमने क्या देखा, प्रेशर ग्रुप्स का एक इन जनरल डेफिनेशन देख लिया कि प्रेशर ग्रुप्स क्या होते हैं। अब नेक्स्ट वीडियो में हम क्या करेंगे, इसे डिटेल्ड वे में पढ़ेंगे। प्रेशर ग्रुप्स को specific pressure group, public opinion pressure group, अलग-अलग जो भी टाइप्स है वो सारे हम डिटेल्ड वे में नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे। लेकिन ये आधा पार्ट हुआ है, आधा पार्ट अभी बचा है। आधा पार्ट क्या है, हम ये भी तो देखें कि Movements क्या है। हेडिंग हमारी क्या है, प्रेशर ग्रुप्स एंड Movements। तो Movements को समझते हैं। Movements समझिएगा, देखिए Movements are not necessarily headed by an organisation. मैंने यहां पे आपको एक शब्द याद दिलवाया था ऑर्गेनाइजेशन, यहां पे ऑर्गेनाइजेशन मिसिंग है। मतलब जैसे हमने पिछले वीडियो में भी पढ़ा था क्या कि ऑर्गेनाइजेशन हमेशा क्या करती है, मोबिलाइज करती है चीजों को, लोगों को मोबिलाइज करती है किसी एक ऑब्जेक्टिव के टुवर्ड्स। लेकिन जरूरी नहीं कि हमेशा ऑर्गेनाइजेशन होगी तभी मूवमेंट लॉन्च किए जाएंगे। बिना ऑर्गेनाइजेशन के मूवमेंट लॉन्च किए जा सकते हैं क्या? लुइस 16 के समय पे क्या हुआ था, मतलब मैं बहुत दूर ले गया हूं आपको। फ्रांस में जब जैसे बेस्टाइल फोर्ट पे, वो इसलिए बता रहा हूं क्योंकि एग्जांपल अधिकतर बच्चों ने पढ़ा होगा, जब बेस्टाइल फोर्ट पे हमला हुआ तो ऐसा था क्या कि कोई ऑर्गेनाइजेशन बनाई थी लोगों ने और फिर हमला किया? वो तो रैंडम क्या हुआ, एक मोमेंट अरोज होता है, ठीक है, मोमेंट अरोज होता है और लोग हमला कर देते हैं बेस्टाइल फोर्ट पे, तोड़ देते हैं, ऑब्जेक्टिव को अचीव कर लेते हैं। तो उस तरह से क्या होता है, यहां पर हम जो देख रहे हैं स्टोरी कि प्रेशर ग्रुप्स और मूवमेंट्स में यही डिफरेंस है। जो प्रेशर ग्रुप्स रहते हैं तो ये सब कुछ ऑर्गेनाइज तरीके से चल रही है चीजें, ऑर्गेनाइजेशन के थ्रू हो रहा है। मूवमेंट्स में ये सारी चीजें मिसिंग है, ठीक है। अब आप बोल रहे हैं कि मूवमेंट्स में सारी चीजें मिसिंग है, ठीक है, it is not necessarily headed by an organisation. Movements की अगर बात की जाए तो फिर मूवमेंट्स अरोज कैसे होते हैं, बनता कैसे, मतलब कुछ तो एक क्राइटेरिया रहता होगा ना। तो जी हाँ, मूवमेंट्स जो होते हैं तो वो Movement Groups को नाम से क्लासीफाई कर देते हैं उसे हम कि हाँ ये मूवमेंट अगर स्टार्ट किया गया तो कुछ Movement Groups के द्वारा किया गया था। जैसे नर्मदा बचाओ आंदोलन, तो वो क्या है कि उस मूवमेंट को लॉन्च करने के लिए वहां के कुछ लोगों ने मिलकर एक, एक कह सकते हैं एक तरह से एक मूवमेंट स्टार्ट किया और वो मूवमेंट चल रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या है, कोई ऑर्गेनाइजेशन काम नहीं कर रही है मूवमेंट्स में। रैंडमली क्या होता है, लोग इकट्ठे होते हैं, लोग इकट्ठे होते हैं, कॉज देखते हैं, परेशानी देखते हैं और उसके अगेंस्ट में अपोजिशन स्टार्ट कर देते हैं, प्रोटेस्ट करते हैं, धरने पे बैठ जाते हैं, सारी चीजें होती है, ठीक है। तो यहाँ पे Movement Groups बन जाते हैं। Movement Groups क्या है, उस मूवमेंट को सक्सेसफुल बनाने के लिए बनते हैं। अब अगर देखा जाए तो Movement Groups भी क्या करते हैं, Movement Groups भी they also influence politics. Movement groups भी क्या करते हैं, पॉलिटिक्स को इन्फ्लुएंस करते हैं। आप यही चीज अगर यहां पे देखोगे प्रेशर ग्रुप्स की, तो प्रेशर ग्रुप्स में भी हमने लिखा है कि इन्फ्लुएंस गवर्नमेंट पॉलिसीज। दोनों जगह जब गवर्नमेंट पॉलिसी इन्फ्लुएंस हो रही है तो डिफरेंस क्या है, डिफरेंस है, बहुत बड़ा डिफरेंस है। और इसी चीज को हम क्या पढ़ेंगे, इसी चीज को हम एक स्पेसिफिक वीडियो में पढ़ेंगे। मैंने आपको बताया ना कि अलग अलग आप डील करेंगे, तो जब Movement Groups को हम पढ़ेंगे तो उसमें मैं आपको समझाऊंगा कि किस तरह से Movement Groups जो है वो पॉलिटिक्स को इन्फ्लुएंस करते हैं, क्या उनकी इन्फ्लुएंस हेल्दी है नहीं है, ये सारी चीजें हम स्पेसिफिक वीडियो में पढ़ेंगे, ठीक। अभी सवाल ये आता है then how it is different from pressure groups, ठीक है। तो अब आप बोल रहे हैं कि प्रेशर ग्रुप्स और मूवमेंट्स अलग अलग हैं। आप बोलोगे सर ठीक है हमने मान लिया, चलो अच्छी बात है। अब फिर आपके मन में ये सवाल आया होगा कि डिफरेंट है तो कैसे हमें ये प्रूफ कर दो बस, तो वो मैं आपको प्रूफ करता हूं। यहाँ पे जितनी भी सारी चीजें बताई मैंने प्रेशर ग्रुप की वो तो आपको ध्यान रहेगी। अब आ जाओ जरा मूवमेंट्स के ऊपर। तो मूवमेंट्स हैव लूज ऑर्गेनाइजेशन, मतलब यहाँ पे आपको स्पेसिफिक ऑर्गेनाइजेशन दिखेगी, एक कोई ऑर्गेनाइजेशन है, कोई एनजीओ है जो क्या करता है, चाइल्ड मैरिज के अगेंस्ट में आवाज उठाता है, तो वो एक टाइट ऑर्गेनाइजेशन है जिसका ऑब्जेक्टिव क्लियर है, जो उस पर काम कर रहा है। लेकिन मूवमेंट्स की जब बात करेंगे तो लूज ऑर्गेनाइजेशन है। अचानक से मान लो क्या होता है, अचानक से रेड लाइट क्रॉस करते हुए किसी ने किसी का एक्सीडेंट कर दिया, तो वहां पे बैठे बहुत सारे स्टूडेंट्स वगैरह ने क्या कर दिया, चक्का जाम कर दिया और बोल दिया कि इस आदमी को सजा होना चाहिए, तो ये मूवमेंट बन गया, लूज ऑर्गेनाइजेशन। ऐसा नहीं है कि पहले से वो स्टूडेंट सब सोच के ही बैठे थे कि कोई एक्सीडेंट करेगा उस दिन अपन ऑर्गेनाइजेशन बना लेंगे, वो तो अचानक से आउटब्रस्ट देखने को मिला। जैसे आपको एक एग्जांपल और देता हूं, दिल्ली में जब निर्भया केस हुआ था उस समय पे क्या है, आपको देखने को मिला कि आउटबर्स्ट निकला लोगों का, लोगों के अंदर का गुस्सा बाहर निकला, उन्होंने एक मूवमेंट को लॉन्च कर दिया। तो इस तरह से ये लूज ऑर्गेनाइजेशंस होती है। Their decision making is more informal and flexible. अब ऑर्गेनाइजेशन में क्या है कि एक पूरा स्ट्रक्चर, एक हायरार्की बनी हुई है कि कैसे काम करना है, लेकिन यहाँ पे ऐसा नहीं है। यहाँ पे सब कुछ क्या होता है, इनफॉर्मल तरीके से, बहुत फ्लेक्सिबल तरीके से होता है। आया समझ में? फिर आता है they depend much more on spontaneous mass participation than an interest groups. Interest groups क्या करते हैं, इंटरेस्ट ग्रुप स्पेसिफिक तरीके से चीजें चलाते हैं, लेकिन यहाँ पे क्या होता है, यहाँ पे सब कुछ स्पॉन्टेनियस होता है, अचानक से बनती है चीजें। देखो, जब मैंने आपको प्रेशर ग्रुप बताया था तो उसमें आपको सारी चीजें समझ आ गई थी, और ये सब उसका क्या है, उसका एक अपोजिट सा कह सकते हो आप कि यहाँ पे सब कुछ स्पॉन्टेनियस होता है, कुछ भी फॉर्मल डिसीजन नहीं लिया जाता है। एग्जाम्पल जैसे हम देखें तो movement in Nepal, anti liquor movement, ये सारे जो मूवमेंट स्टार्ट हुए हैं, ठीक है। एंटी लिकर मूवमेंट क्या है, ऐसा नहीं कि कोई ऑर्गेनाइजेशन बनाई गई है और वो काम करेगी इसके अगेंस्ट में, यहाँ तो रैंडम लोगों का आउटब्रस्ट निकलता है। जैसे नेपाल में हमने देखा, डेमोक्रेसी को रिस्टोर करना था, लोगों के अंदर गुस्सा था, सारे लोग एक साथ आए, डेमोक्रेसी को रिस्टोर कर दिया। आया समझ में? तो बेसिकली इस वीडियो में हमने यही सारी चीजें पढ़ी कि प्रेशर ग्रुप्स और मूवमेंट्स क्या होते हैं, दोनों अलग-अलग हैं। अब नेक्स्ट वीडियो से हम अलग-अलग इनको इन डिटेल पढ़ेंगे, तो नेक्स्ट वीडियो में प्रेशर ग्रुप्स पढ़ने वाले हैं। ओके, इस चैप्टर के नोट्स आप हमारी ऑफिशियल वेबसाइट magnetbrains.com पर जाकर बहुत आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं। तो नेक्स्ट वीडियो में हम क्या करेंगे, प्रेशर ग्रुप्स को इन डिटेल पढ़ेंगे। Thank you, thank you very much. Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं, इस वीडियो में हम दो टॉपिक्स को पढ़ेंगे, मतलब दो ऐसे टॉपिक्स जो आपको सिमिलर लगते हैं, या फिर कह सकते हैं एक टॉपिक का हम डिटेल वर्जन पढ़ने वाले हैं। पिछले वीडियो में हमने आपको क्या बताया था, पिछले वीडियो में प्रेशर ग्रुप्स और मूवमेंट्स के बारे में मैंने आपको एक डिफरेंशिएशन बताया था कि दोनों चीजें अलग-अलग है। अभी क्या है, तो प्रेशर ग्रुप्स को हम डिटेल में पढ़ेंगे। दो हेडिंग्स होगी, Sectional Interest Groups क्या होते हैं, मैंने आपको पिछले वीडियो में बताया था कि इंटरेस्ट ग्रुप और प्रेशर ग्रुप सिनोनिम्स, ठीक है। तो Sectional Interest Groups के बारे में पढ़ेंगे और दूसरा पढ़ेंगे पब्लिक इंटरेस्ट ग्रुप्स के बारे में। दोनों चीजें अलग-अलग हैं, कैसे अलग हैं, क्या अलग है, वो सारा सब कुछ आपको इस वीडियो को देखने के बाद में क्लियर हो जाएगा। स्टार्ट करते हैं। देखिए सबसे पहली चीज क्या है, दे जो Sectional Interest Groups होते हैं, they represent a section of society. The name itself is suggesting. आप अगर इस नाम को देखते हो, सेटिंग को देखते हो, Sectional Interest Group, interest group मतलब वो किसी इंटरेस्ट की बात करता है। अब सेक्शनल मतलब किसी एक सेक्शन की बात करता है। अब सेक्शन में ऐसा नहीं लेना ना कि 10th A, 10th B, 10th C, ठीक है। Sectional Interest Group मतलब क्या है कि जैसे हमारी सोसाइटी में अलग-अलग सेक्शंस हैं, अलग-अलग वर्ग हैं, तो वर्कर्स हैं, एम्प्लॉइज हैं, अलग-अलग कास्ट ग्रुप है, अलग-अलग रिलीजियस ग्रुप्स होते हैं। तो इस तरह से क्या बहुत सारे सेक्शंस हैं। अब मान लीजिए कि वर्कर्स ने एक ग्रुप बनाया जो वर्कर्स के बेटरमेंट के लिए काम करेगा, तो वो क्या हो गया, a group which is Which is representing the section of workers. तो इस तरह से हम क्या कहेंगे कि एक Sectional Interest Group हो गया, जो एक सेक्शन का, एक पर्टिकुलर ग्रुप का, एक पर्टिकुलर वर्ग का कह लीजिए हिंदी में, उसका क्या करता है, उसके इंटरेस्ट को एग्जिबिट करता है, उसके इंटरेस्ट को रिप्रेजेंट करता है, ठीक है। तो Sectional Interest Groups हो गया, क्लियर। अब देखो क्या है, ये जो Sectional Interest Groups होते हैं तो they seek to promote the interest of a particular section और ग्रुप ऑफ अ सोसाइटी, जो मैंने आप, अभी आपको समझाया। ये क्या करते हैं, ये चाहते हैं सिंपल सी चीज कि किसी एक पर्टिकुलर ग्रुप जो है सोसाइटी का, उसके इंटरेस्ट को रिप्रेजेंट किया जाए, उसके इंटरेस्ट को फुलफिल किया जाए। जैसे एग्जांपल में अगर हम अभी आगे देखेंगे तो पहले उसके पहले थोड़ा सा और थ्योरी बता देता हूं। और क्या करता है, it works for the betterment and wellbeing of their member, not society in general. मतलब जैसे अब आप देश में रह रहे हैं तो आपके देश में पूरी आप सोसाइटी है, ठीक, पूरी सोसाइटी है तो पूरी सोसाइटी के हम भले के लिए सोचते हैं, देखते हैं सारी चीजें। लेकिन क्या होता है, जो Sectional Interest Groups होते हैं तो ये पूरी सोसाइटी के बारे में नहीं सोचेंगे, ये क्या सोचेंगे, ये सोचेंगे बेटरमेंट किसके बारे में, सिर्फ अपने मेंबर्स के बारे में, ठीक है ना, betterment and wellbeing of their member only, not the society in general. पूरी सोसाइटी के भले के बारे में नहीं सोचते हैं, सिर्फ और सिर्फ किसके बारे में सोचते हैं, वो अपने ग्रुप के जो मेंबर हैं उनके बारे में सोचते हैं। एग्जाम्पल से देखते हैं, जल्दी समझ में आएगा, बेहतर समझ में आएगा। ट्रेड यूनियंस, ट्रेड यूनियंस क्या होती है, मान लो जैसे कुछ ट्रेडर्स ने मिलकर एक यूनियन बनाई है कि हमें सस्ते दामों पे क्या करना है, हमें सस्ते दामों पे चाइना को हमारे गुड्स बेचना है, तो उन्होंने ट्रेड यूनियन बना ली। तो वो किसके इंटरेस्ट के बारे में सोचेंगे, वो सिर्फ और सिर्फ अपने गुड्स के बारे में, अपने मेंबर्स के बारे में सोचेंगे। उन्हें उससे कोई मतलब नहीं है कि दूसरे कॉम्पिटिटर्स को क्या इफेक्ट पड़ रहा है, क्या इफेक्ट नहीं पड़ रहा है। वो गवर्नमेंट की पॉलिसी को इन्फ्लुएंस करने की सोचेंगे अपने मेंबर्स के फेवर में। जैसे बिजनेस एसोसिएशन हो गई, तो वो क्या, वो गुड्स को ज्यादा से ज्यादा कीमत में बेचने की सोचेगी, वो सोचेगी हम टैक्स कम पे करें, चाहे कंज्यूमर्स का कुछ भी होता हो। तो इस तरह से Sectional Interest Group जो होते हैं तो they are they are signifying the specific section of the society, they are not considering the whole society in general. पूरे के पूरे समाज को, सारे वर्गों को एक साथ लेके नहीं चलते हैं, ये एक निश्चित वर्ग को, एक स्पेसिफिक ग्रुप को क्या करते हैं, रिप्रेजेंट करते हैं। Sectional Interest Group सिंपल सी चीज है, अभी आपको एग्जाम में आएगा तो ये दो तीन लाइन मैंने सुंदर से लिख दी है, यहां से कॉपी करना है, ठीक है, लिखना है, मतलब आपको रिकॉल करना है चीजें। और उसके बाद में दूसरी चीज क्या करना है कि एग्जाम्पल जरूर लिखना है। एग्जाम्पल आपको एज दिलवाते हैं हर जगह पे, जहां पे भी आप एक्सप्लेन कर रहे हो एग्जाम्पल जरूर लिखो अगर आपको याद है तो। मन से कुछ भी कहानी नहीं बनाना है राजा रानी के एग्जाम्पल में, ठीक है। यहाँ पे जो एग्जाम्पल स्टैंडर्ड एग्जाम्पल्स रहते हैं वो लिखना है। सबसे बढ़िया चीज जो हर बार मैं कहता हूँ, एनसीईआरटी को पकड़ लो, अपनी नाव पार लग जाएगी, ठीक है। ये हो गया। फिर उसके बाद में they represent है सेक्शन ऑफ सोसाइटी, तो ये Sectional Interest Group हो गया। अब आते हैं दूसरा किस पे, पब्लिक इंटरेस्ट ग्रुप पे। I hope मैं इसको पढ़ाऊंगा नहीं तो भी समझ में आ जाएगा, क्योंकि इसका अपोजिट है। यहाँ पे एक सेक्शन को रिप्रेजेंट करते हैं, यहाँ पे पूरी की पूरी पब्लिक को। तो कभी-कभी क्या होता है, कुछ Pressure Groups, कुछ इंटरेस्ट ग्रुप्स ऐसे होते हैं जो क्या करते हैं, जो सिर्फ अपने मेंबर्स के भले के लिए नहीं करते हैं। हो सकता है उन्हें कोई फायदा ना हो रहा हो, लेकिन फिर भी वो लड़ाई लड़ रहे हैं। जैसे ह्यूमन राइट एक्टिविस्ट जो होते हैं, इसका एग्जाम्पल सबसे अच्छा, एनजीओ जो होते हैं, तो ये क्या करते हैं, ह्यूमन राइट एक्टिविस्ट क्या करते हैं, ऐसा तो नहीं ना कि उनके ह्यूमन राइट्स वायलेशन हो रहे हैं, वो तो किसी और के ह्यूमन राइट्स के लिए लड़ रहे हैं। मान लो जैसे क्या कहते हैं हम कि किसी अफगानिस्तान में जैसे लोगों की जाने जा रही हैं, ठीक है, वहां पे कोई ह्यूमन राइट कमीशन पहुंच गया, तो ऐसा थोड़ी ना कि यूएस के लोग आए हैं, वो आ, कुछ वहां पे सर्वे कर रहे हैं कि कितने लोगों की जान चली गई और कुछ बचाने के लिए अच्छे कदम उठा रहे हैं, तो उन्हें कुछ लेना देना नहीं है। वो तो क्या एज ए ह्यूमन बीइंग किसी ह्यूमन किसी ह्यूमन बीइंग की लाइफ को बचाने के लिए, ह्यूमन राइट्स के लिए उतरे हैं मैदान में। तो ऐसे ग्रुप्स जो क्या करते हैं, अपने बारे में ना सोचते हो, समाज के बारे में, पब्लिक के बारे में सोचते हैं, तो वो हो जाते हैं पब्लिक इंटरेस्ट ग्रुप्स। क्लियर है? एज सिंपल एज दैट. तो अब देखो यहाँ पे क्या है, they promote collective rather than selective good. ठीक है, बहुत अच्छी लाइन है ये, collective rather than selective. Collective मतलब क्या है कि सभी लोगों का एक साथ भला हो, ये सोचते हैं पब्लिक इंटरेस्ट ग्रुप, ठीक है, रेदर देन सेलेक्टिव। यहां पे सेलेक्टिव हो रहा है कार्यक्रम पूरा। Sectional Interest Group हमेशा अपने सेक्शन के बारे में सोचेगा, वो वर्कर्स के बारे में सोच सकता है अगर वर्कर का सेक्शनल ग्रुप है, ठीक है, और आ, कह सकते हैं एम्प्लॉइज का है तो एम्प्लॉय, वो एम्प्लॉइज के बारे में सोचेगा। इस तरह से जिस भी सेक्शन का होगा वो उस सेक्शन के बारे में सोचेगा। लेकिन यहां पे क्या हो रहा है, कलेक्टिव गुड। कलेक्टिव गुड मतलब सभी को साथ में लेके चलो, सबका साथ सबका विकास वाली बात हो गई यहाँ पे, ठीक है। They help they help groups other than their own members. तो अब क्या है कि जो पब्लिक इंटरेस्ट ग्रुप्स होते हैं तो वो अपने मेंबर के अलावा भी दूसरे बाहर के लोगों की मदद करते हैं। जैसे मैंने आपको भी एग्जांपल दिया ह्यूमन राइट एक्टिविस्ट का, ठीक है, तो जो ह्यूमन राइट्स वाले होते हैं वो क्या करते हैं, ऐसा थोड़ी ना कि सिर्फ उनके ग्रुप के लोगों को ही ह्यूमन राइट्स बचाएंगे, वो वो तो इन जनरल जहां पे भी प्रताड़ना हो रही है, जहां पे भी लोग परेशान हो रहे हैं, वहां उनके बचाव के लिए पहुंच जाते हैं। आया समझ में? फिर आता है क्या, फिर आती है अगली चीज, member of a public interest group may undertake activity that benefits them as well as others too. ये भी बहुत अच्छी चीज है। क्या कि जो पब्लिक इंटरेस्ट ग्रुप के मेंबर्स होते हैं ये क्या करते हैं, they undertake activities that benefits them as well as others too. मतलब हमें भी फायदा हो, किसी और को भी फायदा हो, तो बहुत अच्छी चीज है, ये सोच के वो काम करते हैं। जैसे अब आप एग्जाम्पल देखोगे, बोलीविया में क्या हो गया, बोलीविया में जिस ऑर्गेनाइजेशन ने, कमेंट सेक्शन में बताएंगे आप कि बोलीविया में जिस ऑर्गेनाइजेशन ने वाटर क्राइसिस के अगेंस्ट में आवाज उठाई थी, उस ऑर्गेनाइजेशन का नाम क्या था। मैंने आपको जब बोलीवियन वॉर समझाया था उस समय पर उसका नाम भी बताया था, ठीक है, आपका होमवर्क हो गया ये। तो जैसे हमने बोलीविया का केस देखा था तो वहां पे जो ऑर्गेनाइजेशन लड़ रही थी, जो आपका होमवर्क है, तो वो ऑर्गेनाइजेशन ऐसा थोड़ी ना कि सिर्फ उसे ही फायदा चाहिए था, उसने इन जनरल सबकी समस्या को समाधान के लिए लड़ा, ठीक है। अब आप देख लीजिए जैसे नेपाल में डेमोक्रेसी के लिए जो लड़ाई लड़ी गई, ठीक है, जो सेवन पार्टी अलायंस बनी थी और जिसके बाद में अलग अलग लोगों ने पार्टिसिपेट किया था, तो क्यों किया था, क्योंकि वो इन जनरल सभी के भले की सोच रहे थे। तो वही चीज है। अब जैसे इसका एग्जाम्पल और देखिए, अगर groups fighting against bonded labour, तो जो लोग लड़ाई लड़ रहे हैं बॉन्डेड लेबर की, वो खुद लेबर नहीं है लेकिन फिर भी लड़ रहे हैं। वो क्यों लड़ रहे हैं? क्योंकि उन्हें बुरा लग रहा है कि यार लेबर्स को किस तरह से बांध के रखा जा रहा है, बांध के रखा जा रहा है इन द सेंस कि बॉन्डेड लेबर वाला जो प्रैक्टिस है उसमें आप क्या कर रहे हो, किसी की इंडिपेंडेंस को, किसी की फ्रीडम को कर्टेल कर रहे हो ना। तो उस सेंस में क्या है कि जो पब्लिक इंटरेस्ट ग्रुप होता है तो वो सिर्फ अपने लिए नहीं लड़ता है, वो जनता के लिए लड़ता है, ठीक। फिर और एग्जाम्पल जैसे जैसे तो बैमसेफ जो है, ठीक है, backward and minority communities employees federation, तो ये ऑर्गेनाइजेशन क्या करती है, ये गवर्नमेंट एम्प्लॉइज हैं, कुछ कुछ गवर्नमेंट एम्प्लॉइज ने मिलकर एक ऑर्गेनाइजेशन बनाई है जो किसी भी प्रकार का अगर डिस्क्रिमिनेशन हो रहा है, किसी प्रकार का अगर बैकवर्ड और जो माइनॉरिटी कम्युनिटीज है उनके साथ में भेदभाव हो रहा है तो उसके अगेंस्ट में आवाज उठाते हैं, ठीक है। तो आपको देखने में जरूर ये लग सकता है कि यार ये तो सिर्फ बैकवर्ड और माइनॉरिटी कम्युनिटी के लिए काम कर रहे हैं तो इन्हें तो Sectional Interest Group में डालना चाहिए, लेकिन ऐसा नहीं है, सेक्शनल में नहीं जाएगा। क्यों? क्योंकि ये सिर्फ बैकवर्ड और माइनॉरिटी कम्युनिटीज के लिए काम नहीं कर रहे हैं, ये इन जनरल जहां पर भी क्या हो रहा है, सोशल जस्टिस का वायलेशन हो रहा है, सोशल इक्वलिटी का वायलेशन हो रहा है, वहां पर काम करता है ना। तो इनका प्रिंसिपल कंसर्न क्या है, सोशल जस्टिस, सोशल इक्वालिटी, इन सारी चीजों पे। तो ये पब्लिक के बारे में सोचता है। दिख रहा है अलग कि बैकवर्ड और माइनॉरिटी कम्युनिटीज, लेकिन वो बैकवर्ड और माइनॉरिटी कम्युनिटीज के टुवर्ड्स क्यों सोच रहा है, क्योंकि एक पब्लिक कंसर्न है ना ये। जनता के साथ में अगर किसी एक वर्ग के साथ क्या होता है, भेदभाव हो रहा है, तो उसके अगेंस्ट में आवाज उठाना, ये भी तो पब्लिक इंटरेस्ट में काम हो रहा है। तो इस सेंस में ये पब्लिक इंटरेस्ट ग्रुप्स हो गए। मुझे पता था कि इस एग्जाम्पल से शायद आप लोग कंफ्यूज हो जाएंगे, तो मैंने क्लैरिफिकेशन दे दिया उस पर, ठीक है। ये हो गया हमारा सारा सब कुछ Sectional Interest Groups और पब्लिक इंटरेस्ट ग्रुप्स। अब जरा पीछे आओ वापस, पीछे कहाँ, हमने जो पिछला वीडियो पढ़ा था, हमने क्या देखा था, Pressure Groups and Movements. तो Pressure Groups का मैंने आपको बोला था डिटेल्ड एक्सप्लेनेशन देंगे, ये डिटेल्ड एक्सप्लेनेशन हो गया। दो तरह के प्रेशर ग्रुप होते हैं या फिर दो तरह के इंटरेस्ट ग्रुप्स हो सकते हैं। डायरेक्ट क्वेश्चन नहीं बनता, what are the, what are the two major types of interest groups, ठीक है। तो Sectional Interest Group हो गया हमारा और पब्लिक इंटरेस्ट ग्रुप हो गया। अभी क्या है, ये हमारा प्रेशर ग्रुप वाला सेगमेंट कंप्लीट हो गया। अब मोमेंट्स पे आते हैं, तो मोमेंट्स में हम देखेंगे क्या, दो मोमेंट्स समझेंगे। कौन कौन से दो मोमेंट्स? अब हम इसमें मतलब दो डायमेंशन पे देखेंगे कि वो किस तरह से गवर्नमेंट पॉलिसी वगैरह को इन्फ्लुएंस करते हैं, Movement Groups क्या होते हैं, क्या उनका इन्फ्लुएंस सही है नहीं है, ठीक है। तो जो हमारा नेक्स्ट वीडियो होने वाला है उसमें आपको मैं Movement Groups के बारे में एक बेसिक इन्फॉर्मेशन दूंगा कि Movement ग्रुप होते क्या हैं। ओके, इस चैप्टर के नोट्स आप हमारी ऑफिशियल वेबसाइट magnetbrains.com पर जाकर बहुत आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं। magnetbrains.com पर क्लास फोर्थ से क्लास ट्वेल्थ तक सभी सब्जेक्ट्स, सभी चैप्टर्स और सभी चैप्टर्स के सब टॉपिक्स एक अरेंज फॉर्मेट में अवेलेबल हैं, जिन्हें आप बहुत आसानी से पढ़ सकते हैं, समझ सकते हैं और डाउनलोड कर सकते हैं। Feel free to visit our official website magnetbrains.com। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, thank you very much. Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं, इस वीडियो में हम एक नया टॉपिक स्टार्ट करेंगे Movement Groups के बारे में। जैसे हमने पिछले वीडियो में क्या डिस्कस किया था, पिछले वीडियो में हमने इंटरेस्ट ग्रुप के बारे में पढ़ा था, Sectional Interest Group, और उसी के साथ साथ हमने पढ़ा था पब्लिक इंटरेस्ट ग्रुप। तो हमने उन्हें डिटेल्ड वे में डिस्कस किया था। अब वैसे ही Movement Groups जो हैं, तो Movement Groups में भी अलग-अलग सब क्लासिफिकेशंस हैं। What are the two types of movement groups? Question बन सकता है डायरेक्ट यहाँ पे। क्या लिखना है आपको? आपको लिखना है इशू स्पेसिफिक मूवमेंट्स और दूसरा है जनरल मूवमेंट्स, ठीक है। दोनों को समझते हैं कि क्या होता है। तो देखिए, जैसे मैंने आपको बताया था स्टार्टिंग वीडियो में, जहां पे हमने डिफरेंशिएट किया था किसके बारे में, प्रेशर ग्रुप्स में और Movement Groups में। जब हमने डिफरेंशिएट किया था तो मैंने बताया था कि जो प्रेशर ग्रुप्स होते हैं वो ऑर्गेनाइजेशन बेस्ड होते हैं, ठीक है, वो फॉर्मल होते हैं और उनका काम करने का तरीका अलग रहता है। लेकिन जो Movement Groups होते हैं तो ये क्या होते हैं, स्पॉन्टेनियस होते हैं, अचानक से किसी एक इशू के ऊपर डेवलप हो जाते हैं। तो उसी सेंस में क्या है कि Movement Groups को दो कैटेगरी में क्लासिफाई किया गया है, या फिर दो टाइप के या फिर दो दो वैरायटी के क्या है हमारे पास में Movement Groups देखने को मिलते हैं। तो पहला डिस्कस करते हैं issue specific movements. Issue specific movements कौन से होते हैं, क्या सोचा आपने? चलिए आइए डिस्कस करते हैं। तो issue specific movements seek to achieve a single objective within a limited time frame. देखो अब यहाँ पे क्या चीज है, single objective within a limited time frame, मतलब जैसे अब आप the name itself is suggesting issue specific, मतलब ये इस तरह के मूवमेंट्स होते हैं जो क्या होते हैं कि स्पेसिफिक मूवमेंट के ऊपर क्या किया जाता है, डेवलप किया जाता है, स्पेसिफिक इशू के ऊपर डेवलप किया जाता है। जैसे कि एग्जांपल देखते हैं, आपके स्कूल में क्या हो रहा है, आपके स्कूल में स्पोर्ट्स के लिए आपको बाहर नहीं ले जा रहे हैं, तो आपने इशू पकड़ लिया है क्या बाहर ही नहीं ले जाते हैं खिलाने, और आप क्या करते हैं उसके ऊपर मूवमेंट डेवलप कर लेते हैं, तो ये इशू स्पेसिफिक हो गया। क्लियर है? तो मतलब आप क्या देखते हैं, प्रॉब्लम देखते हैं और उस प्रॉब्लम का सोल्यूशन आप अलग-अलग प्रोटेस्ट के थ्रू, स्ट्रगल्स के थ्रू पाने की कोशिश करते हैं, और उसके लिए जब मूवमेंट्स स्टार्ट किए जाते हैं तो वह इशू स्पेसिफिक मूवमेंट हो जाते हैं। एज सिंपल एज that. ठीक है, एग्जाम्पल अगर देखा जाए तो हमने इस चैप्टर में जितना भी पढ़ा है, इस चैप्टर से अगर एग्जाम्पल रिलेट करेंगे आप, तो जैसे नेपालीज मूवमेंट फॉर डेमोक्रेसी, ये एक इशू स्पेसिफिक मूवमेंट है। क्यों? क्योंकि their movement was specific to the restoration of democracy, मतलब उन्हें डेमोक्रेसी को रिस्टोर करना था, ये था इशू उनका। क्या इशू था कि भैया राजा जो है वो राजा क्या हो गए थे, एक तरह से अपनी पावर को एक्सेसिवली यूज कर रहे थे, जिसके चलते उन्होंने पूरी की पूरी डेमोक्रेटिक सेटअप को क्या कर दिया था, खत्म कर दिया था। तो यहाँ पे लोगों ने परेशानी देखी, उस परेशानी के अगेंस्ट में आवाज उठाई, आवाज उठाई और उस, जो उसके अगेंस्ट में जो मूवमेंट स्टार्ट किया था फ्रीडम मतलब डेमोक्रेसी को रिस्टोर करने के लिए, उसे अचीव कर लिया। तो ये क्या था, single objective with limited time frame. एक बार उन्होंने ऑब्जेक्टिव का अचीव कर लिया तो फिर ऐसा था कि उनका सेटिस्फेक्शन हो गई, हाँ हमें डेमोक्रेसी वापस मिल गई। तो उस तरह से क्या था, ये इशू स्पेसिफिक था। क्लियर? एक और एग्जांपल देखें, जैसे नर्मदा बचाओ आंदोलन। तो अब नर्मदा बचाओ आंदोलन जो है, तो ये क्या है, रिवर, नर्मदा रिवर जो है उसके ऊपर डैम बना, अब तो बन के कंप्लीट हो गया है। ठीक है, आप लोगों के मैप लिस्ट में भी आएगा ये डैम जियोग्राफी में। कौन सा डैम है? सरदार सरोवर डैम। तो सरदार सरोवर डैम जो था, तो उसके कंस्ट्रक्शन के टाइम पे क्या हो रहा है, बहुत सारे लोगों को डिस्प्लेस होना पड़ा था, डिस्प्लेसमेंट हुआ बहुत ज्यादा। ठीक है, विस्थापन कहते हैं जिसे, मतलब एक जगह से हटा के दूसरी जगह ले जाया गया लोगों को। तो उसके अगेंस्ट में क्या है, बहुत सारे इन्वायरमेंटलिस्ट ने, प्रोमिनेंट नेम कौन सा है, प्रोमिनेंट नेम है मेधा पाठक, पाठक है शायद, हाँ। तो डिस्प्लेसमेंट हुआ बहुत सारे लोगों का। तो इस तरह से क्या है कि इशू देखा हमने, इशू क्या देखा कि नर्मदा रिवर पे जो डैम बन रहा है उसके कारण डिस्प्लेसमेंट हो रहा है, तो लोगों ने मूवमेंट स्टार्ट कर दी। तो ये स्पेशल, ये क्या है, स्पेसिफिक मूवमेंट देखने को मिल रहा है। अब बाद में क्या होता है, बाद में मूवमेंट और बढ़ जाता है। फिर नर्मदा के एग्जाम्पल से क्या होता है कि जितने भी दूसरे डैम्स बन रहे थे सरदार सरोवर के एग्जाम्पल से, तो उनके अगेंस्ट में भी आवाज उठना स्टार्ट हो जाती है, जो डिस्प्लेसमेंट की प्रॉब्लम थी उसे और हाईलाइट किया जाता है। लेकिन बेसिकली अगर रूट्स देखी जाए तो रूट्स क्या थी, ये जो मूवमेंट है नेपाली मूवमेंट का अगर देखोगे, इंडियन कंटेक्स्ट में नर्मदा बचाओ आंदोलन देखोगे, तो ये सारे इशू स्पेसिफिक है, एक चुनिंदा परेशानी के अगेंस्ट में मूवमेंट्स, ठीक है। तो Movement Groups में हमने एक कैटेगरी ये देखी, इसको और अगर एक्सप्लेन करें और थ्योरी में जाते हैं इसकी, तो these types, these type of movements have a clear leadership and some organisations, but their active life is usually short. देखो इसमें क्या होता है, ये जो इस तरह के मूवमेंट होते हैं ना, कौन से इशू स्पेसिफिक मूवमेंट, तो इसमें आपको एक चीज देखने को मिलती है, क्लियर लीडरशिप होती है, मतलब लीडर्स जो हैं या फिर जो भी पार्टिसिपेंट्स हैं, ठीक है, जो भी मेंबर्स हैं इस, इस तरह के मूवमेंट्स में, उन्हें अपना ऑब्जेक्टिव क्लियर होता है कि हाँ भैया नर्मदा बचाओ आंदोलन में हमें क्या करना है, हमें सरदार सरोवर डैम को अपोज करना है। क्यों? क्योंकि बहुत ज्यादा डिस्प्लेसमेंट हो रहा है, बहुत सारे ट्राइबल ग्रुप के जो लोग थे, आदिवासी जो लोग थे, उन्हें क्या होना पड़ा, डिस्प्लेस होना पड़ा। तो उस सेंस में यहाँ पे लीडरशिप क्लियर होती है, कुछ ऑर्गेनाइजेशंस उनके साथ काम करती है जो स्पेसिफिकली नर्मदा के लिए काम कर रही थी, और ऐसा करके क्या है, वो अपने ऑब्जेक्टिव को अचीव करने के लिए मूवमेंट्स चलाते हैं। Usually their life, life period, मतलब लाइफ पीरियड की बात की जाए मूवमेंट की, लोगों की नहीं, ठीक है। तो ये जो इस तरह के जो मूवमेंट होते हैं इशू स्पेसिफिक, इनका टर्म पीरियड बहुत छोटा होता है, मतलब एक बार ऑब्जेक्टिव अचीव कर लिया, दैट्स ऑल, ठीक है। तो इस तरह से ये इशू स्पेसिफिक होते हैं। अब दूसरे टाइप के जो Movement Groups होते हैं वो कौन से होते हैं, वो होते हैं जनरल मूवमेंट्स। जनरल मूवमेंट्स क्या है ये मैं आपको समझाता हूं। जनरल मूवमेंट सिंपल सी चीज है, general movement seeks to achieve a broad goal in the very long term, ठीक है। मतलब एक ब्रॉड गोल देखा जाए, ब्रॉड गोल कैसा देखा जाए, जैसे हमने यहाँ पे देखा कि इशू पकड़ लेते हैं, नेपाल में क्या सोचा लोगों ने, डेमोक्रेसी रिस्टोर करना है, बस इतनी सी बात। लेकिन यहाँ पे ऐसा नहीं है। ब्रॉड गोल में अगर बात की जाए तो ब्रॉड गोल में वो एक बड़ा ऑब्जेक्टिव देखते हैं जिसको कंटिन्यूअसली अचीव करना रहेगा। जैसे मैं बताता हूं पॉवर्टी इरेडिकेशन। पॉवर्टी इरेडिकेशन एक ऐसा गोल है जिसमें क्या है, जिसमें आप गरीबी सबकी खत्म, खत्म कर दोगे तो फिर लोग क्या, जैसे मैं ये बहुत सी बार मैंने आपको, अ, पुराने कुछ वीडियोस में बताया भी एग्जाम्पल, पॉवर्टी एक रिलेटिव कंसेप्ट है। पॉवर्टी एक रिलेटिव कंसेप्ट से मेरा क्या तात्पर्य है, समझना इस चीज को। देखो क्या होता है, यूएस में आज जिस इंसान के पास में कार नहीं है वो क्या कहलाएगा, गरीब कहलाएगा। क्यों? क्योंकि वहां पे पॉवर्टी की डेफिनेशन ये होगी ना कि क-, अ, मिनिमम कार होना चाहिए अगर आप, अ, अपने आप को ठीक, अ, कहलाना चाहते हो या फिर मिडिल क्लास में, अपर मिडिल क्लास में गिनवाना चाहते हो तो। लेकिन इंडिया में ऐसा नहीं है। इंडिया में एक इंसान जिसके पास में अच्छा घर है, खाने को पीने को सब कुछ है, तो वो क्या है, वो गरीबी से बाहर कहलाएगा। लेकिन यूएस में ऐसा नहीं है, यूएस में जिसके पास कार नहीं होगी वो गरीब कहलाएगा। तो एक रिलेटिव कंसेप्ट हो गया। तो वैसे ही टॉपिक से बाहर चले गए हम, लेकिन उससे आपको रिलेट करवाता हूं कैसे। तो ये जो जनरल मूवमेंट्स होते हैं, जनरल मूवमेंट्स में क्या होता है, जनरल मूवमेंट्स में आप ऐसे गोल सेट करते हैं, ब्रॉड गोल सेट करते हैं जिसको आप कंटिन्यूअसली अचीव करते हैं। आपने अपने देश में जैसे गरीबी पूरी खत्म कर दी, ठीक है, तो फिर वो यूएस वाली कहानी इंडिया में लागू हो जाएगी क्या, कि फिर इंडिया में लोग ऐसे कंसीडर करेंगे जिसके पास कार नहीं है वो गरीब है। तो एक रिलेटिविटी चलती रहेगी, रिलेटिव कंसेप्ट बनते जाता है। तो उस तरह से क्या है कि जो जनरल मूवमेंट्स होते हैं वो इसी तरह से क्या ब्रॉड मूवमेंट पे फोकस करते हैं, जिन मूवमेंट्स के लिए हमें कंटिन्यूअसली क्या करना पड़ेगा, प्रयास करना पड़ेगा। यहां पे हमने देखा इशू स्पेसिफिक होता है, एक बार आपने उस ऑब्जेक्टिव को अचीव कर लिया, दैट्स ऑल, ठीक है। फिर आपने क्या, फिर आप क्या बोलते हैं कि हाँ हम हमारे मूवमेंट में सक्सेसफुल हो गए, टर्म पीरियड छोटा होता है। लेकिन जनरल मूवमेंट्स जो होते हैं, तो जनरल मूवमेंट्स या फिर जेनरिक मूवमेंट्स जो होते हैं वो एक लॉन्ग टर्म पीरियड के साथ में एक ब्रॉड गोल के ऊपर टारगेट करते हैं। तो general movements seek to achieve a broad goal in very long term, involves more than one issue, और इसमें एक से ज्यादा इशू भी हो जाते हैं। ये कैसे होते हैं वो मैं बहुत अच्छी तरह से समझाता हूं आपको। देखो जैसे इन्वायरमेंटल मूवमेंट्स जो होते हैं, अब एक ब्रॉड गोल दे दिया इन्वायरमेंटल मूवमेंट्स, इन्वायरमेंट प्रोटेक्शन के लिए मूवमेंट्स चलाए जाएंगे। अब इसमें एक से ज्यादा कैसे इश्यूज आ सकते हैं? इन्वायरमेंट मूवमेंट में आप सॉइल कंजर्वेशन की बात करोगे, आप वाइल्ड लाइफ कंजर्वेशन की बात करोगे, आप प्लांट कंजर्वेशन की बात करोगे, आप रिवर कंजर्वेशन की बात करोगे। तो क्या देख रहे हैं, इन्वायरमेंटल मूवमेंट्स के नाम पे आपने बहुत सारे इश्यूज को एक साथ जोड़ दिया है। तो इस सेंस में कहा जाता है कि जो जनरल मूवमेंट्स होते हैं इनका टारगेट क्या होता है, इनका टारगेट ब्रॉड गोल्स होते हैं, ठीक है, इशू स्पेसिफिक नहीं होते हैं। अब देखो यहाँ पे डायरेक्ट क्वेश्चन किसी भी तरह से बन सकता है, what are the two types of movement groups, आप सिंपल लिख दोगे, समझ गए। डिफरेंशिएट पूछ लिया, डिफरेंशिएट भी लिख सकते हो। आया समझ में? सिर्फ इशू स्पेसिफिक पूछ लिया समझाने को, वो भी लिख सकते हो। सिर्फ जनरल मूवमेंट्स पूछ लिया, वो भी लिख सकते हो। तो आपको सब तो आता है, मैं क्यों पढ़ाऊं फिर, ठीक है। लेकिन आपको ये ध्यान रखना है कि एक बार जो कंसेप्ट पढ़ते जा रहे हैं हम, उस कंसेप्ट को बहुत अच्छी तरह से हमेशा याद रखना है। क्वेश्चन कैसे बन रहा है, क्वेश्चन की डिमांड के अकॉर्डिंगली अपने आंसर को लिखना है। जो पता है वो नहीं लिखना है, जो पूछा है वो लिखो। क्लियर? ये हो गया जनरल मूवमेंट्स हो गए हमारे। तो जनरल मूवमेंट्स में आपको मैंने डेफिनेशन से क्लियर कर दिया। General movements are the movements which seek to achieve a broad goal in a very long term. Long term क्यों होता है? क्योंकि लंबे समय तक बहुत सारी चीजों को अचीव करना है, शॉर्ट टाइम पीरियड में नहीं कर सकते हो। It involves more than one issue. जैसे इन्वायरमेंटल इशू का मैंने आपको एग्जांपल दिया, वुमेन्स इशू, तो वुमेन्स इशू होता है या फिर कह सकते हैं वुमेन मूवमेंट जो होंगे, वुमेन्स के लिए जो मूवमेंट स्टार्ट किए जाएंगे तो उसमें आप क्या देखेंगे, उसमें आप देखेंगे कि बहुत सारे अलग अलग इश्यूज हो सकते हैं। एक से ज्यादा इश्यूज को इन्वॉल्व करा ना कि आप गर्ल चाइल्ड एजुकेशन की बात करोगे, डोमेस्टिक वायलेंस की बात करोगे, ठीक है, सेक्सुअल हरासमेंट जो हो रहा है उसकी बात करोगे, तो बहुत सारे इश्यूज को एक साथ क्लब करके जब एक ब्रॉड गोल के साथ में आप मूवमेंट को चलाओगे तो वो जनरल मूवमेंट कहलाएगा। क्लियर है? फिर there is no single organisation that controls और गाइड सच मूवमेंट्स। ऐसा क्यों और ये क्या है, ये क्या बोलना चाह रहा है स्टेटमेंट, ये भी समझाता हूं मैं। देखिए हमने जैसे यहां पे देखा था क्या कि this type of movement have a clear leadership. Clear leadership होती है कि हमें ये अचीव करना है, दैट्स ऑल। एक बार अचीव कर लो तो बोलेंगे कि भैया हम सक्सेसफुल हो गए। लेकिन यहाँ पे ऐसा नहीं है। वुमेन्स मूवमेंट अगर है तो वो क्या है, वो एक बहुत सारे इश्यूज को कवर करता है, बहुत सारे इश्यूज को कवर करता है। तो एक ऑर्गेनाइजेशन होगी जो क्या है, सिर्फ चाइल्ड मैरिज के लिए काम करेगी, मतलब चाइल्ड मैरिज को रोकने के लिए काम करेगी। दूसरी ऑर्गेनाइजेशन होगी जो डोमेस्टिक वायलेंस के अगेंस्ट में काम करेगी। तीसरी ऑर्गेनाइजेशन होगी जो सेक्सुअल हरासमेंट के अगेंस्ट में काम करेगी। तो इस तरह से क्या है कि there is no single organisation.
That controls और गाइड सच मूवमेंट। कोई एक स्पेसिफिक ऑर्गेनाइजेशन नहीं होती है और बहुत सारी ऑर्गेनाइजेशंस एक साथ काम करती है, इसी कारण से ये लूज अम्ब्रेला के अंडर में काम करती है। लूज अम्ब्रेला क्या होता है? लूज अम्ब्रेला मतलब कि ऑर्गेनाइजेशन को कंट्रोल करने के लिए क्या है, जैसे हम बोलते हैं क्या कि रिलायंस के जितने भी अलग-अलग सेगमेंट्स हैं, जैसे रिलायंस जियो हो गया, रिलायंस ट्रेंड हो गया, रिलायंस, अ, फुटवेयर वगैरह हो गया, ठीक है, रिलायंस फ्रेश हो गया, तो इसमें रिलायंस स्मार्ट हो गया। तो अब ये इतनी सारी ऑर्गेनाइजेशंस है, they are under the strong umbrella of Reliance Foundation, जो रिलायंस प्राइवेट लिमिटेड है उसके अंडर में सब कुछ। लेकिन यहाँ पे कोई एक स्ट्रॉन्ग अम्ब्रेला नहीं होता है। अब वुमेन्स मूवमेंट की अगर बात कर रहे हैं, एनवायरमेंट, एनवायरमेंटल मूवमेंट की अगर बात कर रहे हैं, तो इसमें क्या है, इसमें एनवायरमेंटल मूवमेंट के लिए बहुत सारी ऑर्गेनाइजेशन काम कर रही है, लेकिन कोई स्पेसिफिक मजबूती से काम नहीं कर रहा है। आया समझ में? तो मल्टीपल ऑर्गेनाइजेशन है, मल्टी-, मल्टीपल इश्यूज हैं और एक लॉन्ग टर्म पीरियड के साथ में लड़ाई लड़ी जा रही है, तो वो क्या हो जाते हैं, वो हो जाते हैं general movements. Clear? This broad movements have a loose umbrella organisation, जो अभी मैंने आपको समझाया। एग्जाम्पल में जैसे देखें तो NAPM, National Alliance for People's Movement, अब ये क्या है, एक ऑर्गेनाइजेशन है, ऑर्गेनाइजेशन ऑफ ऑर्गेनाइजेशंस। तो ये एक तरह का एग्जाम्पल है लूज अम्ब्रेला का। तो ये ऑर्गेनाइजेशन क्या करती है, ये अपने अंडर में बहुत सारी ऑर्गेनाइजेशंस को सपोर्ट देती है कि वो अपने ऑब्जेक्टिव को, अपने इश्यूज को क्या करें, अचीव करें। आया समझ में? तो यहाँ पे जनरल मूवमेंट है, मतलब ये जो पार्टी है, जैसे नर्मदा बचाओ आंदोलन में जो भी ऑर्गेनाइजेशन काम करेगी उसका टारगेट क्लियर है उसके सामने, क्या कि हमें डिस्प्लेसमेंट की प्रॉब्लम को एड्रेस करना है। लेकिन इनका कोई अपना ऐसा सेट ऑब्जेक्टिव नहीं है एनपी, एन, एनएपीएम का, National Alliance for People's Movement का। ये तो ये बोलेंगे कि हमारे पास जो भी आ जाए हम उसकी मदद करने को तैयार हैं, कैसी भी प्रॉब्लम हो, इन्वायरमेंटल प्रॉब्लम हो, ठीक है, वुमेन से रिलेटेड प्रॉब्लम हो, या फिर कह लीजिए किसी भी प्रकार की वर्कर्स की प्रॉब्लम है, जो भी आएगा हम उसकी मदद कर देंगे। तो ये क्या है, ये जनरल मूवमेंट्स की बात की गई है। अब ये दोनों मूवमेंट्स अपने आप में काफी ठीक है, क्यों? क्योंकि specific movement, issue specific movements भी चाहिए रहते हैं हमें और जनरल मूवमेंट्स भी चाहिए रहते हैं, depending on the circumstances, situations and problems. ठीक है, तो ये सारा सब कुछ हमने पढ़ा इस वीडियो में। अभी देखिए क्या है, जब हमने चैप्टर स्टार्ट किया था तो इंट्रोडक्टरी वीडियो में मैंने आपको बताया था कि कहीं ना कहीं ये जो Pressure Groups होते हैं, जो मूवमेंट्स होते हैं, ये क्या करते हैं, ये इन्फ्लुएंस करते हैं। किसे इन्फ्लुएंस करते हैं? गवर्नमेंट को, गवर्नमेंट के काम करने के तरीके को, इन सारी चीजों को इन्फ्लुएंस किया जाता है। तो अब अगला जो टॉपिक होने वाला है हमारा, नेक्स्ट जो वीडियो होने वाला है, वो उसी चीज पे होने वाला है कि how this movement groups influences the policy of government. ठीक है, गवर्नमेंट की पॉलिसीज को कैसे इन्फ्लुएंस करती हैं, तो यही सारी चीजें हम नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे। इस चैप्टर के नोट्स आप हमारी ऑफिशियल वेबसाइट magnet brains dot com पर जाकर बहुत आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं। magnet brains डॉट कॉम पर क्लास फोर्थ से क्लास ट्वेल्थ तक सभी सब्जेक्ट्स, सभी चैप्टर्स और सभी चैप्टर्स के सब टॉपिक्स एक अरेंज फॉर्मेट में अवेलेबल हैं, जिन्हें आप बहुत आसानी से पढ़ सकते हैं, समझ सकते हैं और डाउनलोड कर सकते हैं। Feel free to visit our official website magnet brains dot com. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, thank you very much.
Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं? इस वीडियो में हम एक बहुत ही इंटरेस्टिंग चीज पढ़ेंगे। हमारी टॉपिक है how do they influence politics. अब आप सोच रहे होंगे कौन दे है और कैसे इन्फ्लुएंस करते हैं पॉलिटिक्स को। तो इस टॉपिक को, इस हेडिंग को मैं आपको पीछे से रीइंट्रोड्यूस करवाता हूं। जैसे हमने पिछले वीडियोस में पीछे क्या देखा था, हमने देखा था कि किस तरह से जो Pressure Groups हैं और जो Movement Groups हैं वो एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं कंट्री की पॉलिटिक्स को शेप करने में। वो क्या होते हैं, कैसे काम करते हैं, उनके सब डिविजन्स, डिटेल वर्जन, ये सारा सब कुछ हम पढ़ चुके हैं पिछले वीडियोस में। अब हम उसी कंटेक्स्ट में ये समझेंगे कि how do the Pressure Groups and the Movement Groups influence the politics, और यही क्वेश्चन आना है आपका, ठीक है। How do they का मतलब क्या है? दे में हमारे Pressure Groups आ गए, Movement Groups आ गए, इंटरेस्ट ग्रुप्स आ गए। अब क्वेश्चन किसी भी तरह से घूम के आए, आपको पता है कि वो पॉलिटिक्स को इन्फ्लुएंस किस तरह से करते हैं, पॉलिटिक्स को शेप किस तरह से देते हैं। ये छह पॉइंट्स हैं, पांच मार्क्स तक का क्वेश्चन भी अगर आता है आपके पीरियोडिक टेस्ट में, बोर्ड में तो आ नहीं रहा है चैप्टर, तो आप क्या है यहाँ पे पूरे सारे पॉइंट्स लिखोगे तो छह नंबर तो नहीं मिलेंगे छह पॉइंट से, लेकिन पांच नंबर के क्वेश्चन पे पांच नंबर जरूर मिल जाएंगे, ठीक है। स्टार्ट करते हैं, हम समझते हैं कि कैसे होती हैं चीजें, किस तरह से इन्फ्लुएंस करते हैं पॉलिटिक्स को Pressure Groups और, अ, Pressure Groups और उसी के साथ साथ जो Movement Groups होते हैं। तो पहला पॉइंट क्या है हमारा, they try to gain public support and sympathy for their goals. अब इसे एग्जांपल से समझो। पहले हमने पिछले वीडियोस में नर्मदा बचाओ आंदोलन वाला एक Movement Group के बारे में पढ़ा, ठीक है, जो क्या करते थे, सरदार सरोवर डैम के कारण जितने लोग डिस्प्लेस हो रहे थे उनके इशू को हाईलाइट करते थे। तो अभी यहां पर क्या हुआ, अभी हमने देखा कि उस Movement Group का गोल क्या है, their goal is, uh, to provide the information to the normal citizen of the country about the displacement which would happen after the construction of Sardar Sarovar dam, ठीक है। सरदार सरोवर डैम बनने के बाद में जितना भी डिस्प्लेसमेंट होगा उसके बारे में जानकारी प्रोवाइड करना, ये उनका गोल था। अब इस गोल के टुवर्ड्स वो क्या करेंगे, पब्लिक सपोर्ट गेन करने की कोशिश करेंगे। लोगों के द्वारा क्या करेंगे, लोगों को, लोगों के टु-, अ, मन में सिंपैथी डेवलप करवाने की कोशिश करेंगे प्रेशर ग्रुप कि जो डिस्प्लेसमेंट की प्रॉब्लम है सच में बड़ी प्रॉब्लम है, कितने सारे ट्राइबल, अ, ट्राइबल कम्युनिटीज को डिस्प्लेस होना पड़ेगा। आया समझ में? तो इस तरह से अब जब वो लोगों के मन में सिंपैथी क्रिएट करवा लेंगे तो लोग क्या करेंगे, लोग पॉलिटिकल पार्टीज की तरफ आशा लगा के देखेंगे कि पॉलिटिकल पार्टीज को ऐसा नहीं करना चाहिए, पॉलिटिकल पार्टीज के ऊपर प्रेशर बन जाएगा। क्यों? क्योंकि अब जनता किसका साथ दे रही है, जनता इनके गोल का साथ दे रही है। आया समझ में? तो पहला तरीका ये होता है, इससे वो क्या करते हैं, इन्फ्लुएंस करते हैं किसे, पॉलिटिक्स को। आया समझ में? अब ये पब्लिक सपोर्ट कैसे गेन करेंगे तो उसकी भी कुछ आपको मैं ट्रिक्स बताता हूं। जैसे इंफॉर्मेशन कैंपेन चलाएंगे, लोगों को जानकारी देंगे कि यार कितना डिस्प्लेसमेंट होगा, कितनी लैंड, कितनी प्रॉपर्टी सबमर्ज हो जाएगी, ट्राइबल कम्युनिटीज कहां जाएगी, तो ऐसे इंफॉर्मेशन कैंपेन चलाएंगे। ऑर्गेनाइजिंग मीटिंग्स, मीटिंग्स वगैरह ऑर्गेनाइज करेंगे, ठीक है। फाइलिंग पिटिशंस, अर्जियां देंगे, ग-, सुप्रीम कोर्ट में पिटिशन लगाएंगे, ठीक है, अलग-अलग हाई कोर्ट में पिटिशन लगाएंगे, ताकि किसी भी तरह से वो क्या कर सकें, बस एक बार पब्लिक अटेंशन गेन कर सके, अपने मुद्दे को लोगों तक पहुंचा सके। जैसे कि हम कोशिश करते हैं, क्या हम कोशिश करते हैं कि फ्री और क्वालिटी एजुकेशन प्रोवाइड किया जा सकता है, जैसे कर रहे हैं Magnet Brains के थ्रू। तो हम क्या चाहते हैं, हम चाहते हैं कि लोगों को पता चले, ठीक है, आप करवा ही रहे हो वो तो। अब क्या होता है, ये हो गया फाइलिंग पिटिशंस और ये सारी चीजों को they can influence the media. जब इस तरह से एक पब्लिक ओपिनियन बनेगा तो मीडिया भी इन्फ्लुएंस होगी, मीडिया इन्फ्लुएंस होगी, मीडिया इसे कवर करेगी चीजों को। मीडिया जब कवर करेगी चीजों को तो उसके थ्रू क्या होगा, उसके थ्रू एक तरह से कहीं ना कहीं पॉलिटिकली इस चीज को शेप दिया जा सकता है, पॉलिटिकली इन्फ्लुएंस किया जा सकता है, ठीक है। तो पहला पॉइंट हमने ये समझ लिया, I hope clear है। दूसरे पॉइंट पे आते हैं, ऑर्गेनाइज प्रोटेस्ट एक्टिविटीज। अब क्या होता है कि जितने भी Pressure Groups वगैरह होते हैं तो प्रोटेस्ट एक्टिविटी वगैरह ऑर्गेनाइज करते हैं। प्रोटेस्ट एक्टिविटी में जहां पे आप विद्रोह दिखा रहे हो, जहां पे आप अपना डिस्कंटेंट दिखा रहे हो, तो जैसे स्ट्राइक्स हो गया और डिसरप्टिंग गवर्नमेंट प्रोग्राम्स हो गया, गवर्नमेंट प्रोग्राम्स में डिसरप्शंस ला देना। अधिकतर जैसे वर्कर्स होते हैं, वर्कर्स की जो यूनियंस वगैरह जो होती हैं तो वो क्या करती हैं, स्ट्राइक्स पे बैठ जाती है, धरने पे बैठ जाती है। इससे क्या होता है, जैसे एक समय के लिए मान लो कि कॉटन मिल वर्कर ने, जैसे आपने सुना होगा पेट्रोल वालों का हड़ताल है, पेट्रोल वाले स्ट्राइक पे हैं, या फिर बैंकिंग सेक्टर स्ट्राइक पे है, वो क्यों करते हैं? Mostly this tactics are used to draw government government's attention towards any demand. तो आपकी डिमांड है, आप बोले जा रहे हो गवर्नमेंट से सुन लो सुन लो सुन लो, गवर्नमेंट सुनी नहीं रही है, तो आप क्या करोगे, बंद बंद डिक्लेयर कर दोगे, स्ट्राइक कर दोगे, ठीक है। तो उसके चलते क्या है कि अब गवर्नमेंट का ध्यान आपके तरफ आ जाएगा। क्यों? क्योंकि जनता भी देखेगी बंद है, बैंक बंद है अगर पांच दिनों के लिए तो क्यों बंद है, तो गवर्नमेंट को इस चीज का जवाब देना पड़ेगा ना। तो ये दूसरा टैक्टिक होता है कि जिसके थ्रू क्या करते हैं Pressure Groups, क्या करते हैं Pressure Groups कहीं ना कहीं इन्फ्लुएंस करते हैं पॉलिटिक्स को। पहला मैंने आपको बताया, दूसरा भी आया समझ में कि वो प्रोटेस्ट एक्टिविटी वगैरह ऑर्गेनाइज करते हैं, जिसके चलते क्या है, government is forced to pay attention towards them, their demand, ठीक है, ये हो गया। तीसरा क्या है, पर्सन फ्रॉम प्रेशर ग्रुप और Movement Groups may participate in official bodies. अभी क्या होता है कि बहुत सी बार बिजनेस हाउस जो होते हैं बड़े बड़े, तो वो स्पॉन्सर करते हैं ऐसे लोगों को। जैसे मान लीजिए कोई इन्वायरमेंटलिस्ट है, तो किसी इन्वायरमेंटलिस्ट को क्या किया जाएगा, किसी बिजनेस हाउस ने स्पॉन्सर कर दिया, या फिर कोई एजुकेशनलिस्ट हैं उन्हें किसी बिजनेस हाउस ने स्पॉन्सर कर दिया, और इस तरह के इंसान क्या करते हैं, ये ये ऑफिशियल बॉडीज में पार्टिसिपेट करते हैं। जैसे कोई कमेटी है जो पॉलिसी बना रही है इन्वायरमेंट प्रोटेक्शन के लिए, तो उसमें इस इन्वायरमेंटलिस्ट को डाल दिया। तो इससे क्या है कि प्रेशर ग्रुप का आदमी जब इन्वायरमेंटल पॉलिसी जो बन रही है उसमें पार्टिसिपेट करेगा तो दिखती बात है कि प्रेशर ग्रुप की जो डिमांड्स है वो कहीं ना कहीं गवर्नमेंट की जो पॉलिसीज बनने वाली है उन्हें इन्फ्लुएंस करेगी। गवर्नमेंट की पॉलिसीज को इन्फ्लुएंस करना मतलब पॉलिटिक्स को इन्फ्लुएंस करना। तो इस तरह से हम क्या देख सकते हैं कि Pressure Groups वगैरह जो होते हैं, तो Pressure Groups क्या करते हैं, Pressure Groups गवर्नमेंट के अंदर जाके भी चीजों को इन्फ्लुएंस करते हैं, not directly, ठीक है, उतना डायरेक्टली नहीं है ये, but somewhere और the other it is being working directly with them, ठीक है। मतलब एकदम ऐसा दिख नहीं रहा है आपको कि हाँ डायरेक्टली आप पार्टिसिपेट कर रहे हो, लेकिन यहाँ पे कहीं ना कहीं पॉलिटिक्स को इन्फ्लुएंस किया जा रहा है प्रेशर ग्रुप के मेंबर के द्वारा, ठीक है। They also have ideological and political position on major issues. तो अब यहाँ पे क्या होता है कि बहुत सारे ऐसे भी पर्सनल्स होते हैं, ऐसे भी इंडिविजुअल्स होते हैं जो क्या करते हैं, जो किसी पॉलिटिकल पार्टी की आइडियोलॉजी लेके चलते हैं, प्रेशर ग्रुप में काम कर रहे हैं लेकिन किसी पॉलिटिकल पार्टी की आइडियोलॉजी लेके चल रहे हैं, तो वो इस तरह से क्या करते हैं, कहीं ना कहीं जो पॉलिसीज बनना है उन्हें इन्फ्लुएंस करते हैं। तो देखो यहाँ पे हमने पब्लिक सपोर्ट की बात कर ली, यहाँ पे उनकी टैक्टिक की बात कर ली, यहाँ पे इंडिविजुअल लेवल पे बात कर ली। तो इन तीन तरह से क्या करती हैं प्रेशर ग्रुप्स और Movement Groups जो होते हैं, तो वो इन्फ्लुएंस करते हैं किसे, पॉलिटिक्स को। और देखते हैं तरीके तीन और बचे हमारे पास। तो pressure groups are either formed और लेड बाय पॉलिटिकल पार्टीज, ये भी बहुत अच्छी चीज है। अब क्या होता है कि पॉलिटिक्स को कौन इन्फ्लुएंस कर रहा है, पॉलिटिक्स को इन्फ्लुएंस कर रहे हैं प्रेशर ग्रुप्स, और प्रेशर ग्रुप्स ही अगर पॉलिटिक्स के द्वारा इन्फ्लुएंस किए जाएंगे तो हम देख सकते हैं कि रिलेशन डेवलप हो गया, मतलब प्रेशर ग्रुप पॉलिटिक्स खेल रहा है और पॉलिटिक्स प्रेशर ग्रुप बना रहे हैं। आया समझ में? तो उसके चलते क्या होता है, हम देखते हैं कि बहुत सारे जैसे स्टूडेंट यूनियंस होते हैं, ट्रेड यूनियंस होते हैं, इनका एफिलिएशन होता है पॉलिटिकल पार्टीज के थ्रू। इसका एक क्लासिकल एग्जांपल देता हूं, एग्जांपल सुनने के बाद में आपको सारी चीजें क्लियर हो जाएगी। जैसे आप देखते हैं एबीवीपी जो होता है, ठीक है, बीजेपी का ये स्टूडेंट विंग कहा जाता है। जैसे एनएसयूआई हो गया, एनएसयूआई किसका हो गया, कांग्रेस का स्टूडेंट विंग हो गया। तो अब ये क्या है, ये प्रेशर ग्रुप है। एबीवीपी क्या है, स्टूडेंट बॉडी, एक स्टूडेंट यूनियन हो गई। एनएसयूआई क्या है, ये स्टूडेंट बॉडी हो गई, लेकिन इन्हें सपोर्ट कौन कर रहा है, political parties. Political parties support कर रही है, मतलब क्या हो रहा है यहाँ पे, कहीं ना कहीं पॉलिटिक्स हो रही है। पॉलिटिक्स हो रही है मतलब क्या है कि ये प्रेशर ग्रुप्स पॉलिटिक्स को इन्फ्लुएंस करते हैं। मान लो एनएसयूआई का प्रेसिडेंट बना किसी कॉलेज में कोई, तो क्या होता है, एबीवीपी वाले की जो ग्रुप रहता है वो प्रेशर, प्रेशर क्रिएट करते हैं, नहीं आपको हमारी बात मानना होगी, नहीं मानना होगी, अपोजिशन होता है एक दूसरे का। तो उसके चलते क्या है कि ये प्रेशर ग्रुप्स हैं लेकिन ये इनडायरेक्टली पॉलिटिक्स खेल रहे हैं, पॉलिटिक्स को इन्फ्लुएंस कर रहे हैं, पॉलिटिक्स से इन्फ्लुएंस्ड है। आया समझ में? तो चौथा तरीका ये हो गया जिसके थ्रू प्रेशर ग्रुप्स और पॉलिटिकल पार्टीज क्या करती हैं, वो प्रेशर क्रिएट करती हैं पॉलिटिक्स के ऊपर और पॉलिटिक्स को इन्फ्लुएंस करती हैं। अब देखो चार पॉइंट मैंने आपको समझा है, ये पॉइंट्स क्या करना है आपको, जो हेडिंग है जिसे जो रेड फॉन्ट में लिखा है यहाँ फोर्थ नंबर, तो हेडिंग आपको ऐसे ही देना है आंसर में, ठीक है। सीधा क्वेश्चन पूछा है, हेडिंग दी अंदर अपने हिसाब से, क्योंकि मैं आपको जैसे एक्सप्लेन कर रहा हूं तो आप एक्सप्लेन कर सकते हैं, ठीक है, एक्सप्लेन अपने वर्ड्स में करो, लेकिन जो हेडिंग रहेगी आपकी तो वो उसमें कीवर्ड्स होना चाहिए जो बुक के होते हैं। क्लियर? अब आगे देखते हैं, और political parties grow out of movements, ये भी अब डाउट होगा आपको। अब क्या होता है, जैसे हमने देखा Movement Groups होते हैं, Pressure Groups होते हैं, तो इन Pressure Groups और Movement Groups के द्वारा जब प्रोटेस्ट किया जाता है, पॉपुलर स्ट्रगल जो देखने को मिलते हैं, पॉपुलर मूवमेंट्स जो देखने को मिलते हैं, तो उन मूवमेंट्स के थ्रू क्या निकल के आता है, उन, उन प्रोटेस्ट के थ्रू पॉलिटिकल पार्टीज निकल के आती है। इसका सबसे अच्छा एग्जाम्पल, बिना सब कुछ इधर देखना नहीं है, इधर देखो, सबसे अच्छा एग्जाम्पल क्या है, आम आदमी पार्टी, लोकपाल बिल, ठीक है, लोकपाल बिल के अगेंस्ट में प्रोटेस्ट हुआ, प्रोटेस्ट हुआ, मूवमेंट हुआ, एक तरह से कहते हैं हम। जो मूवमेंट हुआ तो उस मूवमेंट में से क्या निकल के आया, उस मूवमेंट में से एक पॉलिटिकल पार्टी निकल के आई, और वो पॉलिटिकल पार्टी कौन सी है, आम आदमी पार्टी है। आया समझ में? मतलब किसी मुद्दे पे बहस हो रही है, किसी मुद्दे पे जब बहस हो रही है तो उस, अ, बहस में से क्या निकल के आ रही है कि जो प्रेशर ग्रुप था तो प्रेशर ग्रुप ने डायरेक्टली पार्टिसिपेट कर लिया किसमें, जो Mobilisation and Organisation वाली हेडिंग पढ़ी थी हमने, उसमें देखा था ना कि अधिकतर किस तरह से ऑर्गेनाइजेशंस पार्ट करती है पॉलिटिक्स में, तो डायरेक्टली वो पॉलिटिकल पार्टी बनाती है, पॉलिटिकल पार्टी बना के इलेक्शन कंटेस्ट करती है और गवर्नमेंट में जाती है। अब जब गवर्नमेंट में जाएगी तो क्या करेगी, इन्फ्लुएंस करेगी डिसीजन को, तो इस तरह से पॉलिटिक्स को इन्फ्लुएंस करती है। ऐसा में political parties grow out of movements, तो जो भी धरने प्रदर्शन वगैरह होते हैं तो कभी-कभी उसमें से भी पॉलिटिकल पार्टीज निकल के आती हैं। एग्जाम्पल में जैसे फॉर्मेशन ऑफ, अ, असम गना परिषद, ठीक है, मतलब ये आसामीज लैंग्वेज में है असम गना परिषद। तो ये क्या है, एक स्टूडेंट बॉडी थी। क्यों? क्योंकि एक बार आसाम में प्रोटेस्ट चल रहा था कि जो फॉरेनर्स मतलब इलीगल इमिग्रेंट्स आते हैं बांग्लादेश वगैरह से, तो इनके, इन्हें नहीं आने दिया जाना चाहिए और इन्हें नहीं आना दिया जाना चाहिए। स्टूडेंट्स, जो स्टूडेंट्स प्रोटेस्ट कर रहे थे उन लोगों ने अपनी पॉलिटिकल पार्टी बना ली। तो एक मूवमेंट था फॉरेनर्स के अगेंस्ट में, फॉरेनर्स मतलब इलीगल इमिग्रेंट्स के अगेंस्ट में, उसमें से क्या निकल के आई, एक पॉलिटिकल पार्टी। वैसे ही अगर आप साउथ में देखोगे डीएमके, एआई, ए आई ए डी एम के, तो ये सारी पॉलिटिकल पार्टीज किसी ना किसी सोशल रिफॉर्म के मूवमेंट या उनमें से निकल के आई है। क्लासिकल एग्जांपल आम आदमी पार्टी का भी मैंने आपको समझाया, ठीक है। तो इस तरह से हम देखते हैं कि पॉलिटिकल पार्टीज जब मूवमेंट्स में से निकल के आ रही है, प्रेशर ग्रुप्स के द्वारा निकल के आ रही है, तो वो क्या कर रही है, पॉलिटिक्स को इन्फ्लुएंस कर रही है, ठीक है। और देखते हैं new leadership of political parties comes from interest और Movement Groups. अब कभी-कभी क्या होता है कि जो नए-नए नेता आते हैं कुछ-कुछ पॉलिटिकल पार्टीज में, अभी एग्जांपल दूँगा, अच्छा देखिए, तो जैसे बहुत सारे नेता क्या रहते हैं, युवा नेता रहते हैं, और वो कहाँ से आए रहते हैं तो वो उन्हें कोई नहीं जानता था, लेकिन एक समय के बाद में क्या होता है, एक समय के बाद में उनकी पॉपुलैरिटी बढ़ जाती है। क्यों? क्योंकि वो किसी प्रेशर ग्रुप में से निकल के आते हैं या फिर वो किसी Movement ग्रुप में से निकल के आते हैं, और उनकी जब पॉपुलैरिटी बन जा, बढ़ जाती है तो वो क्या करते हैं, उनकी पॉपुलैरिटी बढ़ने के बाद में वो पॉलिटिकल पार्टीज की लीडरशिप को अपने हाथ में ले लेते हैं। एग्जाम्पल दूँ मैं, जैसे आपने देखा होगा गुजरात में जो प्रोटेस्ट हुआ था पाटीदार, पाटीदार कम्युनिटी के द्वारा, विदाउट ऑफेंडिंग एनीवन, ठीक है, एग्जाम्पल के लिए दे रहा हूँ मैं सिर्फ। तो पाटीदार कम्युनिटी के द्वारा जब प्रोटेस्ट किया तो लीड किसने किया था, लीड किया था, अ, हार्दिक पटेल ने, ठीक है। सुना है आप, थोड़ा सा न्यूज़पेपर का बेसिक नॉलेज होगा तो, तो हार्दिक पटेल ने उस समय पे एक मूवमेंट को लीड किया, ठीक है। अब क्या होता है, उस मूवमेंट को लीड किया तो वो उस समय पे प्रेशर ग्रुप की तरह काम कर रहे थे। फिर क्या होता है, वही इंसान कुछ पॉलिटिकल पार्टीज की नई लीडरशिप की कमांड संभालने लगते हैं। तो वही मैंने बोला new leadership of political parties, तो वो किसी पॉलिटिकल पार्टी के लीडर बन गए ना, कम्स फ्रॉम इंटरेस्ट और Movement Groups, ठीक है, जो इंटरेस्ट ग्रुप्स रहते हैं, जो Movement Groups रहते हैं उसमें से। वैसे आप देखोगे तो कन्हैया कुमार, तो ये सारे लोग क्या है, ये सारे लोग प्रेशर ग्रुप में काम कर रहे हैं, लेकिन कहीं ना कहीं किसको इन्फ्लुएंस कर रहे हैं, पॉलिटिक्स को इन्फ्लुएंस कर रहे हैं ना, मानते हो इस चीज को। तो ये हो गया। अब एग्जाम्पल वही, relationship is not so direct. अब ये अगर देखा जाए तो ये जो नई लीडरशिप देख रहे हो और जो पॉलिटिकल पार्टीज, तो इनके डिसीज, अ, रिलेशनशिप इतने डायरेक्ट नहीं है, yet they are in dialogue and negotiation. लेकिन फिर भी क्या करते हैं, मान लो जैसे प्रेजेंट गवर्नमेंट के अगेंस्ट में कोई बोल रहा है तो जो अपोजिशन है वो उस आदमी को क्या करेगा, अपने पास लाने की कोशिश करेगा। तो रिलेशन डायरेक्ट नहीं होते, लेकिन क्या होता है उनके बीच में डायलॉग और नेगोशिएशन स्टार्ट हो जाते हैं। और इससे क्या होता है कि नए नए इश्यूज पे कोई मुद्दा बनाता है, जैसे किसी ने रिजर्वेशन को मुद्दा बना के आवाज उठाई, उस आदमी को क्या किया जाएगा, पॉलिटिकल पार्टी को, किसी भी एक पॉलिटिकल पार्टी में लीडरशिप दे दी जाएगी। तो raising new issues and providing new leaders, आप मुद्दा उठाओ, आप नए नेता बन जाओगे। आया समझ में? और ये क्या है, ये सारे प्रेशर ग्रुप की जड़ें हैं, मतलब प्रेशर ग्रुप से बढ़ के ऊपर निकले, Movement Group से बढ़ के ऊपर निकले हैं। तो ये सारे छह तरीके मैंने आपको बताए जिसके थ्रू क्या होता है, प्रेशर ग्रुप्स और पॉलिटिक, Movement Groups जो होते हैं they influence politics. I hope clear है चीजें। अब देखिए, अब सवाल ये आता है कि क्या इस तरह से जो इन्फ्लुएंस किया जाता है पॉलिटिक्स को प्रेशर ग्रुप्स के द्वारा, Movement Groups के द्वारा, इज इट हेल्दी, क्या ये सही है, ठीक है, is it good, is it healthy. तो यही सारी चीजें हम Next Video में पढ़ने वाले हैं। Next Video में यही देखेंगे कि क्या ये सही है या नहीं है। इस चैप्टर के नोट्स आप हमारी ऑफिशियल वेबसाइट magnetbrains.com पर जाकर बहुत आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं। magnetbrains.com पर क्लास फोर्थ से क्लास ट्वेल्थ तक सभी सब्जेक्ट्स, सभी चैप्टर्स और सभी चैप्टर्स के सब टॉपिक्स एक अरेंज फॉर्मेट में अवेलेबल हैं, जिन्हें आप बहुत आसानी से पढ़ सकते हैं, समझ सकते हैं और डाउनलोड कर सकते हैं। Feel free to visit our official website magnetbrains.com। मिलते हैं Next Video में एक आ, किस टॉपिक के साथ में, is the political influence healthy और not. Thank you, thank you very much. Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं, इस वीडियो में हम पढ़ेंगे is their influence healthy. अब आप सोच रहे होंगे किसका इन्फ्लुएंस, तो एक बार रिकैप करते हैं हम। पिछले वीडियो में हमने क्या पढ़ा था, पिछले वीडियो में हम लोगों ने डिस्कस किया था कि किस तरह से जितने भी प्रेशर ग्रुप्स होते हैं, इंटरेस्ट ग्रुप्स होते हैं और उसी के साथ साथ जो हमारे Movement Groups होते हैं, तो ये लोग पॉलिटिकल, पॉलिटिक्स को कैसे इन्फ्लुएंस करते हैं, ये सारा सब कुछ हमने पिछले वीडियो में पढ़ा था। तो अब हमने ये तो देख लिया कि वो पॉलिटिक्स को कैसे इन्फ्लुएंस करते हैं, लेकिन अब जानना ये जरूरी है कि जिस तरह से वो इन्फ्लुएंस कर रहे हैं क्या वो सही है या नहीं है। तो वही हमारा टॉपिक है, is their influence healthy. Healthy का मतलब यहाँ पे ऐसा मत कंसीडर कर लेना आपकी मोटा ताजा है या नहीं है, ठीक है। तो हेल्दी का मतलब ये है कि क्या जो इन्फ्लुएंसेस प्रेशर ग्रुप्स क्रिएट करते हैं पॉलिटिक्स के ऊपर वो सही होते हैं या नहीं होते हैं। क्लियर? तो चलो पढ़ते हैं। अब देखिए यहाँ पे मैंने लिखा है every coin has two sides. आप बोलोगे सर कितनी अच्छी बात बोल दी है, तो हमें पता ही नहीं था, ठीक है। सभी को पता है कि हर सिक्के के दो पहलू होते हैं, तो ये यहाँ पे क्यों लिखा मैंने, इकोनॉमिक्स तो पढ़ नहीं रहे हम, ठीक है, समझाता हूं। तो जैसे हम देख रहे हैं कि इन्फ्लुएंस सही है या गलत है, हेल्दी है या नहीं है, तो उसमें हम दोनों चीजें हैं। तो यहाँ पे दो क्वेश्चन यही बन गए, क्या, prove that the influence of political, prove that the influence of pressure groups over the politics is healthy, तो ये वाला पार्ट हम डिस्कस करेंगे। Prove that the influence of pressure groups और interest groups over the politics is not healthy, तो ये वाले पॉइंट्स लिखेंगे आप, ठीक है। इन जनरल आ गया question, what are your opinions regarding the influence of pressure groups over the politics, are they healthy, is that healthy और नॉट, ठीक है। तो उसमें आपको पहले नेगेटिव साइड दिखाना है, फिर ऑप्टिमिस्टिक साइड दिखाना है, पॉजिटिव, इस तरह से आपको आंसर लिखना है। मतलब आप पहले बता दो कि हेल्दी क्यों नहीं है, फिर बताओ लेकिन साथ ही साथ में क्या है, इसके अच्छे पॉजिटिव रिजल्ट्स भी हैं, तो कंक्लूजन आप एक पॉजिटिव नोट पे देंगे। आया समझ में? तो तीन क्वेश्चन बनेंगे, तीनों मैंने आपको बता दिए। सिर्फ नेगेटिव पूछा है, सिर्फ पॉजिटिव पूछा है, फिर अगर इन जनरल पूछ लिया तो नेगेटिव बताओ और कंक्लूड कर दो पॉजिटिव से, that's all, ठीक है। सीधे सीधे नंबर पक गए हमारे। तो अब देखो क्या है, हम देखते हैं कि पहले नेगेटिव साइड क्या है कि जो इन्फ्लुएंस हो रहा है प्रेशर ग्रुप्स के द्वारा पॉलिटिक्स के ऊपर, वो सही क्यों नहीं है, क्या हेल्दी नहीं है उसमें। तो ग्रुप्स जैसे Pressure Groups होते हैं, इंटरेस्ट ग्रुप्स होते हैं, तो groups promoting the interest of one section may not have a healthy influence in democracy. क्यों नहीं होगा? स्टेटमेंट से समझ में आ गया ना कि ऐसे सारे ग्रुप्स जो क्या करते हैं, जो कहीं ना कहीं इन्फ्लुएंस कर रहे हैं किसे, जो कहीं ना कहीं इन्फ्लुएंस करते हैं पॉलिटिक्स को किसी एक सेक्शन के लिए। जैसे एग्जांपल लेते हैं हम, जैसे कि एग्जांपल अगर हम लें कि आ, कोई शेड्यूल कास्ट शेड्यूल ट्राइब के लिए कोई एक ग्रुप बना है प्रेशर ग्रुप, तो वो सिर्फ क्या कर रहा है, उन्हीं के इंटरेस्ट को रिप्रेजेंट कर रहा है और उसके थ्रू वो पॉलिटिक्स को इन्फ्लुएंस करने की कोशिश कर रहा है। तो it is not healthy for democracy. Why? क्योंकि हम डेमोक्रेसी में क्या बोलते हैं, democracy must look after the interest of all the section of society. एक डेमोक्रेटिक सोसाइटी में, एक जस्ट सोसाइटी में क्या होना चाहिए, सोसाइटी में जितने भी सेक्शंस हैं, ठीक है ना, हर सेक्शन के टुवर्ड्स क्या होना चाहिए, एक ऑप्टिमिस्टिक, एक इक्वलिटी वाली अप्रोच होना चाहिए। But in this case we are observing that if a pressure group is focusing more on a particular section, then he is neglecting the qualities of equality. ठीक है, इक्वालिटी की बात को क्या किया जा रहा है यहाँ पे, इक्वालिटी की बात को नेग्लेक्ट किया जा रहा है। अब जब इक्वालिटी को नेग्लेक्ट किया जाएगा तो क्या वो एक डेमोक्रेटिक सेटअप की वैल्यूज के साथ जाएगा? नहीं जाएगा ना। तो उस सेंस में हम क्या देखते हैं कि ये जो इन्फ्लुएंस हो रहा है Pressure Groups के द्वारा, वो एक स्पेसिफिक सेक्शन को प्रमोट करेंगे तो डेमोक्रेटिक प्रिंसिपल्स को तो यहाँ पे हम क्या कर रहे हैं, डिटोरिएट कर रहे हैं। हम डेमोक्रेटिक प्रिंसिपल्स के साथ में क्या कर रहे हैं, एक आ, कह सकते हैं कि उस रास्ते पे नहीं जा रहे हैं, फिर हम गलत कर रहे हैं। ठीक, और देखते हैं these groups are not accountable to the people. ये पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है। देखो प्रेशर ग्रुप से, मूवमेंट ग्रुप से लोग इकट्ठे होते हैं, पत्थरबाजी कर देते हैं, आ, किसी पॉलिटिशियन का, किसी गवर्नमेंट ऑफिसर का घर बार तोड़ के चले जाते हैं। ठीक है, अब भीड़ का तो कोई चेहरा नहीं होता, आप किसे अरेस्ट करोगे? भीड़ का कोई चेहरा होता है, भीड़ का कोई नाम होता है? नहीं होता है। तो उसी सेंस में क्या है कि ये अकाउंटेबल नहीं होते हैं। अब मान लो कोई पॉलिटिकल पार्टी है, कोई एक ग्रुप है, तो पॉलिटिकल पार्टी को क्या करना रहता है, जवाबदेही रहती है। पॉलिटिकल पार्टी को पता है कि हम अगर गलत काम करेंगे, गलत डिमांड को एग्जिबिट करेंगे तो हम इलेक्शन में हार जाएँगे या फिर जो भी रिजल्ट होगा उसका परिणाम हमें खुद भुगतना पड़ेगा। They are accountable to the people, but pressure groups and interest groups are not accountable to the people. उन्हें किसी को जवाब देना ही नहीं होता है। अब जब किसी को जवाब नहीं देना है तो वो अपनी मर्जी के हिसाब से काम करेंगे। तो यहाँ पे क्या हो गया पता है, पावर तो है Pressure Groups के पास में। कैसे पावर है कि वो इन्फ्लुएंस कर रही है पॉलिटिक्स को, but power in the absence of responsibility is very dangerous. ठीक है, I repeat, power in the absence of responsibility is very dangerous. यहाँ पे पावर है Pressure Groups के पास में, लेकिन जवाबदेही नहीं है, कोई जवाबदारी नहीं है, रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं है किसी भी चीज की। तो वो क्या करेंगी, वो सिर्फ अपने ग्रुप के बारे में सोचेगी, अपने ग्रुप के इंटरेस्ट के बारे में सोचेगी, जिसके चलते जिसके चलते प्रॉब्लम्स क्रिएट हो सकती है सोसाइटी में। एक तो हमने ये देख लिया कि किस तरह से अनडेमोक्रेटिक होता है कि आप सिर्फ एक ही ग्रुप को प्रमोट कर रहे हो, एक ही ग्रुप के इंटरेस्ट को प्रमोट कर रहे हो। दूसरा हमने क्या देखा कि यहाँ पे पावर विदाउट रिस्पॉन्सिबिलिटी वाली कहानी चल रही है Pressure Groups के साथ में। They are not directly accountable to the people. ठीक है, as in the case of political parties we are observing that political parties are more responsible and accountable to the peoples, whereas pressure groups and interest groups are not. ठीक, तो ये सारी कहानी हमने अभी इसमें समझी कि कैसे Is Their Influence Healthy में दोनों, दो पॉइंट मैंने आपको बताए, दोनों पॉइंट किस बारे में डील करते हैं कि their influence is not healthy, ठीक है, एक नेगेटिव साइड देख रहे हैं हम। फिर आते हैं और क्या कि pressure groups with money can hijack public discussion in favour of their narrow agenda. अब देखो क्या है कि एक कोई बिजनेसमैन है, ठीक है, या फिर कह सकते हैं कि कुछ लोगों का एक ग्रुप है जिनके पास में पैसा है, तो उन्होंने एक प्रेशर ग्रुप क्रिएट किया, बहुत पैसा है जिनके पास, प्रेशर ग्रुप विद पैसा, ठीक है। तो अब जब इस किसी प्रेशर ग्रुप के पास में, अ, मनी, अ, मनी पावर है, तो मनी पावर से वो क्या कर सकता है, उनके एजेंडा के थ्रू लोगों के ओपिनियन को हाईजैक कर सकता है। जैसे कि एग्जांपल देता हूं, सिंपल सी चीज है। आज एक कोई ग्रुप है जो क्या बता रहा है, आज एक कोई ग्रुप है जो बोल रहा है कि केमिकल से बना हुआ, अ, खाना, या फिर कह सकते हैं कि केमिकल से बनी हुई बहुत सारी दवाइयां आपकी सेहत के लिए बहुत अच्छी है, ठीक है। अब वो क्या करेगी, वो एडवर्टाइज कर रही है, आप टीवी में देख रहे हो तो बहुत अच्छा एडवर्टाइजमेंट आ रहा है, ठीक है। आप क्या कर रहे हो, न्यूज़पेपर में पढ़ रहे हो, बहुत अच्छा एडवर्टाइजमेंट आ रहा है। आप देख रहे हो तो किसी सेलिब्रिटी के द्वारा भी एक वो दिया जा रहा है, बयान दिया जा रहा है जिसमें वो भी बोल रहा है कि नहीं नहीं ये दवाइयां बहुत अच्छी हैं, ठीक है। तो इस सेंस में क्या किया कि वो एक प्रेशर ग्रुप था जो क्या करना चाह रहा था, उसके द्वारा बनाई गई केमिकल, उसके द्वारा मतलब एक कह सकते हैं कि पूरी केमिकल मेडिसिन को क्या कर रहा है, प्रमोट कर रहा है वो प्रेशर ग्रुप। उसके पास मनी है तो उसने क्या कर लिया, it had hijacked public discussion, ठीक है, उसने पब्लिक डिस्कशन को हाईजैक कर लिया। अब पब्लिक डिस्कशन को जब हाईजैक कर लिया किसके towards, towards their narrow agenda, उन्होंने अपना नैरो एजेंडा, उन्हें अपनी दवाइयां बेचना है बस। तो इसके चलते क्या हो रहा है, इसके चलते हम देखते हैं कि प्रेशर ग्रुप एक तरह से क्या कर रहे हैं, एक अनहेल्दी, अ, सिचुएशन क्रिएट कर रहे हैं सोसाइटी के ऊपर। आया समझ में? ये हमने आप कुछ पॉइंट्स डिस्कस करे आपके साथ किसमें, कि is their influence healthy, तो, अ, no their influence is not healthy on the politics, वो पॉइंट्स में। अब आते हैं किस पे कि अगर इस चीज को कंक्लूड करें आपकी, नहीं नहीं, अ, दिख रहा है उसमें लूप होल्स हैं कि अनहेल्दी प्रैक्टिसेस हो सकती हैं, प्रॉब्लम्स हैं, लेकिन उसके बावजूद भी प्रेशर ग्रुप्स हैं तो डेमोक्रेसी जो हो रही है, डेमोक्रेसी सही तरह से काम कर रही है। अब आप सोच रहे होंगे, ऐसा चेहरा बना लिया होगा आपने, कैसे, अभी तो आपने ये प्रूव कर दिया कि इन्फ्लुएंस हेल्दी नहीं है, अब प्रूव कैसे करोगे कि इन्फ्लुएंस हेल्दी भी है? तो यही एक डिप्लोमेटिक आंसर होता है। आप आंसर में कभी भी एकदम वो नहीं रहना है, जैसे ज-, जहां पे बहुत फ्लिमजी सा ग्राउंड रहता है ना कि क्या बोले क्या ना बोले, तो वहां पे दोनों चीजें, मतलब आपको क्या करना है, बीइंग ए, अ, स्टूडेंट आपको दोनों साइड दिखा देना है। इसीलिए मैंने लिखा था every coin has two sides, तो आप दोनों साइड दिखा दो, ये अच्छा है ये गलत है, and leave, leave it up to the mind of examiner कि वो चेक करें उनके हिसाब से क्या ठीक लग रहा है उन्हें, ठीक है। तो अगर देखा जाए इसे कंक्लूड कैसे करना है, however pressure groups and movements have deepened democracy, मतलब डेमोक्रेसी को और गहराई तक काम करने पे मजबूर किया है प्रेशर ग्रुप्स ने और इंटरेस्ट ग्रुप्स ने। कैसे, ठीक है, मतलब ये तो हमने देख लिया कि डेमोक्रेसी में उनका इन्फ्लुएंस हेल्दी नहीं है उतना, परेशानियां हैं, लेकिन एक इस समय पे हम अगर ये बोलते हैं कि प्रेशर ग्रुप्स के कारण डेमोक्रेसी की जड़ें मजबूत हुई है, ठीक है, कैसे, तो आप समझिएगा इस चीज को, हम जब बात करते हैं कि प्रेशर ग्रुप जो है वो डेमोक्रेसी को स्ट्रॉन्ग कर रहे हैं, तो सिंपल सी चीज है, प्रेशर ग्रुप्स क्या करते हैं, they creates pressure on the rulers. Rulers मतलब कौन है, जैसे जो पॉलिटिकल लीडर्स हैं हमारे। तो अभी क्या है, पॉलिटिकल लीडर्स को अगर काम करना है तो उन्हें जनता की बात सुनना होगी, जनता की बात सुनना होगी। और एक तरह से कह सकते हैं कि हम प्रेशर ग्रुप्स क्या करते हैं, they represent the population of the country, वो सिटीजन्स को ही तो रिप्रेजेंट करते हैं। तो इस सेंस में क्या है कि पॉलिटिकल लीडर्स के ऊपर एक, अ, चेक बना रहता है। अब जब पॉलिटिकल लीडर्स के ऊपर चेक बना रहेगा तो उन्हें डर के सही तरह से काम करना ही पड़ेगा। तो इस सेंस में क्या है, इस सेंस में एक प्रेशर जरूरी है पॉलिटिकल लीडर्स के ऊपर, but it, it should be given to all, ठीक है। मतलब ये अपॉर्चुनिटी प्रेशर क्रिएट करने की सभी को देना चाहिए, ऐसा नहीं कि सिर्फ एक ही प्रेशर ग्रुप इन्फ्लुएंस करे पॉलिटिकल लीडर्स को। सभी प्रेशर ग्रुप अपनी अपनी डिमांड को लेकर पॉलिटिक्स को इन्फ्लुएंस करना चाहिए, ताकि political leaders, political parties, rulers क्या करें, सही तरह से काम करें। और देखते हैं, it is useful in countering the influence of rich and powerful people. अभी देखिए क्या होता है, जो शक्तिशाली होता है उसके पास में पावर रहती है, उसके पास में एक तरह से कह सकते हैं एक अनड्यू एडवांटेज रहता है, जिसके चलते वो लोगों को क्या करता है, अपने, अपने एजेंडा के थ्रू दबाने की, डराने की कोशिश करता है। लेकिन क्या होता है कि प्रेशर ग्रुप्स क्या करते हैं, संगठन में शक्ति वाला, ये सुना है तुमने मुहावरा कि सारे लोग संगठित रहेंगे तो ज्यादा सशक्त रहेंगे, ज्यादा पावरफुल रहेंगे। तो वही चीज यहां देखने को मिलती है। क्या देखने को मिलती है कि जो रिच और पावरफुल पीपल रहते हैं वो लोग इन्फ्लुएंस कर सकते हैं चीजों को, तो उन्हें काउंटर करने के लिए pressure groups plays a very important role. Clear, ये हो गया। फिर और देखते हैं कि और किस तरह से इनका इन्फ्लुएंस हेल्दी हो सकता है। तो sectional interest groups play a valuable role in creating rough balance of power. अब ये मैं आपको समझाता हूं रफ बैलेंस ऑफ पावर क्या है। जैसे एक कोई Sectional Interest Group है जो किसकी बात करता है, एक Sectional Interest Group है जो इंडस्ट्रियलिस्ट की बात करता है, जो इंडस्ट्रियल ओनर्स से क्या बोलता है, मतलब इंडस्ट्रियल ओनर्स को फायदा हो उनके लिए क्या करता है, प्रेशर क्रिएट करता है गवर्नमेंट के ऊपर। कोई एक sectional group, sectional interest group और पब्लिक इंटरेस्ट ग्रुप मैंने आपको पिछले वीडियो में डिस्कस किया था, मैं ये उम्मीद करता हूं कि आप भूले नहीं हो, ठीक है, डरा नहीं रहा हूं। तो अब देखो क्या होता है, इस तरह से मैंने देखा कि Sectional Interest Group तो किसी एक सेक्शन को ही प्रमोट करेगा। जब वो किसी एक सेक्शन को ही प्रमोट करेगा तो क्या होता है कि हो सकता है वो दूसरे सेक्शन के अगेंस्ट में बात कर रहा हो। एग्जाम्पल लें जैसे हम, तो क्या कर रहे हैं कि एक Sectional Interest Group है जो इंडस्ट्रियल ओनर्स को प्रमोट कर रहा है, इंडस्ट्रियल ओनर्स के इंटरेस्ट को प्रमोट कर रहा है। वो किसके अगेंस्ट प्रमोट कर रहा है, वो फार्मर्स के अगेंस्ट प्रमोट कर रहा है मान लो, ठीक है। तो अब क्या होगा कि फार्मर्स का जो प्रेशर ग्रुप रहेगा वो भी बनेगा, वो प्रेशर ग्रुप किसके अगेंस्ट में डिमांड रखेगा, वो इंडस्ट्रियल ओनर्स के। तो एक तरह से कोई भी एक प्रेशर ग्रुप दूसरे सेक्शन को दबाए ना, इसके लिए Sectional Interest Groups भी क्या करते हैं, एक रफ बैलेंस ऑफ पावर बना के रखते हैं। आया समझ में? मतलब इनकी टीम बन रही तो हमारी भी टीम बनेगी, दोनों टीम बन जाएगी तो बैलेंस ऑफ पावर बन जाएगा। ये सारी चीजें हो रही हैं। तो हम क्या देखा हमने पूरा पैराग्राफ पूरा सब कुछ पढ़ने के बाद में कि जो इन्फ्लुएंस की बात कर रहे थे, जो प्रेशर ग्रुप्स क्रिएट करते हैं पॉलिटिक्स के ऊपर, is it healthy और नॉट, तो आपके पास दोनों चीजें हैं।
Yes, at sometimes it seems that it is not healthy, कभी-कभी ऐसा लगता है कि हाँ इसमें कुछ डिफेक्ट्स हैं, but however if we conclude, ठीक है, अब जब आंसर कंक्लूड करेंगे तो आप ये क्रिएट कर, ये लिख सकते हो Pressure Groups and Movements have deepened democracy, और कैसे है तो वो सारी चीजें मैंने आपको समझा दी है। आई होप कंसेप्ट क्लियर हो गया। अभी देखिए क्या है, हमारा थ्योरी पार्ट पे चैप्टर यहाँ कंप्लीट होता है, तो उसी के साथ में चैप्टर 5 भी हमारा कंप्लीट हो गया। एक वीडियो और बनाएंगे हम, इसमें कुछ फ्रीक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चंस को देखेंगे, चैप्टर भी समराइज हो जाएगा हमारा एक बार, और देखेंगे क्या-क्या क्वेश्चन बन सकते हैं। इस चैप्टर के नोट्स आप हमारी ऑफिशियल वेबसाइट magnet brains dot com पर जाकर बहुत आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं। magnet brains डॉट कॉम पर क्लास फोर्थ से क्लास ट्वेल्थ तक सभी सब्जेक्ट्स, सभी चैप्टर्स और सभी चैप्टर्स के सब टॉपिक्स एक अरेंज फॉर्मेट में अवेलेबल हैं, जिन्हें आप बहुत आसानी से पढ़ सकते हैं, समझ सकते हैं और डाउनलोड कर सकते हैं। Feel free to visit our official website magnet brains dot com. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में फ्रीक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चंस के साथ। Thank you, thank you very much. Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं, इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कुछ फ्रीक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चंस। किस चैप्टर से? तो जो चैप्टर हमने पिछले वीडियो में कंप्लीट किया है उस चैप्टर से। हमारा चैप्टर था पॉपुलर स्ट्रगल्स एंड मूवमेंट्स। अब देखिए तो हम लोगों का चैप्टर पिछले वीडियो तक कंप्लीट हो चुका है थ्योरी पार्ट पे। अब जैसे कि आप लोगों को पता है कि हर चैप्टर के थ्योरी पार्ट पे कंप्लीट होने के बाद में हम लोग कुछ क्वेश्चंस डिस्कस करते हैं। यहाँ पे आपका काम ज्यादा रहता है, मेरा काम कम रहता है। मैं आपको कुछ क्वेश्चंस बताऊंगा, आपको आंसर्स रिकॉल करना है बैठे-बैठे, ठीक है, और उसी के साथ साथ में हमारा पूरा चैप्टर भी एक बार रिकॉल हो जाएगा। स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले इस चैप्टर से डिफाइन टाइप क्वेश्चंस क्या बन सकते हैं, तो पहले तो जो हाईलाइटेड वर्ड्स दिए रहते हैं बुक में, उन्हें सभी, उन सभी वर्ड्स को समझना है हमें अच्छे से और उस पर आंसर लिखना सीखना है। जैसे माओइस्ट दिया है तो माओइस्ट मैंने आपको समझाया था, बताया था ना माओइस्ट क्या है, कहाँ नेपाल वाले केस में बताया था, इंसर्जेंट ग्रुप जो थे, तो माओइस्ट पे आ सकता है डिफाइन टाइप क्वेश्चन। फिर Sectional Interest Group पे 1 मार्क्स में पूछा जा सकता है, what do you understand by sectional interest group. देखिए बोर्ड में आ रहा चैप्टर नहीं आ रहा है बोर्ड्स में, तो आपको क्या है, आपको सिर्फ ध्यान देना अपने पीटी के पर्सपेक्टिव से, तो उस पर्सपेक्टिव से भी एक होलिस्टिक अप्रोच होना चाहिए जिसमें आप सारी चीजें पढ़ें, कुछ भी छोड़ना नहीं है, ठीक है। तो माओइस्ट पे आ सकता है, Sectional Interest Group पे क्वेश्चन बनेगा, what do you mean by sectional interest group, define sectional interest group, ठीक है। फिर आ सकता है पब्लिक इंटरेस्ट ग्रुप पे, तो ये दोनों सेक्शनल और पब्लिक एक ही पैराग्राफ में हमने एक साथ पढ़े थे एक ही वीडियो में, आई होप आपको ध्यान है, ठीक है। फिर आएगा इशू स्पेसिफिक मूवमेंट्स क्या होते हैं, what do you understand by issue specific movements. फिर आएगा जनरल और एंड नहीं है, ठीक है, जनरल और जेनरिक मूवमेंट्स जो होते हैं, तो what do you mean by general और जेनरिक मूवमेंट्स, या फिर डिफाइन जनरल और जेनरिक मूवमेंट्स, किसी भी तरह से क्वेश्चन आए आपको बनना चाहिए, क्लियर। तो ये हमारे डिफाइन टाइप क्वेश्चंस कुछ हमने डिस्कस किए, ये जो चीजें हैं ना आगे फिर मैं रिलेट करवाऊंगा, क्लियर। अब देखो क्या है, फिर इस चैप्टर से स्टोरी ऑफ नेपाल पे डायरेक्ट क्वेश्चन आ गया, explain the whole incidents which took place in Nepal, explain the whole episode of restoration of democracy From the point of view of popular struggle and movement, ठीक है। तो इस तरह से आपको क्या है, क्वेश्चन कुछ भी आए, नेपाल की कहानी पूरी पता है, किंग बीरेंद्र से किंग ज्ञानेंद्र तक, that's all, ठीक है। उसमें आप सारी चीजों को क्या कर लेते हैं, बहुत आसानी से कंप्लीट कर लेते हैं। हो गया। अब अगर आगे और देखें दूसरी चीज क्या कि जैसे स्टोरी ऑफ नेपाल पूछा गया, इसमें आप जैसे वन मार्क्स में बीरेंद्र और उनके नाम से पूछा जा सकता है, तो वैसे ही क्या पूछा जा सकता है बोलीविया वाटर वॉर के बारे में भी, कि बोलीविया की पूरी स्टोरी एक्सप्लेन करो, तो उसमें आपको पूरा सब कुछ बताना है कि किस तरह से प्राइवेटाइजेशन होता है, एमएनसी को वाटर सप्लाई के राइट्स, सिटी कौन सी थी, आपका गूगल होमवर्क हो गया, किस सिटी में ये क्राइसिस हुए थे, किस सिटी में सिचुएशन टेंशन वाली डेवलप हुई थी, वो आपको गूगल होमवर्क तो नहीं हुआ है, मतलब आपको पढ़ा है ना, तो आप बताइएगा कमेंट सेक्शन में कौन सी सिटी थी बोलीविया की, ये हो गया, ठीक है। तो दोनों स्टोरी ये क्वेश्चन बन सकते हैं। स्टोरी मतलब मैं आपको एक ब्रॉड आउटलाइन बता रहा हूं, किसी भी तरह से नेपाल पे क्वेश्चन बनता है, बोलीविया पे क्वेश्चन बनता है, पूरी पूरी कहानी हमने अलग-अलग वीडियो में डिस्कस की है, I hope आप लोगों ने देखा है वो वीडियो, तो आपसे बनेगा आंसर, ठीक है। फिर आता है relation between democracy and popular struggles. अब ये स्पेसिफिक भी आ सकता है, कैसे, जैसे हमने इसमें तीन पॉइंट्स डिस्कस किए थे relation between democracy and popular struggle, आपको बताना है कि किस तरह से पॉपुलर स्ट्रगल जो है वो डेमोक्रेसी को डेमोक्रेसी में इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। अब जैसे हमने देखा ऐसा क्वेश्चन पूछ लिया, how does the democracy evolve through popular struggle, तो ये स्पेसिफिक पॉइंट पे क्वेश्चन बन गया। आपको वो भी बनना चाहिए कि एक पॉइंट जो था हमने इस टॉपिक में पढ़ा था डेमोक्रेसी एंड पॉपुलर स्ट्रगल्स में, तो उन्होंने क्वेश्चन वहीं पे घुमा के अगर ऐसा पूछा कि how does the democracy evolves with popular struggle, तो अब आपको पता है कि पॉपुलर स्ट्रगल के साथ में क्या है, नए नए आइडियाज पे लोग डिबेट करते हैं, डेमोक्रेसी स्ट्रेंथन होती है, वो सारी चीजें। तो तीनों पॉइंट्स भी एक साथ आ सकते हैं, what is the relation between democracy and popular struggle, specific points भी आ सकते हैं, आपसे सारी चीजें बनना चाहिए, ठीक है। ये हो गया। फिर आते हैं अगला टॉपिक जो हमारा रहेगा, उस पर से क्या क्वेश्चन बन सकते हैं, role of organisations in mobilisation, ठीक है। तो मोबिलाइजेशन और ऑर्गेनाइजेशन वाला जो टॉपिक पढ़ा था, तो हमने देखा था उसमें किस तरह से organisations plays a very important role in the process of mobilisation, mass mobilisation. तो हमने उसमें यह भी देखा था कि डायरेक्टली कैसे पार्टिसिपेट करती है ऑर्गेनाइजेशन, इनडायरेक्टली कैसे पार्टिसिपेट करती है। तो इस तरह से क्या है कि स्पेसिफिक क्वेश्चन बन सकता है कि how does, uh, what are the two ways in which organizations play a very important role in mobilizing the popular support, popular protest. तो आपको बताना है डायरेक्ट, इनडायरेक्ट। डायरेक्ट में इलेक्शन वाला, इनडायरेक्ट में जो हमने आपको बताया था सारी चीजें, ऑर्गन, ठीक है, ये हो गया। अब उसके बाद में क्या है कि कौन कौन सी ऑर्गेनाइजेशंस थी, ऑर्गेनाइजेशंस नेपाल और बोलीविया। नेपाल में एसपीए थी, सेवन पार्टी अलायंस, एक चीज तो लिखना भूल ही गया मैं इसमें यहाँ पे, ठीक है। आपको एसपीए पे भी क्वेश्चन बन सकता है, seven party alliance, what do you mean by seven party alliance, what was it, define, या फिर फुल फॉर्म पूछ लेते हैं कुछ भी, ठीक है। तो वो सारी चीजें हो गई। अब क्या होता है रोल ऑफ, ये हो गया organisation, organisation in Nepal and Bolivia. तो फेडेकॉर जो बोलीविया की थी, नेपाल की जो ऑर्गेनाइजेशंस थी, कौन कौन सी ऑर्गेनाइजेशंस थी जिन्होंने पॉपुलर प्रोटेस्ट को लॉन्च किया था नेपाल में या फिर बोलीविया में। बनेगा सारा? चलिए अब देखते हैं आगे क्या, Pressure Groups and Movements. अब इस पर डायरेक्ट क्वेश्चन बनेगा। डायरेक्ट क्वेश्चन कैसे बनेगा, जो हमने ऊपर डिफाइन में भी डिस्कस किए हैं। या तो डायरेक्ट पूछ ले what do you mean by pressure groups, या फिर what do you mean by movement groups, ठीक है, या फिर इन दोनों के बीच में डिफरेंस पूछ ले, what is the basic difference between pressure groups and movements. एक स्पेसिफिक वीडियो इसी चीज पे बनाया है, तो मैं जो वीडियो अलग-अलग टॉपिक वाइज बनाता हूं इसलिए बनाता हूं ताकि आपको हर टॉपिक का इन डेप्थ सेपरेट एक्सप्लेनेशन समझ में आ जाए, तो उसकी रिलेवेंस समझो। अब अगर क्वेश्चन आता तो बनना चाहिए, बनेगा ना कि Pressure Groups और Movements के बीच में क्या डिफरेंस है। फिर अगर आता है टाइप्स में डिफरेंशिएशन करने को आ गया, Sectional Interest Group और पब्लिक इंटरेस्ट ग्रुप में डिफरेंशिएट करो, इशू स्पेसिफिक मूवमेंट और जनरल मूवमेंट्स या फिर जेनरिक मूवमेंट्स में डिफरेंशिएट करो। तो टाइप्स में भी डिफरेंशिएट करते आना चाहिए। अगर सिर्फ जनरल पूछ लिया ऐसा कि Pressure Groups के what are the two types of pressure groups, तो भी बनना चाहिए sectional interest group, public interest group. What are the two types of movement groups, तो वो भी बनना चाहिए, इशू स्पेसिफिक और जनरल मूवमेंट्स। तो सारी चीजें हमने डिस्कस करी है, मैं आपको एक आइडिया दे रहा हूं कि कैसे क्वेश्चंस बन सकते हैं। बनेगा ना आपसे? चलो फिर आगे आते हैं क्या पे कि ये डिफरेंसेस हो जाएगा डिफरेंट, फिर ये टाइप्स डिफरेंशिएशन हो जाएगा। फिर आती है अगली चीज, how do pressure groups and movement influence politics. तो जो Pressure Groups होते हैं, जो मूवमेंट्स होते हैं, ठीक है, Movement Groups होते हैं, तो ये लोग पॉलिटिक्स को कैसे इन्फ्लुएंस करते हैं। छह पॉइंट डिस्कस किए थे हमने, सारे के सारे छह पॉइंट्स आपको ध्यान रखना है। रिकॉल करेंगे आप सभी लोग, करोगे ना रिकॉल कि कौन कौन से छह पॉइंट्स मैं करवाऊं, नहीं करवाऊंगा। फिर ऐसे में आप क्या करते हो कि लास्ट वीडियो देख लेते तो बोलते थे कि हाँ हाँ हो गया, लेकिन आपको इन डिटेल सारी चीजें समझ में आनी चाहिए। तो how do pressure groups and movements influence politics, इसके सारे के सारे पॉइंट्स, छह पॉइंट्स, पाँच मार्क्स में अगर क्वेश्चन देखो क्या होता है कि अब ये चैप्टर सिर्फ पीटी में आने वाला है, पीरियोडिक टेस्ट में। आपके टीचर्स, मतलब मैं ऐसे ब्लेम नहीं कर रहा हूं टीचर्स को, लेकिन टीचर्स सोचते हैं कि यार ये बोर्ड्स के पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट नहीं है, तो वो भी ज्यादा इनडेप्थ नहीं जाएँगे। डायरेक्ट क्वेश्चंस होते हैं, ये डायरेक्ट क्वेश्चन है, जैसे how do pressure groups and movements influence politics, ये डायरेक्ट क्वेश्चन बनेगा, पाँच मार्क्स में डाल देंगे, टेंशन खत्म। आया समझ में? तो आपको भी स्मार्ट वर्क करते आना चाहिए। आपको पता है कि डायरेक्ट क्वेश्चन बन सकता है, इसके छह के छह पॉइंट हमने समझे, क्यों नहीं लिख सकते हो आप पेपर में, लिख सकते हो, ठीक है। फिर आता है Is Their Influence Healthy, तो कैसे इन्फ्लुएंस करते हैं उसके बाद में उनका इन्फ्लुएंस हेल्दी है क्या, ये भी डायरेक्ट क्वेश्चन बनता है। किसका इन्फ्लुएंस, मतलब Pressure Groups और Movement Groups के द्वारा पॉलिटिक्स को इन्फ्लुएंस किया जाता है, बहुत अच्छी बात है, ठीक है। लेकिन क्या उनका इन्फ्लुएंस हेल्दी होता है, तो इसको अगर पॉजिटिवली पूछा जाएगा तो आपको लिखना है कि डिपेंड्स द डेमोक्रेसी, ये वाला इस साइड पे जो हमने डिस्कस किया था वीडियो में, लास्ट वीडियो में। फिर अगर पूछा जाता है नेगेटिव साइड, तो आपको वो सारा सब कुछ बताना है कि किस तरह से डेमोक्रेटिक प्रिंसिपल्स हर्ट होते हैं, पावरफुल और आ, आ, कह सकते हैं कि मनी पावर का यूज करके क्या किया जाता है, एजेंडा को मिस इंटरप्रेट किया जाता है, तो वो सारे नेगेटिव साइड्स भी दिखा दिया। इन जनरल क्वेश्चन पूछ लिया अगर कि Is their influence healthy, तो आप नेगेटिव बताओ और कंक्लूड किस पे करना है, एक पॉजिटिव नोट पे करना है, जैसा मैंने आपको पिछले वीडियो में बताया था। तो एक ब्रॉड आउटलाइन बता दी मैंने, चैप्टर भी समराइज हो गया हमारा और ब्रॉड आउटलाइन भी डिस्कस कर दी कि किस तरह से क्वेश्चंस बन सकते हैं, किस चैप्टर से, इस चैप्टर से, पॉपुलर स्ट्रगल्स एंड मूवमेंट। अब इसी के साथ हम इस चैप्टर को भी पूर्ण आहुति देते हैं और ये चैप्टर भी हमारा कंप्लीट होता है, ठीक है। तो अब क्या है, ये वाला चैप्टर कंप्लीट हो गया, इसके क्वेश्चन आंसर्स भी मैंने आपके साथ डिस्कस कर लिए, थ्योरी पार्ट पे भी सारी चीजें बता दी। अब रह गए नोट्स, ठीक है। तो नोट्स में क्या है, आपको एक फ्री साइन अप करना है। कहां करना है, magnet brains डॉट कॉम जो हमारी वेबसाइट है वहां पर। बहुत सारे बच्चे कमेंट सेक्शन में बताते हैं सर दिक्कत जा रही है, ये हो रहा है वो हो रहा है, तो आप फ्री साइन अप करो। थोड़ा सा मतलब आ, क्या रहता है कि इशू आपके साथ भी रहता है, आप सोच रहे हो कि पूरा स्पून फीडिंग हो जाए तो वो थोड़ी ना हो सकता है, वहां पे लॉग इन ही तो करना है और क्या करना है, ठीक, ये हो गया। तो इस चैप्टर के नोट्स अगर चाहिए तो आप हमारी वेबसाइट पर विजिट कर सकते हैं, magnet brains डॉट कॉम पर क्लास फोर्थ से क्लास ट्वेल्थ तक सभी सब्जेक्ट्स, सभी चैप्टर्स और सभी चैप्टर्स के सब टॉपिक्स एक अरेंज फॉर्मेट में अवेलेबल हैं, जिन्हें आप बहुत आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं। किसी प्रकार के कोई डाउट है तो कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं and feel free to visit our official website magnet brains dot com. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी नए चैप्टर के साथ। Thank you, thank you very much.